हेलो बच्चों, आप सभी को मेरा नमस्कार। इंडिया के इस बेहतरीन चैनल पर आप सभी का मोस्ट welcome. तो आज हमारा टॉपिक है CHEMICAL COORDINATION AND INTEGRATION। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। यहां से भी कम से कम टू टू थ्री क्वेश्चंस का वेटेज रहता है। हाँ, और जितने भी Chapters थे, ठीक है, उसमें हम बोल सकते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट Chapters में डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स का अलग-अलग वेटेज था, बट यहां पर अगर देखा जाए तो ध्यान रखना लगभग लगभग हर टॉपिक का इक्वल वेटेज है, यानी सारे ही ग्लैंड इंपॉर्टेंट हैं। हाँ, एड्रिनल ग्लैंड से कंपेरेटिव अदर, ठीक है, एड्रिनल तो तीन ग्लैंड मेन है इसके अंदर, एड्रिनल ग्लैंड, ठीक है, ध्यान रखना है आपको, नंबर टू, ठीक है, थाइ-, थायराइड ग्लैंड, और नंबर थ्री पिट्यूटरी। यहां से क्वेश्चन बनने की प्रोबेबिलिटी थोड़ी ज्यादा रहती है, ठीक है, पर सारा ही यहां तक कि पीनियल ग्लैंड भी इंपॉर्टेंट है, वहां से भी क्वेश्चन आया हुआ है, तो ऑल ओवर सारा ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत कंसेप्चुअल है। सारे हार्मोन के फंक्शन, डेफिशिएंसी, डिसऑर्डर, ये आप टेबल बना करके याद भी कर सकते हो, कोशिश करूंगा आज ही याद करा दूं। आज हम ट्रिक यूज करने वाले हैं, डायग्राम, फ्लो डायग्राम यूज करने वाले हैं, ठीक है, सारे PYQs भी यूज करने वाले हैं मोस्टली, और बहुत कंसेप्चुअल क्वेश्चन भी टॉपिक के साथ साथ डिस्कस करने वाले हैं, और एनसीईआरटी तो हम छोड़ेंगे ही नहीं, ठीक है, यानी कंप्लीटली आपके ब्रेन में सेट करने की कोशिश करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं बेटा। तो एंडोक्राइन, हाँ एक बात है कि आज मैंने थोड़ा सा फ्लो डायग्राम पहले से, ठीक है, अ, बनाया है, जिससे कि कम टाइम में इस चैप्टर को मैं फास्टली करा पाऊं, ठीक है, क्योंकि टाइम कम से कम लगना चाहिए, आपका टाइम बचाना है, बस यही सोच रहा हूं, बस सिंगल शॉट में कम से कम टाइम में मैक्सिमम कवर क्या कैसे किया जा सके, ठीक है। तो उस स्ट्रेटेजी को फॉलो किया है, कुछ ऑलरेडी फ्लो डायग्राम पहले से प्रिपेयर्ड किए हैं, जिससे कि आपको कम टाइम में ब्रेन में सेट कर पाए, ठीक है। तो फर्स्ट पैरा से सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है कि एंडोक्राइन ग्लैंड्स होते क्या हैं बेटा? डक्ट लेस ग्लैंड होते हैं, ठीक है, डक्ट लेस ग्लैंड होते हैं जो अपने सिक्रेटरी सबस्टेंस को, मींस हार्मोन्स को बॉडी फ्लूइड के थ्रू ट्रेवल कराते हैं। यानी यहां पर हार्मोन्स जो होते हैं बॉडी फ्लूइड के थ्रू ट्रेवल करते हैं और अपने साइट ऑफ एक्शन, यानी वो सेल जिनके पास रिसेप्टर्स हैं इनके, वहां पर आकर के अटैच होते हैं और सिग्नलिंग का काम करते हैं। एक्चुअल में ये भाई हार्मोन प्रोटीन नेचर के भी होते हैं, ठीक है, कार्ब भाई कह सकते हो प्रोटीन के अलावा आप लिपिड नेचर के भी होते हैं, पेप्टाइड नेचर के भी होते हैं, अमाइनो एसिड नेचर के भी होते हैं। पर इसका मतलब ये नहीं है कि ये न्यूट्रिएंट हैं। हार्मोन जो होते हैं नॉन न्यूट्रिएंट होते हैं, न्यूट्रिएंट, न्यूट्रिएंट नहीं होते, ये ध्यान रखना, ठीक है। ये ट्रेस अमाउंट में ही अपना काम कर लेते हैं। मेनली क्या है? केमिकल मैसेंजर, ठीक है, मतलब सेलुलर मैसेंजर, या कह सकते हो इंटरसेलुलर मैसेंजर, सेल्स के बीच में मैसेजिंग का काम करते हैं। तो बस ध्यान रखना इसकी डेफिनेशन क्या है, डेफिनेशन से क्वेश्चन बनने की प्रोबेबिलिटी रहती है। तो डेफिनेशन थोड़ी मॉडिफाइड डेफिनेशन है।
ओल्ड डेफिनेशन से देखा जाए लेटेस्ट मॉडिफाइड है। मॉडिफाइड का मतलब है तीन बातें ध्यान रखनी है, नॉन न्यूट्रिएटिव है नंबर वन, नंबर टू ध्यान रखना है बेटा, ठीक है, इंटरसेलुलर मैसेंजर हैं, और नंबर थ्री ध्यान रखना है इसके अंदर ट्रेस अमाउंट में रिलीज होते हैं, सफिशिएंट होते हैं, ठीक है। तो थ्री पॉइंट्स आपके ब्रेन में सेट होने चाहिए। Hormones are non nutrient chemicals which act as intercellular messenger, और थर्ड पॉइंट क्या था, प्रोड्यूस इन ट्रेस अमाउंट, काम हो गया, ठीक है, पहली बात। अब हमारा जो मेन टारगेट है वो क्या है, यहां पर ह्यूमन एंडोक्राइन सिस्टम। अगर हम ह्यूमन एंडोक्राइन सिस्टम की बात करते हैं तो इस ह्यूमन एंडोक्राइन सिस्टम के अंदर, ठीक है, कुछ लोकल टिश्यू भी होते हैं, कुछ ग्लैंड्स भी होते हैं, कुछ ऑर्गन भी होते हैं जो इन हार्मोन को रिलीज करने का काम करते हैं। इन सबके मिलने से ही इस सिस्टम का फॉर्मेशन होता है, इसको एंडोक्राइन सिस्टम बोलते हैं। तो हम बात करते हैं endocrine gland and hormone producing diffuse tissue या सेल्स जो लोकेटेड कहां होते हैं, in different part of our body. इन सब के मिलने से क्या बनता है, एंडोक्राइन सिस्टम। एक बात क्लियर है। अब इसमें कौन-कौन से ग्लैंड इंक्लूडेड हैं जो हमारा टारगेट है आज का, तो इसके अंदर पिट्यूटरी इंक्लूड है, पीनियल ग्लैंड हम लेके चलने वाले हैं, थायराइड हम डिस्कस करने वाले हैं, एड्रिनल डिस्कस करने वाले हैं, pancreas, parathyroid, thymus and gonads, ठीक है। इस, ठीक है, गोनाड्स में हम testis in case of male, ovary in case of female, ठीक है, are organised endocrine bodies in our, ठीक है, बॉडी। तो हमारी बॉडी में ये सब वो एंडोक्राइन ग्लैंड हैं जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। इस डायग्राम से क्वेश्चन बड़ा बढ़िया बनता है, ठीक है। तो ध्यान रखना है, यहां पर ये पीनियल ग्लैंड को रिप्रेजेंट कर रहा है, यहां पर ये हाइपोथैलेमस अपर वाला पार्ट, तो लोअर वाला पार्ट क्या होगा, पिट्यूटरी। थोड़ा सा ये समझना, ये पिट्यूटरी यहां रिप्रेजेंट कर रहे हैं, देन लोअर वाला पार्ट क्या होगा, पिट्यूटरी, आगे हम डिस्कस भी करेंगे। ये आप समझ ही गए होंगे यहां क्या है, थायराइड है, और इसी के अंदर होता है पैराथायरॉइड, अभी डिटेल में भी डिस्कस करेंगे। ठीक, यहां पर क्या है, थाइमस है, ठीक है। थाइमस के अलावा अगर हम बात करते हैं पेनक्रियाज, आप समझ ही रहे हो, किडनी के ऊपर आप समझ रहे हो एड्रिनल ग्लैंड होते ही है। फीमेल का केस होगा तो ओवरी होंगे और मेल का केस होगा तो टेस्टिस होंगे। तो इस डायग्राम का रिप्रेजेंटेशन पता होना चाहिए, तो कभी-कभी इस डायग्राम से ही क्वेश्चन आता है। हमने इसको भी अभी आपकी, ठीक है, अपने एमसीक्यू में ऐड किया हुआ है। तो हमने एनसीईआरटी के सारे डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन ऐड किए हुए हैं जिससे आपके कंसेप्ट क्लियर हो कि किस तरीके से क्वेश्चन बन सकते हैं। तो ये वो ग्लैंड्स हैं जो हमने आपको बताए बेटा। इसके अलावा मैंने बताया कुछ ऑर्गन भी इसमें इन्वॉल्व होते हैं, जैसे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट जीआईटी हार्मोन रिलीज करता है, हमने डाइजेस्टिव सिस्टम में बताया भी था आपको। लिवर हार्मोन रिलीज करता है, ठीक है। इसके अलावा kidney, heart also produce hormone, ये सब हार्मोन प्रोड्यूस करने में कैपेबल है, जो हम आप लास्ट में डिस्कस भी करेंगे, ठीक है। तो brief account of the structure and function of all major endocrine gland जो हम यहां पर डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो एक एक करके हम लेके चलने वाले। सबसे पहले हम बात करेंगे पिट्यूटरी, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट ग्लैंड है जो सारे ग्लैंड को कंक्लूड करती है, ठीक है। स्टार्टिंग यहीं से की है, एनसीईआरटी को फॉलो कर रहे हैं हम लोग, अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी चलेंगे, ठीक है।
तो पहले तो हम बात करेंगे आपसे कि पिट्यूटरी की पोजीशन क्या है, पिट्यूटरी की पोजीशन क्या है, कहां होती है, ब्रेन के किस पार्ट में होती है, किसके थ्रू हैंग करती है। भाई हमारा अगर हम ब्रेन की बात करते हैं तो फोर ब्रेन, ठीक है, फोर ब्रेन के अंदर आप समझना डाइनसेफेलॉन पार्ट होता है। तो डाइनसेफेलॉन फोर ब्रेन का एक पार्ट है जिसके अंदर ध्यान रखना एपिथैलेमस, थैलेमस, हाइपोथैलेमस होते हैं। तो हाइपोथैलेमस के नीचे ही हैंग करती है ये पिट्यूटरी ग्लैंड, यानी हाइपोथैलेमस से जुड़ी होती है एक स्टाइल के थ्रू, उसको बोलते हैं इनफंडिबुलम। और हमारी कह सकते हो हमारी स्कल बोन में कैविटी होती है सेला टर्शिका, उसके अंदर होती है स्फिनॉइड बोन में। स्पेशली स्कल में आपने बोन पढ़ाए थे हमने आपको, ठीक है, स्केलेटल सिस्टम के अंदर स्फिनॉइड भी बताई थी हमने आपको। तो स्फिनॉइड बोन के अंदर एक क्या होती है कैविटी सेला टर्शिका, उसके अंदर ये प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो ये दो चार बातें हम आपको position according to NCERT diagram आपके दिमाग में सेट करना चाह रहे हैं, समझना। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहां पर, सबसे पहले हम बात करते हैं हाइपोथैलेमस। तो आप समझ ही गए होंगे भाई ऊपर वाला पार्ट क्या है, ये हाइपोथैलेमस है, इसमें तो कोई डाउट है ही नहीं आपको, ठीक है। फिर बात करते हैं सिक्रेटरी न्यूरॉन, क्योंकि हाइपोथैलेमस बना किससे होता है, ये एक ऐसा पार्ट है हमारे ब्रेन का जिसमें सिक्रेटरी न्यूरॉन्स होते हैं। सिक्रेटरी का मतलब ऐसे न्यूरॉन जो सिग्नलिंग का काम नहीं कर रहे, इंपल्स के ट्रेवलिंग का काम नहीं कर रहे, वो कुछ सबस्टेंस को रिलीज करते हैं, सिक्रेट करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं और सिक्रेट करते हैं। तो ऐसे सिक्रेटरी, ठीक है, न्यूरॉन्स आपके हाइपोथैलेमस में प्रेजेंट होते हैं। और मैंने बताया भी था सीएनएस के अंदर bundle of neuron, collection of neuron, क्या बोलते हैं इसको, न्यूक्लियाई। और पीएनएस के अंदर कलेक्शन ऑफ न्यूरॉन, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं भाई पीएनएस के अंदर, ठीक है, गैंग्लिया। समझाया भी था हमने नर्वस सिस्टम में आपको बहुत अच्छे से क्लियर किया था। तो गैंग्लिया और न्यूक्लियाई, पर यहां हम टर्म क्या यूज करेंगे, न्यूक्लियाई, यानी बंच या कलेक्शन ऑफ साइटॉन, जो कहां पर होते हैं, आपके हाइपोथैलेमस में न्यूक्लियाई बोलते हैं। तो ये न्यूक्लियाई किससे मिलकर बने होते हैं, सिक्रेटरी सेल से, सिक्रेटरी न्यूरॉन से। तो यहां पर सिक्रेटरी न्यूरॉन्स होते हैं, तो बोथ आर सिक्रेटरी न्यूरॉन, ये सब सिक्रेटरी न्यूरॉन है जो कुछ ना कुछ सबस्टेंस को रिलीज करने का काम करते हैं। इसके अलावा हाइपोथैलेमस से ये पिट्यूटरी हैंग करती है, ये क्या है, पिट्यूटरी। पिट्यूटरी के भी दो पार्ट आपको ध्यान रखने हैं यहां पर, एक एंटीरियर पिट्यूटरी और एक posterior pituitary, A for anterior, P for posterior, ठीक है। तो इस पिट्यूटरी का हाइपोथैलेमस से जो इंटरैक्शन है किसके थ्रू है, आप बोलोगे इनफंडिबुलम। तो इनफंडिबुलम पिट्यूटरी को हाइपोथैलेमस से अटैच करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ये ध्यान रखना है आपको। एक बात और ध्यान रखनी है, मैंने बताया था कि हमारी जो पिट्यूटरी होती है वो इस स्फीनॉइड बोन में एक कैविटी होती है, इस कैविटी को बोलते हैं शैला टर्शिका। तो इस कैविटी में होती है, इसको बोलते हैं शैला टर्शिका। तो कैविटी समझ में आई होगी, दिस कैविटी को बोलते हैं क्या, शैला टर्शिका। इसके अलावा ध्यान रखना है आपको कि यहां पर यह भी मैंने बताया था सर्क्यूलेटरी सिस्टम में कि हमारी बॉडी के अंदर टू टाइप के पोर्टल सिस्टम होते हैं। एक हमारे हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी के मिड में हाइपोफाइसियल पोर्टल सिस्टम, और हमारी गट यानी एलिमेंट्री कैनाल और लिवर के बीच में हेपेटिक पोर्टल सिस्टम, ठीक है। तो यहां जो पोर्टल सिस्टम देखने को मिल रहा है आपको, this is a hypophyseal portal system. तो बेसिक बात समझ में आ रही है ऑल ओवर कि हमारी पिट्यूटरी होती कहां पर है। आप बोलोगे ये कहां प्रेजेंट होती है, आप बोलोगे ये प्रेजेंट होती है प्रेजेंट इन, ठीक है, फोर ब्रेन। फोर ब्रेन में प्रेजेंट होती है, उसमें भी क्या, डाइनसेफेलॉन। फोर ब्रेन के भी डाइनसेफेलॉन वाले पार्ट में प्रेजेंट होती है, ठीक है। किससे जुड़ी होती है, हाइपोथैलेमस से। किसके थ्रू, इनफंडिबुलम के थ्रू। किस कैविटी में होती है, शैला टर्शिका। भाई मेनली हाइपोथैलेमस में किस टाइप के न्यूरॉन होते हैं, सिक्रेटरी न्यूरॉन, और बॉडी में कहीं नहीं होते, सिक्रेशन का काम करते हैं। और यहां पर हाइपोफाइशियल पोर्टल सिस्टम है, इसको बोलते हैं पोर्टल सर्क्यूलेशन, यानी ऐसा पोर्टल सिस्टम जो कैपिलरी से ओरिजिनेट होकर के कैपिलरी में ही टूट जाता है। भाई जितने भी आर्टरी होते हैं वो डक्ट की फॉर्म में हार्ट से ओरिजिनेट होते हैं, कैपिलरी की फॉर्म में टिश्यू में टूटते हैं, कन्वर्ट होते हैं। जितने भी वेन्स होते हैं उनका ओरिजिन कैपिलरी की फॉर्म में टिश्यू से होता है, फाइनली ओपन कहां करते हैं, हार्ट में करते हैं। बट पोर्टल वेन जितने भी होते हैं पोर्टल सर्कुलेशन, उनका हार्ट से इंटरेक्शन नहीं होता, कैपिलरी टू कैपिलरी, ठीक है। तो यहां पर भी कैपिलरी टू कैपिलरी दो ऑर्गन को कनेक्ट कर रहे हैं, हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी को, so it is called hypophyseal portal system. तो बेसिक समझ में आया। अब आगे बढ़ते हैं हम इसके अंदर कि अगर हम बात करते हैं पिट्यूटरी, तो हाइपोथैलेमस से हमने इंटरेक्शन दिखाया पिट्यूटरी का पहले, ठीक है। पिट्यूटरी के दो पार्ट हो गए भाई, एंटीरियर पार्ट हो गया पिट्यूटरी का और पोस्टीरियर पार्ट हो गया पिट्यूटरी का। हाइपोथैलेमस से कनेक्टेड है पिट्यूटरी, एंटीरियर पार्ट को अलग कर दिया, पोस्टीरियर को हमने अलग कर दिया, ठीक है। अब क्वेश्चन आता है कि जो हाइपोफाइसियल पोर्टल सिस्टम है वो एंटीरियर पार्ट से कनेक्टेड होता है या posterior? Always connected with anterior part. ध्यान रखना आपको कि इस हाइपोफाइसियल पोर्टल सिस्टम की बात करते हैं किससे कनेक्टेड होता है, ऑलवेज एंटीरियर पिट्यूटरी से कनेक्टेड होता है, ठीक है। सिक्रेटरी न्यूरॉन की बात करते हैं वो किससे कनेक्टेड होते हैं भाई, सिक्रेटरी न्यूरॉन के साइटॉन तो हाइपोथैलेमस में होते हैं, इनके एक्सॉन, ये क्या है, एक्सॉन।
टर्मिनल एक्सॉन, ये पोस्टीरियर पिट्यूटरी को बनाते हैं। तो एक्चुअल में पोस्टीरियर पिट्यूटरी न्यूरॉन यानी हाइपोथैलेमस का ही मॉडिफिकेशन है। आप समझ रहे हो ना भाई, हाइपोथैलेमस के जो न्यूरॉन्स है उनका जो टर्मिनल एक्सॉन है वो पोस्टीरियर पिट्यूटरी को बना रहा है, ठीक है। तो एक बात समझ में आई होगी बेटा कि यहां पर दिस ऊपर वाला पार्ट हाइपोथैलेमस है, नीचे वाला पिट्यूटरी है, anterior part posterior part. Anterior part से कनेक्शन किसका है, आप बोलोगे हाइपोफाइसियल पोर्टल सिस्टम का। पोस्टीरियर पार्ट की बात करते हैं, ये हाइपोथैलेमिक न्यूरॉन से जुड़े होते हैं जिनको हम बोलते हैं सिक्रेटरी न्यूरॉन। स्पेशली इन न्यूरॉन के जो बंच हैं, साइटोन के बंच हैं, इनको बोलते हैं न्यूक्लियाई। यहाँ टू टाइप के न्यूक्लियाई हैं जिनको हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। अब इनके एक्सोन, टर्मिनल एक्सोन में क्या होते हैं, वेसाइकल्स होते हैं बेटा, ठीक है, जिनमें क्या होते हैं, हार्मोन्स, हार्मोन्स कंटेनिंग, ठीक है, वेसाइकल्स। तो हार्मोन्स कंटेनिंग वेसाइकल्स यहां पर एक्सोसाइटोसिस से, जो क्या करते हैं, एक्सोसाइटोसिस से हार्मोन्स को रिलीज करने का काम करते हैं। तो यहां पर जो हार्मोन्स रिलीज होंगे थ्रू एक्सोसाइटोसिस, एक्सोसाइटोसिस से हार्मोन रिलीज होंगे, यानी पोस्टीरियर पिट्यूटरी से हार्मोन रिलीज हो सकते हैं, बनते नहीं हैं। सारे हार्मोन हाइपोथैलेमस में बनते हैं क्योंकि पोस्टीरियर पिट्यूटरी हाइपोथैलेमस का मॉडिफिकेशन है। तो बेसिक समझ में आया होगा, हाइपोथैलेमस, पिट्यूटरी, एंटीरियर, पोस्टीरियर, ठीक है। और इसको जोड़ने के लिए बताया इन्फंडिबुलम किस कैविटी में होती है, शैला टर्शिका, ठीक है। बेसिक एंटीरियर पिट्यूटरी का कनेक्शन हाइपोथैलेमस से पोर्टल सिस्टम के थ्रू होता है और पोस्टीरियर पिट्यूटरी का कनेक्शन हाइपोथैलेमस से इन सिक्रेटरी न्यूरॉन के टर्मिनल एक्सॉन के थ्रू होता है। इसीलिए पोस्टीरियर पिट्यूटरी को हमने टर्म यूज किया पार्स नर्वोसा या न्यूरोहाइपोफाइसिस, क्योंकि न्यूरॉन का प्रोजेक्शन है, ठीक है। तो इसलिए ध्यान रखना, एंटीरियर पिट्यूटरी की अगर बात करते हैं तो एंटीरियर पिट्यूटरी को हम एडिनोहाइपोफाइसिस बोलते हैं और पोस्टीरियर पिट्यूटरी को हम न्यूरोहाइपोफाइसिस बोलते हैं, न्यूरोहाइपोफाइसिस पोस्टीरियर पिट्यूटरी को, या पार्स नर्वोसा भी बोल सकते हो। जबकि एंटीरियर पिट्यूटरी की बात करते हैं तो उसको एडिनोहाइपोफाइसिस बोलते हैं, जो हमने टू पार्ट में डिवाइड किया, pars distalis and pars intermedia. Intermedia का मतलब है मिडल वाला पार्ट, ये मिडल वाला पार्ट, ठीक है, ये मिडल वाला पार्ट पार्ट इंटरमीडिया है जो एंटीरियर पिट्यूटरी का ही पार्ट है, ठीक है। तो बेसिक समझ में आ गया, hypothalamus, pituitary, anterior, posterior, terminal axon, जिसमें वेसाइकल्स हैं, जिनमें हार्मोन्स होते हैं। पहली बात तो पहले फोकस करो एंटीरियर पिट्यूटरी पर। अगर मैं एंटीरियर पिट्यूटरी की बात करता हूं तो एंटीरियर पिट्यूटरी में ग्रुप ऑफ सेल्स होते हैं। क्या होते हैं? ग्रुप ऑफ सेल्स। जैसे यहां पर ग्रुप ऑफ सेल्स होते हैं, ठीक है, डिफरेंट टाइप के group of cells, different type के ग्रुप ऑफ सेल्स आपको एंटीरियर पिट्यूटरी में देखने को मिलेंगे, ठीक है। इन ग्रुप्स के कई टाइप के ग्रुप्स होते हैं, फाइव टाइप के ग्रुप्स दिख रहे हैं आपको। ये ग्रुप ऑफ सेल्स इनको बोलते हैं क्या, ठीक है, इनको टर्म यूज करोगे ट्रॉफिक सेल्स, ठीक है, या टर्म यूज करोगे, ठीक है, जैसे ट्रॉफ, ट्रॉफिक का मतलब है जो किसी ना किसी हार्मोन को रिलीज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल हो। जैसे यहां हम टर्म यूज करेंगे पार्स डिस्टेलिस में फाइव टाइप के ग्रुप देखने को मिल रहे हैं, हम नाम भी लिख देते हैं।
फाइव, ठीक है। तो फर्स्ट ग्रुप को हम बोलेंगे, जैसे मान लेते हैं फर्स्ट ग्रुप को हम टर्म यूज करते हैं सोमैटोट्रॉफ, ग्रुप ऑफ सेल क्या बोलेंगे, somatotroph, first group. Second group को आप बोल दोगे थायरोट्रॉफ, थायरो भाई थर्ड ग्रुप को आप बोल सकते हो कॉर्टिकोट्रॉफ, कॉर्टिको भाई, ठीक है। फिर कौन सा आ गया, फोर्थ ग्रुप आ गया, इसको आप टर्म यूज कर सकते हो गोनेडोट्रॉफ। आप समझ रहे हो भाई, सोमैटोट्रॉफ, थायरोट्रॉफ, कॉर्टिकोट्रॉफ, आप समझ रहे हो ना, और गोनेडोट्रॉफ एक टर्म और यूज कर सकते हो, ठीक है, लैक्टोट्रॉफ। ये फाइव टाइप के ट्रॉफिक सेल एंटीरियर पिट्यूटरी में प्रेजेंट होते हैं जो डिफरेंट हार्मोन को बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। पर ये हार्मोन कब बनते हैं? जब हाइपोथैलेमस से रिलीजिंग और इनहिबिटिंग, रिलीजिंग हार्मोन यहां से निकलेंगे, ठीक है। ये रिलीजिंग हार्मोन इस पोर्टल सिस्टम के थ्रू कहां आएंगे? एंटीरियर पिट्यूटरी में, और ये इन ट्रॉफ सेल को, ट्रॉफिक सेल को स्टिमुलेट करेंगे अपने अपने हार्मोन को बनाने के लिए। तब ये group of cell, trophic cell अपने अपने हार्मोन को बनाएंगे, यानी एंटीरियर पिट्यूटरी के हार्मोन बनते भी यहां पर हैं और यहीं से रिलीज होते हैं, पर पोस्टीरियर पिट्यूटरी के हार्मोन यहां बनते नहीं हैं, वो हाइपोथैलेमस में बनते हैं, यहां से तो सिर्फ रिलीज होते हैं। ओनली क्या होते हैं? Only release. सिंथेसाइज कहां होते हैं? हाइपोथैलेमस में। एक बात समझ रहे हो ना? तो एंटीरियर पिट्यूटरी में कितने टाइप के ट्रॉफिक सेल हैं? फाइव टाइप के, सोमैटोट्रॉफ, थायरोट्रॉफ, ठीक है, कॉर्टिकोट्रॉफ, गोनेडोट्रॉफ, लैक्टोट्रॉफ। अगर मैं सोमैटोट्रॉफ की बात करता हूं तो सोमैटोट्रॉफ क्या रिलीज करेंगे? सोमैटोट्रॉफ रिलीज करते हैं सोमैटोट्रॉफिक हार्मोन, सोमैटोट्रॉफिक हार्मोन जिसको हम बोलते हैं ग्रोथ हार्मोन। तो ग्रोथ हार्मोन कहां से रिलीज होते हैं? सोमैटोट्रॉफ। जब हाइपोथैलेमस से सोमैटोट्रॉफिक रिलीजिंग हार्मोन रिलीज होते हैं तो सोमैटोट्रॉफ को स्टिमुलेट करते हैं ग्रोथ हार्मोन को रिलीज करने के लिए। जब ऐसे ही हाइपोथैलेमस से, ठीक है, थायरोट्रॉफिक हार्मोन को रिलीज करने वाले हार्मोन रिलीज होते हैं, ठीक है, तब जाकर के पिट्यूटरी के एंटीरियर लूप के थायरोट्रॉफ, ठीक है, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन को रिलीज करते हैं, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। ऐसे ही कॉर्टिकोट्रॉफ, ठीक है, कॉर्टिकोट्रॉफ की अगर बात की जाती है तो एक नहीं, ये दो दो हार्मोन रिलीज कर लेते हैं, ठीक है। लास्ट वाला पार्ट समझ लो कॉर्टिकोट्रॉफ है, ठीक है, तो मान लो, ठीक है, इस तरीके से कॉर्टिकोट्रॉफ है, तो कॉर्टिकोट्रॉफ एक तो एडिनो कॉर्टिकोट्रॉफिक हार्मोन तो रिलीज करते ही हैं, साथ साथ में मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन भी रिलीज कर लेते हैं। तो लास्ट वाला पार्ट हम दिखा देते हैं, this is the melanocyte stimulating hormone. ये कहां से निकलता है? ये निकलता है पार्स इंटरमीडिया, ठीक है, जो मिडिल वाला पार्ट है, ठीक है, जो एंटीरियर पिट्यूटरी का ही पार्ट है, ठीक है, इससे मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन, यानी ये ट्रॉफिक सेल यहां पर इस तरीके से प्रेजेंट होते हैं, दोनों का पार्ट है, इस तरह से समझो। गोनाडोट्रॉफ की बात करते हैं तो गोनाडोट्रॉफ से भी दो चीजें निकलती हैं, एक तो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन निकलते हैं और फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन निकलते हैं। अगर हम लैक्टोट्रॉफ की बात करते हैं तो इससे क्या निकलते हैं? Prolactin hormone, P R L, ठीक है। तो एक बात समझ में आ गई कि पिट्यूटरी के एंटीरियर लोब में जो सेल्स के बंच होते हैं वो ट्रॉफिक, ठीक है, सेल है, ठीक है, यानी वो ट्रॉफ सेल है। ट्रॉफिक सेल का मतलब है डिफरेंट टाइप के हार्मोन को रिलीज करने वाले सेल, ठीक है, या ट्रॉफिक हार्मोन को रिलीज करने वाले सेल जो अदर ग्लैंड के हार्मोन के सिक्रेशन को कंट्रोल करते हैं, तभी तो पिट्यूटरी को मास्टर ग्लैंड बोलते हैं। ऐसी ग्लैंड जिसको, ठीक, जो अदर ग्लैंड की, अदर एंडोक्राइन ग्लैंड के सिक्रेशन को कंट्रोल करता है। पर इस पिट्यूटरी को भी कंट्रोल करने वाला कोई है, वो है हाइपोथैलेमस। किस, किस तरीके से कंट्रोल करता है? With the help of releasing और इनहिबिटिंग हार्मोन, जो हम आपको हाइपोथैलेमस में बताएंगे अभी। तो एक बात क्लियर हो गया, पिट्यूटरी का anterior lobe adeno hypophysis total secretion का 75%, टोटल सीक्रेशन का 75% अकेला एडिनो हाइपोफाइसिस करता है, 75%। भाई एडिनो हाइपोफाइसिस के दो पार्ट हो गए, एक तो पार्स डिस्टेलिस और एक पार्स इंटरमीडिया, बीच वाला पार्ट पार्स इंटरमीडिया, ठीक है। पार्स इंटरमीडिया स्पेशली रिलीज करता है मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ठीक है। रिमेनिंग हार्मोन पार्स डिस्टेलिस से निकलते हैं। ये ट्रॉफिक सेल कितने टाइप के हो सकते हैं? यहां पर 5 टाइप के हो सकते हैं। Somatotroph, somatotrophic hormone, growth hormone, thyrotroph, thyroid stimulating hormone, corticotroph, adrenocorticotrophic hormone और melanocyte stimulating hormone, gonadotroph, luteinizing hormone, follicle stimulating hormone और लैक्टोट्रॉफ, प्रोलैक्टिन हार्मोन। तो ये वो ट्रॉफिक सेल है जो इन हार्मोन को रिलीज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, जो एंटीरियर पिट्यूटरी से निकलते हैं। चलो एक बात क्लियर हो गई। अगर हम बात करते हैं पोस्टीरियर पिट्यूटरी, ना पार्स समझ में आ गया होगा, तो पार्स इंटरमीडिया क्या रिलीज कर रहा है इनडायरेक्टली आप बोलोगे पार्स इंटरमीडिया रिलीज कर रहा है मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ठीक है। अगर हम पोस्टीरियर पिट्यूटरी की बात करते हैं, इसको न्यूरोहाइपोफाइसिस बोल रहे हैं। क्यों बोल रहे हैं न्यूरोहाइपोफाइसिस? क्योंकि ये न्यूरॉन का मॉडिफिकेशन है। पार्स नर्वोसा भी बोलते हैं। मेनली टू हार्मोन को रिलीज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, क्योंकि टू टाइप के न्यूक्लियाई हैं, लिख भी दिया मैंने, टाइप्स ऑफ न्यूक्लियाई टू। न्यूक्लियाई का मतलब है भाई collection of cyton in CNS nuclei, collection of cyton in PNS ganglia, एकदम क्लियर था। तो यहां पर सुप्रा ऑप्टिक न्यूक्लियाई क्वेश्चन आता है, सुप्रा ऑप्टिक न्यूक्लियाई ये साइटोन का एक बंच है, एक पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियाई साइटोन का बंच है, ठीक है, ये दोनों पे क्वेश्चन आता है। अब क्वेश्चन ये आएगा कि सुप्रा ऑप्टिक न्यूक्लियाई क्या रिलीज करते हैं और पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियाई क्या रिलीज करते हैं। सुप्रा ऑप्टिक न्यूक्लियाई रिलीज करते हैं vasopressin, it is also called ADH, anti diuretic hormone. जबकि अगर हम बात करते हैं पैरा वेंट्रिकुलर न्यूक्लियाई तो ये रिलीज करते हैं ऑक्सीटोसिन, ठीक है, और ऑक्सीटोसिन आपको पता है स्मूथ मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ये दोनों हार्मोन बनते हैं हाइपोथैलेमस में, रिलीज होते हैं कहां से, इन वेसिकल से, एक्सोसाइटोसिस के थ्रू, ठीक है। इन टर्मिनल पार्ट को हेयरिंग बॉडी भी बोल सकते हैं, ठीक है, यहां से रिलीज होते हैं। Both hormone synthesize in hypothalamus, ये नहीं भूलना आपको, ठीक है, क्योंकि पिट्यूटरी के दोनों हार्मोन हाइपोथैलेमस में ही बनते हैं, ओनली रिलीज होते हैं by exocytosis through terminal, terminal axon, ठीक है। जो टर्मिनल एक्सॉन कहां के एक्सॉन है, हाइपोथैलेमस के ही एक्सॉन है। तो एक्चुअल में पोस्टीरियर पिट्यूटरी हाइपोथैलेमस का ही मॉडिफिकेशन है। तो एक बात तो क्लियर होगी, डायग्रामेटिकली कंसेप्ट तो क्लियर हुआ कि पिट्यूटरी की पोजीशन क्या है, किससे कनेक्टेड है, एंटीरियर पोस्टीरियर, एंटीरियर को एडिनो हाइपोफाइसिस भी बोल सकते हो, ठीक है, और पोस्टीरियर को हम न्यूरो हाइपोफाइसिस बोलते हैं। जो एंटीरियर एडिनो हाइपोफाइसिस को टू पार्ट में डिवाइड कर सकते हो, पार्ट्स, ठीक है, डिस्टैलिस एंड पार्ट्स इंटरमीडिया। इंटरमीडिया ध्यान रखना है आपको, एक तरीके से ह्यूमन, ह्यूमन में बहुत ज्यादा फंक्शनल नहीं होता, ठीक है, क्योंकि ये मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन रिलीज करता है जो मेलानिन पिगमेंट को रिलीज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है, जो बॉडी के कलर, यानी क्या क्या इसके बहुत सारे कंसेप्ट हैं, ठीक है। ह्यूमन में सही मायने में इसका अभी क्लेरिफिकेशन नहीं है, बट एक तरीके से वेस्टिजियल है, बट इसका होना ये कह सकते हैं कि भाई उन एनिमल में ज्यादा फंक्शनल होता है जो अपने बॉडी कलर को चेंज करने में कैपेबल है, इसको बोलते हैं कैमोफ्लैग प्रॉपर्टी, ठीक है, अपने बॉडी के कलर को चेंज करने में कैपेबिलिटी, ठीक है। तो जैसे फ्रॉक कर लेता है, कैमिलियन कर लेता है, तो वहां पर ये बहुत फंक्शनल होता है। बट अब क्वेश्चन इतना आता है कि पार्स इंटरमीडिया, ठीक है, ये किसका पार्ट है, एंटीरियर का पोस्टीरियर का? एंटीरियर पिट्यूटरी का पार्ट है, ठीक है, पार्ट है। तो एंटीरियर पिट्यूटरी में ग्रुप ऑफ सेल समझ में आ गए आपको, फाइव टाइप के हैं, ठीक है, ट्रॉफिक सेल बोलते हैं, यहां तक एकदम क्लियर है, पोस्टीरियर भी क्लियर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है, अगर हम आगे बढ़ते हैं, समझना मेरी बात, दो नोटेबल पॉइंट हैं। All hormone of pituitary, pituitary के सारे हार्मोन प्रोटीन नेचर के होते हैं, कंसेप्ट ब्रेन में सेट कर लेना, पिट्यूटरी हो या हाइपोथैलेमस हो, यहां पर एंटीरियर पोस्टीरियर सारे हार्मोन प्रोटीन नेचर के हैं। और एंटीरियर पिट्यूटरी की अगर बात की जाए तो मोस्टली हार्मोन एंटीरियर पिट्यूटरी के ट्रॉफिक हार्मोन होते हैं, ट्रॉफिक तभी ट्रॉफ, ट्रॉफ सेल बोलते हैं। ट्रॉफिक हार्मोन का मतलब ऐसे हार्मोन जो अदर ग्लैंड के सिक्रेशन को कंट्रोल करते हैं। तो लिख भी दिया है मैंने ये वाली बात, मोस्टली हार्मोन, मोस्टली ऑल नहीं, mostly hormone of pituitary are trophic hormone which Control secretion of other endocrine gland, ठीक है। तो अब हम एक एक करके चलेंगे, पहले एंटीरियर पिट्यूटरी को कवर करते हैं और पोस्टीरियर पिट्यूटरी को कवर करते हैं। तो अभी हमने बात की स्ट्रक्चर की, हाइपोथैलेमस से कनेक्शन की, ठीक है। तो बेसिक समझ में आ गया, हाइपोथैलेमस, इन्फंडिबुलम, सेला टर्सिका, स्फेनॉइड वन में कैविटी, पिट्यूटरी का एडिनोहाइपोफाइसिस, न्यूरोहाइपोफाइसिस, 75% सिक्रेशन एडिनोहाइपोफाइसिस और न्यूरोहाइपोफाइसिस ओनली और ओनली 25% सिक्रेशन के ही लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। मैक्सिमम सिक्रेशन 75% एडिनोहाइपोफाइसिस, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं एंटीरियर पिट्यूटरी में सबसे पहले बात करेंगे किसकी, सोमैटोट्रॉफ। तो सोमैटोट्रॉफ क्या रिलीज करते हैं, सोमैटोट्रॉफिक हार्मोन रिलीज करते हैं, मींस ग्रोथ हार्मोन रिलीज करते हैं। तो ग्रोथ हार्मोन करते क्या हैं, तो अब ग्रोथ हार्मोन के फंक्शन पर आ जाते हैं, ठीक है। कंपाइल भी करूंगा मैं। ग्रोथ हार्मोन के फंक्शन की बात करते हैं तो ग्रोथ हार्मोन करते क्या हैं, ये आपको पता ही है भाई। ग्रोथ हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होते हैं बॉडी ग्रोथ के लिए, ध्यान रखना, यानी ये कंट्रोल करते हैं growth of cartilage, bone, body tissue, इन सबको कंट्रोल करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं विद द हेल्प ऑफ क्या रिलीज करते हैं, ग्रोथ स्टिमुलेटिंग फैक्टर, ठीक है। तो ये कंट्रोल करते हैं control growth of cartilage, bone and tissue, इन सब की ग्रोथ को कंट्रोल करने का भाई इनका मेन, समझ रहे हो ना, मेन काम फंक्शन होता है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं और क्या करते हैं ये, ठीक है, इसके अलावा ये भी पता होना चाहिए, इसके अलावा ग्रोथ हार्मोन और क्या काम करते हैं भाई। ग्रोथ हार्मोन हमारी बॉडी में फैट, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म को भी कंट्रोल करते हैं, ठीक है। तो ये भी आप ध्यान, ध्यान रखना है आपको, कंट्रोल मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म समझते हो ना, कैटा और एना, कैटा मतलब टूटना और एना मतलब जुड़ना, दोनों को मिलाकर के मेटा बोलते हैं। Control metabolism of, metabolism of fat, protein and carbohydrate, इन तीनों के मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करने का भी काम ग्रोथ हार्मोन करते हैं, ठीक है। तभी तो कंडीशन आती है इफ, ये क्वेश्चन पूछा गया है इफ, ठीक है, अगर ग्रोथ हार्मोन का लेवल हमारे ब्लड में इंक्रीज हो जाए बहुत ज्यादा तो क्या होगा, इसकी वजह से, ठीक है, डायबिटोजेनिक इफेक्ट, ठीक है, आप बोल सकते हो इंक्रीज ब्लड ग्लूकोज लेवल, तो इसकी वजह से ब्लड ग्लूकोज लेवल भी बढ़ जाएगा, इसी को बोलते हैं डायबिटोजेनिक इफेक्ट, ठीक है, जगह नहीं तो उधर लिखते हैं, इसको बोलते हैं डायबिटोजेनिक इफेक्ट। बहुत इंपॉर्टेंट है, समझना होगा इसको। डायबिटोजेनिक इफेक्ट क्यों बोला हमने इसको डायबिटोजेनिक इफेक्ट, समझना। डायबिटोजेनिक इफेक्ट का मतलब है, क्वेश्चन आता है which of the following hormone responsible for diabetogenic effect. Growth hormone भी डायबिटोजेनिक इफेक्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। अगर ग्लूकागॉन का सिक्रेशन बढ़ जाए तो वो भी ग्लाइकोजन को ब्रेक करके ब्लड ग्लूकोज लेवल को इंक्रीज करता है, डायबिटोजेनिक इफेक्ट। अगर इंसुलिन का लेवल कम हो जाए तो भी ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ जाएगा, डायबिटोजेनिक इफेक्ट। अगर कॉर्टिसोल का लेवल बढ़ जाए तो कॉर्टिसोल भी ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ाने का काम करते हैं, डायबिटोजेनिक इफेक्ट। बहुत सुपर क्वेश्चन बनता है, ठीक है। Which of the following hormone responsible for diabetogenic effect? By diabetogenic effect का मतलब है डायबिटीज जैसा इफेक्ट, डायबिटीज नहीं है, ठीक है। डायबिटीज तब होगी जब इंसुलिन का लेवल कम हो जाएगा, तो इंसुलिन को छोड़ करके रिमेनिंग जितने भी हार्मोन है वो डायबिटीज जैसा इफेक्ट दिखा रहे हैं, ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ा रहे हैं। क्यों? क्योंकि हाइपर सीक्रेशन है। ग्रोथ हार्मोन भाई इनका कैटाबॉलिज्म बढ़ जाएगा, ब्लड ग्लूकोज लेवल इंक्रीज, ठीक है। कॉर्टिसोल बताया था मैंने, कॉर्टिसोल भी ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ाने का काम करता है। ग्लूकागॉन ये भी ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ाने का काम करता है। तीनों हार्मोन डायबिटोजेनिक इफेक्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। क्लियर है बिल्कुल? चलो एक बात क्लियर हो गई, ये वाली बात यहां कोई डाउट नहीं होनी चाहिए। अब इससे रिलेटेड डिसऑर्डर पे क्वेश्चन आता है, ठीक है। अगर ग्रोथ भाई हार्मोन का सिक्रेशन अगर नॉर्मल से ज्यादा हो जाए तब भी प्रॉब्लम है, कम हो जाए तब भी प्रॉब्लम है। यानी हाइपर सिक्रेशन भी बॉडी में डिसऑर्डर्स क्रिएट करता है और हाइपोसिक्रेशन भी बॉडी में डिसऑर्डर्स क्रिएट करता है, ठीक है। तो अगर मैं बात करता हूं, ठीक है, हाइपर और हाइपो दोनों की बात करते हैं। पहले हम बात करते हैं हाइपो। हाइपो मींस कम, हाइपर, हाइपर मींस ज्यादा। तो हाइपो और हाइपर दोनों केस हो सकते हैं, ठीक है। अगर किसी भी कारण से बच्चों में, ठीक है, हाइपोसिक्रेशन हो जाता है तो उनकी ग्रोथ नहीं बढ़ती, समझ रहे हो ना मेरी बात, इसको पिट्यूटरी ड्वार्फिज्म बोलते हैं। या अगर बहुत स्टार्टिंग में ही ऐसा हो गया, ठीक है, तो बच्चे बोने के बोने रह जाते हैं, इसी को मिडगिट बोलते हैं, सर्कस के बोने, मिडगिट सर्कस के बोने। तो जो पिट्यूटरी ड्वार्फिज्म होती है बेटा, इसके केस में जो बच्चे होते हैं मेंटली नॉर्मल होते हैं, सेक्सुअली भी नॉर्मल होते हैं, पर फिजिकली डॉर्फ होते हैं। पर ऐसा ही केस एक जगह देखने को और मिलता है, अगर आपने पढ़ रखा है, क्रिटिनिज्म, ठीक है। जब हम आपको अभी जस्ट पढ़ाने वाले हैं थायराइड, तो वहां पर हम क्रिटिनिज्म की बात करेंगे, ठीक है। ड्यूरिंग एम्ब्रियोनिक स्टेज में अगर फीमेल के अंदर, मदर के अंदर, ठीक है, हाइपोसिक्रेशन हो जाए, ठीक है, थायरोक्सिन का, तो बच्चों को क्रिटिनिज्म हो जाती है, मेंटली, फिजिकली और सेक्सुअली तीनों तरीके से रिटार्डेशन होता है। पर ध्यान रखना, पिट्यूटरी ड्वार्फिज्म में ओनली और ओनली फिजिकली ड्वार्फिज्म होगी, मेंटली सेक्सुअली कोई प्रॉब्लम नहीं होती, ठीक है। इसी को पिट्यूटरी ड्वार्फिज्म बोलते हैं, due to hyposecretion of growth hormone. Hypersecretion, अगर बचपन में ही हाइपर सिक्रेशन हो जाता है, समझ रहे हो, तो आपकी हाइट बहुत तेजी से बढ़ती है, खली लाइक स्ट्रक्चर बन जाएगा, ठीक है। खली का जो स्ट्रक्चर है वो हाइपर सिक्रेशन कह सकते हो एक तरीके से, ठीक है, hyper secretion of growth hormone, इसी को बोलते हैं गाइगेंटिज्म, ठीक है। गाइगेंटिज्म, आपकी हाइट बहुत हाइपर हो जाती है, ठीक है। पर अगर मान लो आपके बॉडी के अंदर जब आपकी हाइट नॉर्मल थी, ठीक है, सब कुछ बढ़िया था, जब आप एडल्ट हुए तब हाइपर सिक्रेशन होगा तो क्या होगा भाई, तब हाइपर सिक्रेशन होगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी, तब हो जाएगा आपको एक्रोमेगेली। एक्रोमेगेली अक्सर का लोअर जॉ बाहर आ जाता है, ठीक है, तो लोअर जॉ बाहर आ जाता है, मेगेली का मतलब बढ़ जाना, ठीक है, तो लोअर जॉ का बढ़ जाना इसको एक्रोमेगेली बोलते हैं अगर एडल्ट में हाइपर सिक्रेशन होता है। तो बेसिक समझ में आया। तो सबसे पहले हमने पिट्यूटरी में फर्स्ट हार्मोन उठाया ग्रोथ हार्मोन, ठीक है, इसको सोमैटोट्रॉफिक हार्मोन भी बोलते हैं क्योंकि सोमैटोट्रॉफ से रिलीज होता है। काम क्या करता है भाई, फैट प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट्स के मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करता है, हमारी बॉडी के अंदर बोन, कार्टिलेज और बॉडी टिश्यू की ग्रोथ को कंट्रोल करता है। इसके अलावा ये ब्लड ग्लूकोज लेवल को इंक्रीज भी करता है, so it is also responsible for diabetogenic effect. Hyper secretion भी प्रॉब्लम क्रिएट करता है, हाइपो भी करता है। अगर हाइपो हो गया तो पिट्यूटरी ड्वार्फिज्म हो जाएगी, mentally sexually normal but physically dwarf, ठीक है। बहुत अच्छा एग्जांपल है मिडगेट, ठीक है, सर्कस के बोने। और अगर हाइपर सिक्रेशन हो गया इनिशियल फेज में तो आप बोलोगे क्या होगा, गाइगेंटिज्म, ठीक है। और एडल्ट के अंदर होता है तो एक्रोमेगेली, सिंपल फिनिश, इतना याद रखना है आपको। चलो एक हार्मोन तो हमारा क्लियर हो गया, आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हैं तो हम बात करते हैं थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ठीक है, कहां से निकलता है भाई, थायरोट्रॉफ से निकलते हैं, ठीक है, थायरोट्रॉफ से निकलते हैं थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, जो किसको कंट्रोल करते हैं, थायराइड ग्लैंड को, नाम ही है थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ठीक है। तो अब टीएसएच का मेन साइट ऑफ एक्शन क्या है, किसको स्टिमुलेट करते हैं ये पता होना चाहिए। ये स्टिमुलेट करते हैं थायराइड ग्लैंड को।
और थायराइड ग्लैंड को क्या रिलीज करने के लिए स्टिमुलेट करते हैं ये भी तो पता होना चाहिए। भाई थायराइड ग्लैंड क्या रिलीज करती है? थायराइड ग्लैंड रिलीज करती है थायरॉक्सिन। किस फॉर्म में? भाई दो फॉर्म होती है, टी थ्री होती है और टी फोर। और थायरॉक्सिन क्या काम करती है? थायरॉक्सिन का पता है आपको, control B M R, basal metabolic rate, control B M R, basal metabolic rate को कंट्रोल करने का काम करता है। ऐसे हम बात करते हैं एडिनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन। तो एडिनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन की बात करते हैं तो ये किसको स्टिमुलेट करते हैं, समझ ही गए होगे। ये स्टिमुलेट करते हैं एड्रीनल कॉर्टेक्स को, एड्रीनल ग्लैंड, उसमें भी कॉर्टेक्स, और एड्रीनल ग्लैंड में कॉर्टेक्स को स्टिमुलेट कर रहे हैं बेटा, तो कॉर्टेक्स से क्या रिलीज होगा, मेनली किसके सिक्रेशन को कंट्रोल करते हैं, ठीक है, ये कंट्रोल करते हैं सिक्रेशन ऑफ, तो कॉर्टेक्स से बहुत सारे हार्मोन निकलते हैं, पर मेनली एडिनोकॉर्टिकोट्रोपिक किसको रिलीज करवाते हैं, ध्यान रखना है, cortisol, life saving hormone, cortisol life saving hormone, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन इस पर आता है, ठीक है। अब बात करते हैं पीआरएल, प्रोलैक्टिन हार्मोन, ठीक है, लैक्टोट्रॉफ से रिलीज होता है। तो प्रोलैक्टिन हार्मोन की अगर बात की जाए तो ये करता क्या है, दो काम करता है, स्टिमुलेट भी करता है और इनहिबिट भी करता है। तो पहले स्टिमुलेशन की बात कर लेते हैं, किसको स्टिमुलेट करता है ये प्रोलैक्टिन, दो काम करता है। ये एक तो डेवलपमेंट ऑफ मैमरी ग्लैंड को स्टिमुलेट करता है, नंबर वन। भाई मैमरी ग्लैंड का डेवलपमेंट फीमेल में दो बार होता है, ठीक है, एक तो प्यूबर्टी के टाइम पर, उसके लिए आप जानते हो एस्ट्रोजन रिस्पॉन्सिबल होता है, और प्रेगनेंसी के टाइम पर, तो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी प्रोजेस्ट्रॉन हेल्प करता है, और आफ्टर कह सकते हो, अ, बेबी के बर्थ के बाद, ठीक है, जब लैक्टेशन पीरियड आता है तो पीआरएल इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, तब जाकर के मैमरी ग्लैंड का डेवलपमेंट होता है, ठीक है। तो स्टिमुलेट करता है डेवलपमेंट ऑफ मैमरी ग्लैंड, तभी तो उसको बोलते हैं मैमोट्रॉफिक हार्मोन। एक बात समझ में आ गई। और साथ में किसको स्टिमुलेट कर रहा है पीआरएल? आप बोलोगे formation of milk in mammary gland, ठीक है, formation of milk in mammary gland.
तभी तो लैक्टोजेनिक हार्मोन है, formation of milk in mammary gland. भाई मेमोरी ग्लैंड्स में मिल्क के फॉर्मेशन को भी स्टिमुलेट करता है, इसलिए इसको हम बोलते हैं क्या, लैक्टोजेनिक हार्मोन, लैक्टोजेनिक हार्मोन। तो एक बात क्लियर हो गई भाई, हमने भाई पीआरएल की बात कर रहे हैं, प्रोलैक्टिन की बात कर रहे हैं, ये मेमोरी ग्लैंड के डेवलपमेंट को भी स्टिमुलेट कर रहे हैं, so it is called mammotrophic hormone. ये मेमोरी ग्लैंड में मिल्क के फॉर्मेशन को भी, जनरेशन को भी स्टिमुलेट कर रहे हैं, so it is called lactogenic hormone. अब इनिबिशन की बात करते हैं भाई, इनिबिट किसको करते हैं, आ जाते हैं इनिबिशन पर, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इनिबिशन की बात करते हैं तो पूरा मैकेनिज्म समझना होगा इसके अंदर, क्योंकि बिना समझे काम नहीं बनेगा। ये है हाइपोथैलेमस और ये जुड़ा होता है पिट्यूटरी से, पता ही है आपको, ठीक है। यहां हम बात करते हैं किसकी, एंटीरियर पिट्यूटरी की बात करते हैं। एंटीरियर पिट्यूटरी की अगर हम बात करते हैं तो आप एंटीरियर पिट्यूटरी से क्या निकलेगा, एंटीरियर पिट्यूटरी से निकलेगा P R L, prolactin hormone during lactation period, ठीक है। तो लैक्टेशन पीरियड जब निकलता है तो कौन इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, ठीक है। तो प्रोलैक्टिन हार्मोन को कौन स्टिमुलेट करता है, भाई हाइपोथैलेमस स्टिमुलेट करेगा, तभी तो प्रोलैक्टिन निकलेगा, ठीक है। तो अब चलो प्रोलैक्टिन निकलेगा तो प्रोलैक्टिन क्या काम करेगा, ये प्रोलैक्टिन रिस्पॉन्सिबल होगा lactation, for lactation, for lactation. ये हम आपको बता चुके हैं लैक्टेशन तक की कहानी, मतलब formation of milk in mammary gland. पर ये क्या काम करता है, जब तक ये निकलेगा तब तक ये इनहिबिटरी इफेक्ट दिखाएगा। क्या इनहिबिटरी इफेक्ट दिखाएगा आप समझो, ये नेगेटिव इफेक्ट दिखाएगा, इनहिबिटरी इफेक्ट दिखाएगा हाइपोथैलेमस के अंदर, यानी ये इनहिबिट करेगा किसके सिक्रेशन को, ये इनहिबिट करेगा G N R H, G N R H के सिक्रेशन को इनहिबिट करेगा, क्योंकि हाइपोथैलेमस से आप जानते हो G N R H hypothalamus से निकलता है, G N R H gonadotrophin releasing hormone. ये एंटीरियर पिट्यूटरी को स्टिमुलेट करता है क्या रिलीज करने के लिए, आप बोलोगे एंटीरियर पिट्यूटरी से L H and F S H को रिलीज करने के लिए, ठीक है। अगर मान लो ये निकल रहा है तो जी एन आर एच के सिक्रेशन को ये इनहिबिट कर देगा, ये नहीं निकलेगा तो ये भी नहीं निकलेगा, ये नहीं निकलेगा तो ये भी नहीं निकलेगा। जब तक पीआरएल निकलेगा तब तक जी एन आर एच नहीं निकलेगा, जी एन आर एच नहीं निकलेगा तो एल एच एफ एस एच नहीं निकलेंगे, और ये नहीं निकलेंगे तो मेंस्ट्रुअल साइकिल क्या हो जाएगी, स्टॉप। इसकी वजह से क्या हो जाएगा, स्टॉप मेंस्ट्रुअल साइकिल फीमेल की रुक जाएगी, इसी को बोल सकते हो आप lactational amenorrhoea. During lactational period menstrual cycle का रुक जाना। तो एक्चुअल में किसको इनहिबिट कर रहा है? ये इनहिबिट कर रहा है जी एन आर एच, ठीक है, फ्रॉम हाइपोथैलेमस, फ्रॉम हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस से जी एन आर एच के सिक्रेशन को रोकने का काम करता है कौन? पीआरएल। और जीएनआरएच नहीं निकलेगा तो एलएच एफएसएच भी नहीं निकलेंगे, और वो नहीं निकलेंगे तो मेंस्ट्रुअल साइकिल रुक जाएगी, एमेनोरिया हो जाएगा। इसी को बोलते हैं लैक्टेशनल एमेनोरिया। तो समझ में आ गया होगा कि किसको स्टिमुलेट कर रहा है और किसको ये इनहिबिट कर रहा है। चारों क्लियर हो गए। आगे बढ़ते हैं। आगे नेक्स्ट पांचवा जो हार्मोन आता है गोनाडोट्रॉफ, ठीक है, group of cell which release क्या, गोनाडो, भाई गोनाडोट्रॉफिक हार्मोन कौन कौन से होते हैं? एलएच एंड एफएसएच। अब बात करते हैं एलएच एफएसएच। ये हार्मोन मेल में भी निकलते हैं और फीमेल में भी निकलते हैं। एलएच एफएसएच अगर दोनों की बात की जाती है तो मेल में भी रिलीज होते हैं ये हार्मोन और फीमेल में भी रिलीज होते हैं। तो अब मेल पे फोकस करोगे, भाई मेल में क्या काम करते हैं ये एलएच और एफएसएच, और फीमेल में क्या काम करते हैं। चलो पहले मेल में देख लेते हैं। एलएच का नाम क्या होता है? Luteinizing hormone. मेल में क्या काम करता है भाई? गोनाड्स मैं आगे पढ़ाऊंगा पर थोड़ा बहुत आपने पढ़ रखे होंगे, ठीक है, क्योंकि हम तो बस क्रैश कोर्स की बात कर रहे हैं, बट फिर भी हम बहुत डिटेल में लेके चल रहे हैं हर चीज को, ठीक है, सिंगल शॉट में। तो एलएच की अगर बात करते हैं तो मेल के अंदर एलएच, भाई मेल की टेस्टिस में लिडिक सेल्स होते हैं, इंटरस्टिशियल सेल भी बोलते हैं, उनको स्टिमुलेट करता है क्या रिलीज करने के लिए? टेस्टोस्टेरोन। और टेस्टोस्टेरोन आप जानते हो मेल का मेन एंड्रोजन है, ठीक है, जो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? स्पर्मेटोजेनेसिस, साथ साथ में एनाबॉलिक इफेक्ट के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है, साथ साथ में सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। पर मेनली समझना ये क्या करते हैं, ये स्टिमुलेट करते हैं लिडिक सेल्स को, और लिडिक सेल क्या रिलीज करते हैं? ये रिलीज करते हैं टेस्टोस्टेरोन। टेस्टोस्टेरोन आप जानते हो मेल सेक्स हार्मोन होता है, और टेस्टोस्टेरोन तो बहुत सारे काम करता है भाई। ये क्या करता है? स्पर्मेटोजेनेसिस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, स्पर्मेटोजेनेसिस, स्पर्मेटोजेनेसिस, जो टेस्टोस्टेरोन निकलता है तभी स्पर्मेटोजेनेसिस इंड्यूस होती है, ठीक है, साथ साथ में एनाबॉलिक इफेक्ट, एनाबॉलिक इफेक्ट समझते ही होगे भाई, आप जिम में जाते हो लोग भाई क्या करते हैं, एंड्रोजन के, ठीक है, इंजेक्शंस लेते हैं, या बॉडी में कोशिश करते हैं टेस्टोस्टेरोन लेवल बढ़े नेचुरली, ठीक है, उसके लिए डिफरेंट एक्सरसाइज करते हैं। इसकी वजह से क्या होता है भाई, मस्कुलरिटी बढ़ती है, ऐसे बोलते हैं एनाबॉलिक इफेक्ट, बॉडी की मस्कुलरिटी का बढ़ना, बॉडी के एनाबॉलिज्म को इंड्यूस करता है टेस्टोस्टेरोन, आप समझ रहे हो। साथ साथ में सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है, ठीक है।
चलो ये वाली बात क्लियर हो गई। अब बात करते हैं एफएसएच। भाई एफएसएच क्या काम करता है, एफएसएच का फंक्शन मेनली क्या है? अगर एफएसएच की बात करते हैं, मेल में एफएसएच का काम होता है भाई सर्टोली सेल को स्टिमुलेट करना, और Sertoli cell sperm maturation factor, इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें रिलीज करते हैं, ठीक है, पर यहां फोकस करेंगे स्पर्म मैच्योरेशन फैक्टर, जो स्पर्म को मैच्योर कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, मतलब स्पर्मेटोजेनेसिस को कंप्लीट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो ये किसको स्टिमुलेट करते हैं? आप समझ गए होंगे, सर्टोली सेल। और सर्टोली सेल को जब स्टिमुलेट करते हैं तो सर्टोली सेल क्या रिलीज करते हैं? ये रिलीज करते हैं स्पर्म मैच्योरेशन फैक्टर। और ये क्या काम कराते हैं? Maturation of sperm, maturation of sperm. चलो ये भी क्लियर हो गया। अब बात करते हैं फीमेल में क्या रोल है। भाई फीमेल में आप जानते हो, भाई एफएसएच से स्टार्ट कर लेते हैं। फीमेल में एफएसएच का रोल क्या होता है? फीमेल में एफएसएच नाम ही है फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। ये फीमेल में ओवरी के अंदर फॉलिकल को स्टिमुलेट करता है, यानी ये स्टिमुलेट करता है development of follicle, development of follicles. भाई पहला काम तो समझ में आ गया, पिट्यूटरी से एफएसएच निकलेगा जो ओवरी में फॉलिक्यूलर डेवलपमेंट को स्टिमुलेट करेगा, और फॉलिक्यूलर का डेवलपमेंट होगा तो आप समझते हो फॉलिकल से कौन सा हार्मोन निकलता है? एस्ट्रोजन। मींस इनडायरेक्टली एस्ट्रोजन के सिक्रेशन को भी स्टिमुलेट करता है, ठीक है, एंड सिक्रेशन ऑफ एस्ट्रोजन। चलो ये वाली बात भी क्लियर हो गई। ऐसे ही अगर हम आपसे पूछते हैं, समझना, ऐसे ही अगर हम आपसे पूछते हैं एलएच का वर्क क्या है इन केस ऑफ फीमेल, तो फीमेल में अगर हम एलएच के वर्क की बात करते हैं, समझना, फीमेल में अगर हम एलएच के वर्क की बात करते हैं तो एलएच क्या काम करता है? एलएच का नाम ही है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, यानी ये ओवल्यूशन करा करके कॉर्पस ल्यूटियम का फॉर्मेशन करता है। तो पहला काम तो क्या है? ओवल्यूशन। और क्या काम करता है? Formation of corpus luteum, formation of corpus luteum. साथ में और क्या काम करता है? कॉर्पस ल्यूटियम को मेंटेन करने के लिए भी यही रिस्पॉन्सिबल होता है, मेंटेन Corpus luteum, corpus luteum को मेंटेन भी करता है। इसके अलावा और क्या काम करता है भाई? कॉर्पस ल्यूटियम को मेंटेन करने का मतलब है इनडायरेक्टली ये कॉर्पस ल्यूटियम के हार्मोन को रिलीज कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। Means estrogen, progesterone, mainly progesterone, progesterone, estrogen, inhibin etcetera, इन हार्मोन के रिलीज कराने के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। Secretion of, secretion of progesterone, estrogen, inhibin etcetera, mainly progesterone, ठीक है। इन हार्मोन के सिक्रेशन के लिए भी फीमेल में रिस्पॉन्सिबल होता है। कंक्लूड करता हूं फटाफट, ठीक है। तो सबसे पहले हमने बात की यहां पर भाई पिट्यूटरी के हार्मोन की बात चल रही थी, ठीक है। भाई सोमेटोट्रॉफ तो क्लियर हो गए, थायरोट्रॉफ क्लियर हो गए। थायरोट्रॉफ से टीएसएच निकलता है जो थायराइड को स्टिमुलेट करता है, और थायराइड ग्लैंड से थायरोक्सिन निकलता है, टी थ्री टी फोर, ठीक है, जो हमारे बॉडी के मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करता है, ठीक है। फाइनली हमने बात की थी इसके बाद लैक्टोट्रॉफ, लैक्टोट्रॉफ, अच्छा लैक्टोट्रॉफ से ही पहले बात की थी हमने, ठीक है, लैक्टोट्रॉफ, थायरोट्रॉफ हो गया। फिर कॉर्टिकोट्रॉफ, कॉर्टिकोट्रॉफ की बात की थी तो कॉर्टिकोट्रॉफ से मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन भी निकलते हैं, जो हमने स्टार्टिंग में बता दिया डिटेल में। अब यहां डिटेल की बात नहीं करेंगे। यहां मेन जो हार्मोन निकल रहा है ध्यान रखना है आपको, ठीक है, एडिनोकॉर्टिकोट्रॉफिक हार्मोन, जो कहां से निकलता है? एड्रिनल कॉर्टेक्स से निकलता है। क्या काम करता है ये? Emergency hormone cortisol, mainly emergency hormone cortisol के सिक्रेशन को इंड्यूस करता है। क्लियर है बिल्कुल। चलो इसके बाद हमने बात की थी लैक्टोट्रॉफ। लैक्टोट्रॉफ क्या काम कर रहे हैं? पीआरएल, प्रोलैक्टिन को रिलीज कर रहे हैं। प्रोलैक्टिन स्टिमुलेशन का भी काम करेगा, इनहिबिशन का भी काम करेगा। स्टिमुलेशन मैमरी ग्लैंड का डेवलपमेंट और formation of milk in mammary gland. Inhibition GnRH, अगर वो नहीं निकलेगा ड्यूरिंग लैक्टेशन पीरियड, जब तक ये निकलेगा तब तक एलएसएच, एलएच और एफएसएच भी नहीं निकलेंगे बेटा, और दोनों नहीं निकलेंगे तो मेंस्ट्रुअल साइकिल नहीं चलेगी, लैक्टेशनल एमेनोरिया हो जाएगा ड्यूरिंग लैक्टेशन पीरियड। चलो ये भी क्लियर है। फाइनली हमने बात की थी गोनाडोट्रॉफ, एलएच और एफएसएच। एलएच एफएसएच मेल में भी निकलते हैं, फीमेल में भी निकलते हैं। अगर मैं एलएच की बात करता हूं मेल में, एलएच एफएसएच की मेल में और फीमेल में, तो पहले बात कर लेते हैं मेल में भाई, ठीक है। मेल में एलएच और एफएसएच, तो मेल में एलएच क्या काम करता है भाई? मेल में एलएच का काम होता है लिडिक सेल को स्टिमुलेट करना, टेस्टोस्टेरोन, और टेस्टोस्टेरोन आप जानते हो भाई स्पर्मेटोजेनेसिस को भी इंड्यूस करता है भाई, एनाबॉलिक इफेक्ट के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है। इसके अलावा ठीक है ये सेकेंडरी सेक्सुअल करैक्टर के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है। और अगर हम एफएसएच की बात करते हैं मेल में, तो आप समझ गए वो सर्टोली सेल को स्टिमुलेट करता है स्पर्म मैच्योरेशन फैक्टर को रिलीज करने के लिए, जो स्पर्मेटोजेनेसिस को कंप्लीट कराते हैं। और ऐसे ही अगर हम बात करते हैं इन दोनों हार्मोन का फीमेल में, तो फीमेल में FSH follicle stimulating hormone, follicle का डेवलपमेंट, और फॉलिकल से ही तो निकलते हैं एस्ट्रोजन, मींस एस्ट्रोजन का सिक्रेशन भी इंड्यूस कर रहा है।
ठीक है। और एलएच क्या कर रहा है भाई? एलएच ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, यानी formation of corpus luteum means ovulation, ovulation, formation of corpus luteum, maintain corpus luteum. और अगर वो मेंटेन रहेगा एलएच के थ्रू तो कौन से हार्मोन निकालेगा? प्रोजेस्ट्रॉन, एस्ट्रोजन, इनहिबिन एटसेट्रा। एकदम ब्रेन में सेट। आगे चलते हैं। तो ये हमारा पिट्यूटरी का एंटीरियर पार्ट कंप्लीट हो गया। अब हम बात करते हैं पोस्टीरियर पिट्यूटरी की। तो पोस्टीरियर पिट्यूटरी मेनली क्या है? It is a modification of hypothalamus, ठीक है, मॉडिफिकेशन ऑफ हाइपोथैलेमस, ध्यान रखना है आपको। और यहां पर जो भी हार्मोन बन रहे हैं वो सारे हार्मोन कहां बन रहे हैं? हाइपोथैलेमस में बन रहे हैं, ठीक है, क्योंकि उसी का मॉडिफिकेशन है। मेनली दो हार्मोन है, वैसोप्रेसिन और ऑक्सीटोसिन। वैसोप्रेसिन को और वो क्या बोलते हैं? एडीएच, नाम में छुपा हुआ है एडीएच, एंटी डायूरेटिक हार्मोन, यानी यूरिन को डाइल्यूट होने से रोकने वाला हार्मोन, मींस यूरिन को कंसंट्रेटेड करने वाला हार्मोन। आप समझ रहे हो ना मेरी बात? यानी यूरिन से मैक्सिमम वाटर को एब्जॉर्ब कराने वाला हार्मोन है, तभी तो यूरिन कंसंट्रेटेड होगी, ठीक है। तो ये कब रिलीज होता है? ड्यूरिंग इमरजेंसी, जब बॉडी में वाटर डेफिशिएंसी हो जाती है, डिहाइड्रेशन होता है, तो ये बॉडी से वाटर के रीएब्जॉर्प्शन को या कंजर्वेशन पर काम करता है। तो कहां कहां से वाटर लॉस होगा? स्वेट ग्लैंड से लॉस होगा, ठीक है भाई, आप समझ गए होगे, ठीक है। हमारे जो ब्लड वेसल्स होते हैं सरफेस पर, वहां से होगा। इसके अलावा कहां से होगा? इसके अलावा ये किडनी से होगा। तो ये हार्मोन करता क्या है? ये वाटर के रीएब्जॉर्प्शन को बढ़ाता है। स्वेट ग्लैंड पे इसके रिसेप्टर्स होते हैं, ठीक है, तो वहां उसको इनहिबिट करेगा, स्वेटिंग ना हो। स्किन में जो स्किन के नीचे ब्लड वेसल्स होते हैं उनको कॉन्स्ट्रिक्ट करा देगा, जिससे कम से कम सरफेस एरिया हो, जिससे कम से कम, ठीक है, वाटर इवेपोरेशन ना हो। और किडनी से क्या काम करेगा? किडनी में स्पेशली कहां से, देखो कहां का स्वेट ग्लैंड पर इसके रिसेप्टर्स होते हैं, ब्लड वेसल्स पर होते हैं और नेफ्रॉन पर होते हैं। डीसीटी और कलेक्टिंग डक्ट से वाटर के रीअब्जॉर्प्शन को बढ़ा देगा, ठीक है। मतलब करता क्या है? Increase absorption of water and salt, उनके एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देगा, ठीक है। और क्या काम करता है अगर इसकी बात करते हैं तो एडीएच, भाई हाँ मेनली यही काम है। इसके अलावा और क्या होता है? अगर एडीएच नहीं निकलेगा, हाइपोसिक्रेशन ऑफ एडीएच हो जाए तो आपकी यूरिन कंसंट्रेटेड हो पाएगी क्या? नहीं हो पाएगी, यानी यूरिन बहुत ज्यादा रिलीज होगी, आपको डाईयूरेसिस हो जाएगी इसके हाइपोसिक्रेशन की वजह से। और डाईयूरेसिस किस केस में होती है? डायबिटीज मेलाइटस के केस में होती है। और अगर बिना diabetes mellitus, without insulin deficiency अगर आपको डाईयूरेसिस हो रही है तो उसको डायबिटीज इंसिपिडस कहते हैं, due to hyposecretion of ADH. भाई यूरिन समझ, समझ तो रहे होगे ना भाई, ये काम करता है यूरिन से वाटर को एब्जॉर्ब करता है, ये नहीं निकलेगा तो वाटर एब्जॉर्ब नहीं होगा, वाटर एब्जॉर्ब नहीं होगा तो आपकी यूरिनेशन बहुत ज्यादा होगा, डायूरेसिस हो जाएगी जो डायबिटीज के केस में होता है। तो लगेगा डायबिटीज हो गई पर डायबिटीज नहीं हुई क्योंकि इसका हाइपोसिक्रेशन हो गया। तो इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर, ठीक है, कह सकते हो diabetes insipidus during hyposecretion of ADH. तो ये सारे क्वेश्चंस इस पे बनते हैं, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है।
अब बात करते हैं ऑक्सीटोसिन। भैया ऑक्सीटोसिन का मेन काम क्या होता है? कॉन्ट्रैक्शन इन स्मूथ मसल्स। तो इसके रिसेप्टर यूट्रस पर भी होते हैं, पर एक्चुअल में ड्यूरिंग प्रेगनेंसी लास्ट मंथ में इसके रिसेप्टर यूट्रस पर जनरेट होते हैं, ठीक है। इसके अलावा इसके रिसेप्टर और कहां होते हैं? मेमेरी ग्लैंड, ठीक है। तभी तो ड्यूरिंग लैक्टेशनल पीरियड ये रिलीज होता है, मेमोरी ग्लैंड से बाइंड करता है और कॉन्ट्रैक्शन कर स्टार्ट कर देता है, इससे मिल्क का इजेक्शन स्टार्ट हो जाता है। So it is called milk ejection hormone, ठीक है। तो मेमोरी ग्लैंड पर इसके रिसेप्टर है तो मिल्क इजेक्शन हार्मोन। यूट्रस पर है तो during child birth uterine contraction को स्टिमुलेट करता है, so it is called birth hormone, तो इसको बर्थ हार्मोन भी बोलते हैं। तो ये हमारा पिट्यूटरी वाला पार्ट एकदम बहुत बेहतरीन तरीके से आपके ब्रेन में सेट हुआ होगा, कोई चीज नहीं छोड़ी मैंने बेटा, एक एक चीज एकदम क्लियर करती है। आगे बढ़ते हैं, देखो एक क्वेश्चन है, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। Which of the following option in giving table is correct? Identification of the structure labeled as A, B, C, D and their corresponding function in the below figure. अब ध्यान से देखो, यहां ए क्या है? हाइपोथैलेमस, सी क्या है? पोर्टल सिस्टम, डी क्या है? पोस्टीरियर पिट्यूटरी और बी क्या है? एंटीरियर पिट्यूटरी। अब देखो ए हाइपोथैलेमस, ए हाइपोथैलेमस सही है, ठीक है। प्रोड्यूस प्रोलैक्टिन हार्मोन रॉन्ग हो गया, प्रोलैक्टिन तो नहीं बनाता हाइपोथैलेमस। चलो बी क्या है? बी देखो, बी एंटीरियर पिट्यूटरी, यहां पोस्टीरियर दे दिया, यही रॉन्ग कर दिया उन्होंने, ठीक है। सी देखो, सी, सी क्या है बेटा? पोर्टल सिस्टम, पोर्टल सर्कुलेशन बिल्कुल ठीक है। Supply blood from hypothalamus to posterior pituitary, ना बेटा एंटीरियर पिट्यूटरी में, पोस्टीरियर में सप्लाई नहीं होती, तो ये भी रॉन्ग हो गया। आगे देखो डी क्या है? पोस्टीरियर पिट्यूटरी, डी हाँ बिल्कुल सही, डी पोस्टीरियर पिट्यूटरी है, एब्सोल्युटली राइट, तो यही राइट राइट होगा, ठीक है। ये एंटीरियर पिट्यूटरी है, वो पोस्टीरियर पिट्यूटरी है, चलो ठीक है, पोस्टीरियर पिट्यूटरी है। रिलीज ऑक्सीटोसिन एंड वैसोप्रेसिन, अभी तो पढ़ा था, यहीं से तो रिलीज होता है, प्रोड्यूस नहीं होता, सिंथेसाइज नहीं होता, सिर्फ रिलीज होता है, एब्सोल्युटली राइट। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? डी। यानी एनसीईआरटी बेस्ड कैसे क्वेश्चन बनते हैं ये बताना चाह रहा हूं, इसलिए एनसीईआरटी के डायग्राम बहुत जरूरी हैं। आगे चलते हैं, जैसे अब हाइपोथैलेमस की बात करते हैं, तो हाइपोथैलेमस कहां होता है? तो समझना मेरी बात, हमारे जब आपको मैंने ब्रेन पढ़ाया था तो बताया था ब्रेन में थर्ड वेंट्रिकल होता है, थर्ड वेंट्रिकल। इस थर्ड वेंट्रिकल की अगर बात करते हैं तो इस थर्ड वेंट्रिकल में समझना, ये यहां तो होते हैं, मैंने डायग्राम बना के भी दिखाया था, नर्वस सिस्टम के अंदर डाइनसेफेलॉन का डायग्राम बनाया था, ये पूरा स्ट्रक्चर है, इसको बोलते हैं क्या? डाइनसेफेलॉन, ठीक है। ये तो थैलेमस हो गए, ऊपर वाला पार्ट क्या हो गया? एपिथैलेमस, और एपिथैलेमस से कौन जुड़ी होती है? आप जानते हो एपिथैलेमस जुड़ी होती है पीनियल ग्लैंड, और नीचे वाला पार्ट क्या हो गया? हाइपोथैलेमस, उसको अलग दिखाते थे। ये पार्ट क्या हो गया? हाइपोथैलेमस, ये हाइपोथैलेमस है, और हाइपोथैलेमस से कौन कनेक्टेड होता है? आप जानते हो हाइपोथैलेमस से कनेक्टेड होती है पिट्यूटरी। अब समझ में आ गया होगा पोजीशन क्या है हाइपोथैलेमस की। हाइपोथैलेमस की पोजीशन कहां होती है? ये हाइपोथैलेमस, पिट्यूटरी, ठीक है। कहां पर प्रेजेंट है ये पूरा पार्ट? डाइनसेफेलॉन है। कहां पर, कहां प्रेजेंट है? डाइनसेफेलॉन। और डाइनसेफेलॉन किसका पार्ट है? फोर ब्रेन का, पार्ट ऑफ फोर ब्रेन। यानी हाइपोथैलेमस कहां पर होता है? हाइपोथैलेमस फोर ब्रेन के डाइनसेफेलॉन वाले पार्ट में होता है और पिट्यूटरी से, ठीक है, कनेक्टेड होता है विद द हेल्प ऑफ इनफंडिबुलम। चलो एक बात तो क्लियर हो गई, एनसीईआरटी की लाइन समझ में आ गई, कहां होता है, किससे कनेक्टेड होता है, किस पार्ट में होता है, एक बात क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है। आगे बढ़ते हैं भाई, क्या रिलीज करता है ये? रिलीजिंग हार्मोन और इनहिबिटिंग हार्मोन ही तो रिलीज करता है, रिलीजिंग हार्मोन और इनहिबिटिंग हार्मोन, ठीक है, जो पिट्यूटरी के एंटीरियर लोब को कंट्रोल करता है, ठीक है। तो hypothalamus release releasing and inhibiting hormone, ठीक है, which control and control secretion of anterior pituitary. चलो कैसे कंट्रोल करता है? जैसे भाई ग्रोथ हार्मोन, भाई ग्रोथ हार्मोन रिलीजिंग हार्मोन कहां से रिलीज होते हैं? Growth hormone releasing hormone hypothalamus से रिलीज होते हैं, ठीक है, जो किसके सीक्रेशन को स्टिमुलेट करते हैं? ये सीक्रेशन को स्टिमुलेट करते हैं, ठीक है। किसको स्टिमुलेट करेंगे? ग्रोथ हार्मोन या सोमैटोट्रॉफिक हार्मोन के सीक्रेशन को स्टिमुलेट करेंगे। भाई टीआरएच यानी समझ गए होगे, ठीक है, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन को रिलीज करने वाले हार्मोन, ठीक है, टीआरएच थायरोट्रॉफिक रिलीजिंग हार्मोन। तो थायरोट्रॉफिक रिलीजिंग हार्मोन किसको स्टिमुलेट करेंगे? ये स्टिमुलेट करने वाले हैं थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन के सिक्रेशन को। ऐसे गोनाडोट्रॉफिक रिलीजिंग हार्मोन किसके सिक्रेशन को स्टिमुलेट करेंगे? ये स्टिमुलेट करेंगे एलएच एंड एफएसएच गोनाडोट्रॉफ के सिक्रेशन को। सीआरएच किसके सिक्रेशन को स्टिमुलेट करेगा? मेनली ये स्टिमुलेट करेगा एडिनो कॉर्टिकोट्रॉफिक हार्मोन। और पीआरएल किस, पीआरएच किसको स्टिमुलेट करेगा? पीआरएल, यानी इन हार्मोन के सिक्रेशन को कहां से रिलीज हो रहे हैं? पिट्यूटरी। रिलीज कहां से होते हैं? पिट्यूटरी।
कौन सा पिट्यूटरी? एंटीरियर पिट्यूटरी। तो इन एंटीरियर पिट्यूटरी के हार्मोन को ये रिलीजिंग हार्मोन हाइपोथैलेमस से निकलते हैं, वो स्टिमुलेट करते हैं। ये सारे के सारे स्टिमुलेट कर रहे हैं। अच्छा, इनके सिक्रेशन को रोकता कौन है ये भी तो पता होना चाहिए, इनहिबिट कौन करता है ये भी तो पता होना चाहिए, ठीक है। तो ध्यान रखना है, ग्रोथ हार्मोन के सिक्रेशन को जो इनहिबिट करता है वो भी हाइपोथैलेमस से निकलता है, ठीक है। तो ग्रोथ हार्मोन के सिक्रेशन को इनहिबिट करने वाला हार्मोन था सोमैटोस्टैटिन। एक बात तो ध्यान रखना, ग्रोथ हार्मोन रिलीजिंग हार्मोन को बोलते हैं सोमैटोक्राइनिन। कभी कभी कंफ्यूज ना हो जाओ, क्वेश्चन में ऐसे मिलके आ जाता है सोमैटोक्राइनिन। तो सोमैटोक्राइनिन ग्रोथ हार्मोन रिलीजिंग हार्मोन को बोलते हैं, ठीक है। और सोमैटोट्रॉफिक हार्मोन समझ ही गए ग्रोथ हार्मोन को बोलते हैं, सोमैटोस्टैटिन इनहिबिटरी हार्मोन को बोलते हैं। ऐसे पीआरएल के सिक्रेशन को इनहिबिट करने के लिए कौन होता है? डोपामाइन। अब आपका कोई सर ठीक है, सोमैटोस्टैटिन समझ में आ गया, ग्रोथ हार्मोन को इनहिबिट कर रहा है, डोपामाइन पीआरएल को इनहिबिट कर रहा है, पर रिमेनिंग हार्मोन के सिक्रेशन को इनहिबिट कौन करता है? वो अपने सिक्रेशन को इनहिबिट खुद कर लेते हैं, means feedback inhibition. Remaining hormone किसको शो करते हैं? फीडबैक इनहिबिशन। यानी ये हार्मोन अपने सिक्रेशन को खुद इनहिबिट कर लेते हैं अगर इनका सिक्रेशन हाइपर हो जाए तो। समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हाइपोथैलेमस एंटीरियर पिट्यूटरी को कंट्रोल करता है with the help of releasing and inhibiting hormone. एकदम एनसीईआरटी की लाइन टू लाइन क्लियर कर रहा हूं with the help of diagram and flow diagram. तो हमारे दो ग्लैंड कवर हो गए, थर्ड ग्लैंड पर आ रहे हैं हम, पीनियल ग्लैंड, बहुत इंपॉर्टेंट ग्लैंड है, ठीक है। तो अगर पीनियल ग्लैंड की बात करते हैं, पहले समझो पोजीशन कहां होती है। अभी जस्ट बताया था मैंने पीनियल ग्लैंड के बारे में। भाई नीचे तो क्या हो गया, हाइपोथैलेमस, पिट्यूटरी, ये ऊपर हो गया एपिथैलेमस, और ये हो गई आपकी पीनियल ग्लैंड, ये पीनियल ग्लैंड, ठीक है। डाइंसेफेलॉन वाला पार्ट है, ये भी समझ गए होगे ये कहां है, डाइंसेफेलॉन, फोर ब्रेन का पार्ट है। चलो एकदम क्लियर है। अब यहां हो क्या रहा है, अब समझना, यहां पर एक्चुअल में जो डायग्राम दिख रहा है आपको, ये आइस का डायग्राम है, ये आइस है, ये भी आइस है, ठीक है। आइस पर क्या हो रहा है, आइस पर लाइट पड़ रही है। अब लाइट का क्या काम है यहां पर भाई, लाइट क्या कर रही है, लाइट समझाता हूं। जब आपकी आइस पर लाइट पड़ती है तो आइस की रेटिना, समझना, आइस की रेटिना ये पे न्यूरॉन्स होते हैं, ये न्यूरॉन्स यहां से सीधे पीनियल ग्लैंड से जुड़े होते हैं। ऐसे ही आइट की रेटिना से न्यूरॉन्स होते हैं, ये यहां से सीधे पीनियल ग्लैंड से जुड़े होते हैं, ठीक है। इनको ऑप्टिक नर्व बोलते हैं। क्या बोलते हैं इनको? Optic nerve, this is optic nerve, optic सुना होगा, ये ऑप्टिक नर्व क्रॉस वाइज ऑप्टिक, ठीक है, चियाज्म बनाती है, ऑप्टिक चियाज्म क्रॉस वाइज, जो आपकी आईज की रेटिना से जुड़ा हुआ होता है, ये आईज है। भाई चक्कर क्या है आईज का, लाइट का क्या कंसेप्ट है यहां पर इस ग्लैंड से, समझाता हूं अभी। लाइट जब पड़ती है आपकी आईज के ऊपर, ठीक है, तब ऑप्टिक नर्व के थ्रू सिग्नल सीधा कहां जाता है, पीनियल ग्लैंड के पास। तब पीनियल ग्लैंड क्या रिलीज करती है, इस लाइट के इफेक्ट से ये रिलीज करते हैं एक हार्मोन, मेलाटोनिन हार्मोन। ये क्या करता है, मेलाटोनिन हार्मोन, यही तो मेन हार्मोन है, ठीक है, जो पीनियल ग्लैंड का हार्मोन है। ये क्या करता है बेटा, अब देखो मेलाटोनिन हार्मोन ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। जब लाइट इंटेंसिटी बढ़ेगी तो डिक्रीज हो जाएगा मेलाटोनिन का सिक्रेशन, पर जब लाइट की इंटेंसिटी घटेगी तो इंक्रीज हो जाएगा मेलाटोनिन का सिक्रेशन। यानी कहीं ना कहीं लाइट रिस्पॉन्सिबल है इस मेलाटोनिन को रिलीज करने के लिए और उसको इनहिबिट करने के लिए, यानी लाइट मेलाटोनिन के सिक्रेशन को इनहिबिट करने का काम करती है। तभी तो ये डाईयूरिनल साइकिल दिन और रात को कंट्रोल करता है। भाई दिन का टाइम, रात का टाइम, ठीक है, मतलब इस ग्लैंड पर मैं जितना बोलूं, मतलब एक डेढ़ घंटा भी बोल लूंगा तो कम है, क्योंकि ये ग्लैंड बहुत, मतलब स्पिरिचुअलिटी के हिसाब से भी ये सुपर ग्लैंड है। आपको पता ही नहीं है, साइंट अभी साइंटिस्ट इसके बारे में मतलब पता ही नहीं है साइंटिस्ट को क्या है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी चीजें इसमें छिपी हुई हैं, ठीक है। जब आप, ठीक है, एक आयाम से दूसरे आयाम में जा, जाते हो, मतलब जब स्पिरिचुअल साइंस की बात करता हूं, आप मेडिटेशन करते हो, ठीक है, आपके अंदर इंटरनल एनर्जी का लेवल बढ़ता है, आपको कुछ जो डिफरेंट फीलिंग्स होती हैं, बेटर फीलिंग्स होती हैं, जब आप आयाम चेंज करने में कैपेबल हो जाते हो तो उस सब के लिए कहीं ना कहीं मेलाटोनिन हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होता है। बहुत सुपर हार्मोन है ये, एक स्पिरिचुअल हार्मोन है जो कहीं ना कहीं स्पिरिचुअलिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। जो जितने भी लोग मेडिटेशन करते हैं और घंटों बैठे रहते हैं, यानी उनके अंदर मेलाटोनिन का लेवल ऑटोमेटिकली बढ़ रहा होता है। आप समझ रहे हो ना मेरी बात। लाइट अगर जाएगी आंखों में ज्यादा तो सिक्रेशन इनहिबिट, और जब आंखें बंद करके जब आप मेडिटेट करते हो तो ऑटोमेटिकली इसके इसका लेवल बढ़ना स्टार्ट हो जाता है। तभी तो, ठीक है, डाईयूरिनल, डाईयूरिनल का मतलब है, ठीक है, दिन और रात। Pineal gland is located in the dorsal side of the forebrain, बता दिया मैंने, फोरब्रेन के डोर्सल साइड, ठीक है, फोरब्रेन के डोर्सल साइड, ध्यान रखना।
डोर्सल साइड में प्रेजेंट होती है, क्लियर है बिल्कुल। जो सीक्रेट करते हैं मेलाटोनिन हार्मोन को रिलीज करती है, समझाई चुका हूं मैं, मेलाटोनिन हार्मोन को रिलीज कर रही है। क्या काम करता है ये? Play important role in regulation of 24 hour diurnal rhythm. 24 hour जो 24 घंटे का टाइम होता है, दिन और रात का टाइम होता है, यही डिसाइड करता है। तभी तो सुबह उठते ही आपका बीएमआर बढ़ा हुआ होता है, रात होते ही बीएमआर आपका शांत हो जाता है। रात में खाना डाइजेस्ट नहीं होता, दिन में खाना डाइजेस्ट होता है। बॉडी को कैसे पता, इन हार्मोन्स को कैसे पता दिन है या रात, आप समझ रहे हो? तो इन हार्मोन की जो आईज है, थर्ड आई जिसे बोलते हैं हम, ये पीनियल ग्लैंड है, यही हमारी आई से जुड़ी हुई है, यही मेलाटोनिन का हार्मोन रिलीज और इनहिबिट करके, ठीक है, बॉडी की अदर सिस्टम को कंट्रोल करती है, हमारी पूरी बायोलॉजिकल क्लॉक को यही मेंटेन करती है। समझ गए होगे अब तो इतने में, ठीक है। इसलिए इसको ऐसे भी बोलते हैं कि ये हेल्प करती है मेंटेन करने में normal rhythm of sleep wake cycle. Sleep wake यानी वही समझ रहे हो, रात और दिन का जो टाइम है, ठीक है, सोना और जगने की साइकिल है, उसको यही कंट्रोल करती है। साथ में बॉडी टेम्परेचर को भी मेंटेन करने का काम करता है, बहुत इंपॉर्टेंट। तभी तो नाइट के टाइम पर आपका बॉडी ठंडा हो जाता है और दिन के टाइम पर आपका बॉडी गर्म हो जाता है। क्यों? क्योंकि दिन के टाइम पर बीएमआर बढ़ जाता है और रात के टाइम पर बीएमआर घट जाता है। तभी दिन के टाइम जो भी खाओगे आप डाइजेस्ट कर पाओगे, रात के टाइम जो भी खाओगे डाइजेस्ट नहीं कर पाओगे। बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। इन एडिशन, इसके अलावा और क्या काम करता है, इस पर क्वेश्चन आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना फंक्शन इसके। मेलाटोनिन आल्सो इन्फ्लुएंस मेटाबॉलिज्म, समझ में आ गया होगा। पिगमेंटेशन समझ में आ गया होगा, क्योंकि दिन के टाइम पर पिगमेंटेशन बढ़ जाता है लाइट को प्रोटेक्ट करने के लिए। अगेन समझ में आ गया होगा, ये इसी के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। और किसके लिए भाई? मेंस्ट्रुअल, ठीक है, pigmentation, the menstrual cycle as well as the our defence capacity. भाई मेंस्ट्रुअल साइकिल, ठीक है, को भी कंट्रोल करने में कैपेबल है और डिफेंस कैपेबिलिटी, डिफेंस कैपेबिलिटी क्यों? क्योंकि ज-, अगर आपकी बॉडी में मेलानिन पिगमेंट ज्यादा है, ठीक है, तो आपकी बॉडी डिफरेंट टाइप की लाइट से प्रोटेक्ट करने में, मतलब मेलानिन पिगमेंट कहा जाता है जिनकी स्किन में मेलानिन ज्यादा होते हैं, ठीक है, तो मेलानिन पिगमेंट ज्यादा होते हैं तो उनको स्किन कैंसर होने की प्रोबेबिलिटी कम होती है, ठीक है। तो एक तरीके से प्रोटेक्ट करने का भी काम कर रहा है, उससे भी प्रोटेक्ट कर रहा है। इसके अलावा भी बहुत सारे बीएमआर, मतलब बहुत सारी चीजों को इन्फ्लुएंस करके ये हमें डिफेंस सिस्टम का भी काम करता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा बॉडी टेम्परेचर, ये बेसिक बात है जो साइंटिस्टों को पता है, बस वो वाली बातें आपको बताई जा रही है। पर रियल में ये वो ग्लैंड है जो आपको एक थर्ड आयाम में, एक प्लस दूसरे आयाम में, थर्ड बोल गया, सेकंड आयाम में लेकर के जाने का काम करती है। तो पोजीशन समझ में आई होगी, क्या इसका रेगुलेशन है, कौन सा हार्मोन रिलीज करती है, लाइट का क्या इफेक्ट है, लाइट क्यों उसके सिक्रेशन को इनहिबिट करती है, लाइट कम होगा तो इसका लेवल बढ़ जाएगा। फंक्शन क्लियर है। अब देखो मैंने बताया था ना एनसीईआरटी के डायग्राम से क्वेश्चन बनेगा, एनसीईआरटी का डायग्राम है। अब पूछ क्या रहे हैं, पूछ रहे हैं इस डायग्राम में बताओ वो कौन सी ग्लैंड है जो 24 आवर डाययूर्नल, ठीक है, नॉक्टर्नल मतलब होता है रात्रि, ठीक है, जो रात की साइकिल होती है नॉक्टर्नल, डाययूर्नल का मतलब होता है रात और दिन, ठीक है, 24 आवर की साइकिल हो गई, ठीक है।
चलो, तो कौन सी ग्लैंड है भाई? पीनियल ग्लैंड ढूंढनी है आपको। तब एनसीईआरटी का डायग्राम अगर आपने अच्छे से बनाया होगा अपने हाथ से तो आप तुरंत समझ जाओगे। इस साइड पीनियल ग्लैंड लिखी हुई थी, पीनियल ग्लैंड क्या होगी बेटा? एच। सी वाला पार्ट क्या होगा? ये रिस्पॉन्सिबल है आपकी डाययूरिनल साइकिल को कंट्रोल करने के लिए। अच्छा, एक क्वेश्चन और है, आइडेंटिफाई हार्मोन, ठीक है, with its correct matching of source and function, correct matching source and function, ठीक है। तो देखो प्रोजेस्ट्रॉन कहां से निकलता है? एंटीरियर पिट्यूटरी से। भाई एंटीरियर पिट्यूटरी से प्रोजेस्ट्रॉन नहीं निकलता, गलत। ऑक्सीटोसिन पोस्टीरियर पिट्यूटरी से, हाँ ठीक है। Growth of mammary gland, no बेटा, ऑक्सीटोसिन का ग्रोथ से कोई संबंध नहीं होता। एएनएफ कहां से निकलता है? एट्रिया से, देख क्या रखा है, वेंट्रिकल, अगेन गलत, वॉल ऑफ एट्रिया से निकलता है, ठीक है। मेलाटोनिन पीनियल ग्लैंड से, regulate sleep wake cycle, yes absolutely right. तो समझ गए होगे राइट क्या है, रॉन्ग क्या है, किस तरीके से आपको आइडेंटिफाई करना है। तो हर चीज हम आपको बहुत बेहतरीन तरीके से समझाते जा रहे हैं। अब अगेन वेरी इंपॉर्टेंट, थायराइड बहुत इंपॉर्टेंट है, एड्रिनल थायराइड ये तो बहुत इंपॉर्टेंट ग्लैंड है बेटा, इनसे क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं। तो फो-, फोकस करना थायराइड पे। तो पहले तो एनसीईआरटी के डायग्राम की बात करें, the thyroid gland is composed of two lobe, दिख रहे होंगे आपको टू लोब, ठीक है, which are located on either side of the trachea. अभी ट्रैकिया है, वोकल कॉर्ड दिख रही है आपको, वही दो लोब दिख रहे हैं, first lobe and second lobe, और दोनों लोब आपस में जुड़े हुए होते हैं, कनेक्टेड होते हैं इस्थमस, जो कौन है, कनेक्टिव टिश्यू है। भाई इस्थमस कनेक्टिव टिश्यू से दोनों लोब आपस में कनेक्टेड होते हैं, यही तो है आपकी थायराइड ग्लैंड, ठीक है। Both lobe interconnected with the, uh, with a thin flap of connective tissue, जिसको क्या बोलते हैं, इस्थमस बोलते हैं, ठीक है। अब थायराइड ग्लैंड की बात करते हैं, समझ में आ गया थायराइड ग्लैंड क्या है, कहां है, और थायराइड ग्लैंड के अंदर ही होती है पैराथायराइड, इसी के अंदर वन टू थ्री फोर ये ग्लैंड होते हैं पैराथायराइड, और थायराइड के अंदर ही पैराथायराइड होती है, कहीं जाने की जरूरत ही नहीं है। ये क्या है, पैरा पैराथायराइड कितने होते हैं, टू पेयर्स, फोर होते हैं पैराथायराइड, दिख रहे होंगे आपको। चलो ठीक है, तो थायराइड और पैराथायराइड यहां हम डिस्कस करने वाले हैं। तो पहले थायराइड की बात करते हैं, फिर पैराथायराइड पर आते हैं, ठीक है। अगर हम थायराइड की बात करते हैं, समझना अच्छे से भाई, बाय लोब्ड है, इसके अंदर पैराथायराइड इसके अंदर ही है, इनको अलग से समझेंगे, ठीक है। अब हम सबसे पहले एक सेक्शन कट करते हैं थायराइड का, चलो कर लेते हैं सेक्शन कट। थायराइड का एक छोटा सा सेक्शन कट करते हैं। हम्म।
एक छोटा सा सेक्शन कट करके देखते हैं थायराइड के अंदर क्या है। थायराइड की बात चल रही है, ठीक है, पैराथायराइड की बात चल रही है। ये कट करके हमने ये बाहर निकाल दिया, ये क्या है? थायराइड। अभी हम पैराथायराइड की बात नहीं कर रहे, हम थायराइड की बात कर रहे हैं। थायराइड के एक सेक्शन को कट करके हम बाहर निकाल के देख रहे हैं कि एक्चुअल में इसके अंदर होता क्या है। तो थायराइड के अंदर ध्यान रखना है आपको, छोटे छोटे फॉलिकल्स होते हैं जो सिंपल क्यूबॉइडल एपिथेलियल टिश्यू से मिलकर बने होते हैं, वो फॉलिकल्स होते हैं, ठीक है। और फॉलिकल के बाहर, बाहर का मतलब पैरा, पैराफॉलिकुलर सेल्स होते हैं। एक तो फॉलिकुलर सेल्स हो गए जो फॉलिकल्स को बना रहे हैं, एक पैराफॉलिकुलर जो फॉलिकल से बाहर होते हैं पैराफॉलिकुलर, और कहां होते हैं? एक टिश्यू होते हैं, स्ट्रोमल टिश्यू। तो ध्यान रखना है, बाहर जो भी कुछ दिख रहा है इन सबको क्या बोलते हैं? Stromal tissue. और स्ट्रोमल टिश्यू में क्या-क्या दिख रहे हैं आपको? स्ट्रोमल टिश्यू में पैराफॉलिकुलर, पैराफॉलिकुलर सेल्स दिख रहे हैं आपको स्ट्रोमल टिश्यू के अंदर। और क्या दिख रहे हैं आपको? ब्लड वेसल्स दिख रहे हैं स्ट्रोमल टिश्यू के अंदर। और अंदर क्या है? फॉलिकल्स हैं। तीन चीजें दिख रही हैं आपको थायराइड के अंदर, follicles, parafollicular cells green colour से, और रेड ब्लड वेसल्स। ये सब एक टिश्यू में है, कनेक्टिव टिश्यू, जिनको हम स्ट्रोमल टिश्यू बोलते हैं। चलो एक बात तो क्लियर हो गई भाई, थायराइड का डायग्राम समझ में आ गया कि भाई बाई लोब्ड है, इस्थमस से कनेक्टेड है, ठीक है। कट करके देखोगे तो तीन चीजें दिख रही हैं, फॉलिकल्स दिख रहे हैं बेटा, ठीक है, पैराफॉलिकुलर सेल्स दिख रहे हैं जो फॉलिकल से बाहर हैं, पैराफॉलिकुलर, और ब्लड वेसल्स हैं, ये सब कुछ स्ट्रोमल टिश्यू में है। चलो ठीक है, अब एक एक पे फोकस करेंगे। पहले हम बात करते हैं फॉलिक्यूलर सेल्स। ये फॉलिक्यूलर सेल्स किससे मिलकर बने होते हैं? सिंपल क्यूबॉइडल एपिथेलियल टिश्यू। इनके अंदर क्या होता है? एक लौता हार्मोन है जो स्टोर फॉर्म में होता है। तो स्टोर फॉर्म ऑफ किसकी स्टोर फॉर्म है? T three, T four, thyroxine, क्योंकि थायराइड से बनता है थायरोक्सिन हार्मोन। किस फॉर्म में होता है? टी थ्री और टी फोर फॉर्म में होता है। भाई नॉर्मल जो हमारी बॉडी में थायरोक्सिन का लेवल है टी थ्री टी फोर है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। टी थ्री जिसमें मोस्ट एक्टिव फॉर्म होती है, ठीक है। चलो तो ध्यान रखना, जो स्टोर फॉर्म होती है इसकी, store form, store form of T three T four thyroxine, store form को क्या बोलते हैं? थायरोग्लोब्यूलिन। तो thyroglobulin is a store form of T three T four thyroxine. तो T three T four thyroxine की जो स्टोर फॉर्म होती है उसी को बोलते हैं थायरोक्सिन। तो एक्चुअल में क्वेश्चन आता है कि थायरोक्सिन है क्या? ये थायरोक्सिन जो T three T four thyroxine है, ये टायरोसिन अमाइनो एसिड की आयोडोनेटेड फॉर्म होती है। वेरी इंपॉर्टेंट, इसको तो लिखेंगे ही, ठीक है। थायरोक्सिन क्या है? It is a iodinated form of Tyrosine amino acid. Tyrosine amino acid की आइडोनेटेड फॉर्म होती है, उसी को हम थायरोक्सिन बोलते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना, क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है। तो एक बार समझ में आ गया, एक लौता हार्मोन है जो स्टोर फॉर्म में होता है, थायरोग्लोबुलिन बोलते हैं स्टोर फॉर्म को, ठीक है। यही थायरोग्लोबुलिन कन्वर्ट होती है थायरोक्सिन, कौन सी thyroxine? T three T four thyroxine. और एक्चुअल में थायरोक्सिन है क्या? ये टायरोसिन अमाइनो एसिड की आइडोनेटेड फॉर्म है, मतलब टायरोसिन का आइडोनेशन हो जाएगा। कैसे होगा समझा रहा हूं अभी बहुत बेहतरीन तरीके से, ठीक है। इसको हम अलग से लेके चलेंगे पूरे एक, एक स्लाइड पर अलग। अब पहले एक पैरेलली बात कर लेते हैं कि इनके बाहर एक सेल और होते हैं, पैराफॉलिकुलर सेल्स, ग्रीन कलर से रिप्रेजेंट किया है, पैरा बाहर। ये भी एक हार्मोन रिलीज करते हैं, थायराइड का पार्ट है, इसको बोलते हैं थायरोकैल्सीटोनिन, टीसीटी, थायरोकैल्सीटोनिन टीसीटी। ये थायराइड से रिलीज होता है। करता क्या है? ये ब्लड कैल्शियम लेवल को कम करने का काम करता है, ठीक है। थायराइड का काम है ब्लड कैल्शियम लेवल को कम करना with the help of parafollicular cell जो रिलीज करते हैं टीसीटी, थायरोकैल्सीटोनिन। कैसे कम करता है? अगर ब्लड में कैल्शियम लेवल बढ़ जाएगा तो उस कैल्शियम को उठा करके बोन के मैट्रिक्स में ऐड करना चालू करेगा, यानी बोन की सरफेस से जोड़ना चालू करेगा। मींस एडजॉर्प्शन। एक होता है एब्जॉर्प्शन, एक होता है एडजॉर्प्शन, एक होता है रिजॉर्प्शन। समझना, देखो एब्जॉर्प्शन का मतलब अंदर जाना, एडजॉर्प्शन का मतलब सरफेस पर जुड़ जाना, और रिजॉर्प्शन का मतलब टूट जाना, ब्रेक डाउन, ठीक है, डिकम्पोज होना, ठीक है, डीकैल्सिफाइड होना, समझाऊंगा उसको भी। तो ये क्या करता है? बोन की सरफेस से कैल्शियम को एडजॉर्ब करता है, ऐड करता है, ठीक है, उसके मैट्रिक्स में, ठीक है। तो ब्लड कैल्शियम लेवल कम होगा, फिर भी अगर एक्सेसिव अमाउंट में है तो उसको किडनी के थ्रू एलिमिनेट भी करता है। एक ही पर्पस है, ब्लड कैल्शियम लेवल को कम करना। तो समझ में आ गया होगा कि एक्चुअल में जो टीसीटी हार्मोन है थायरोकैल्सीटोनिन, वो ब्लड कैल्शियम लेवल को कम करता है, मींस हाइपोकैल्सेमिक हार्मोन है। हाइपो का मतलब कम, यानी कैल्शियम के लेवल को कम करने वाला हार्मोन है, ठीक है। तो क्वेश्चन आता है विच ऑफ द फॉलोइंग, ठीक है, एक्ट एज हाइपोकैल्सेमिक। तो ब्लड कैल्शियम लेवल को कम करने के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है यहां पर? टीसीटी। कैसे करता है भाई? Adsorption of blood calcium in bone matrix, और क्या करता है? Elimination of extra calcium through kidney. तो ये करके कैल्शियम को कम करेगा। तो एक काम तो थायराइड का समझ में आ गया, ये है। दूसरा भाई थायराइड जो मेन हार्मोन रिलीज कर रही है वो थायरोक्सिन है। थायरोक्सिन किस फॉर्म में रिलीज होता है? टी थ्री टी फोर। ये आइडोनेटेड फॉर्म में कैसे है आइडोनेटेड, यही तो समझना है जहां मैक्सिमम बच्चे कंफ्यूज होते हैं। चलो उसको क्लियर करते हैं। देखो फॉलिकल को मैंने ले लिया, पूरा फॉलिकल है, मानो पूरा फॉलिकल है। फॉलिकल के बाहर क्या है? ब्लड वेसल्स, ब्लड वेसल्स। ये क्या है? फॉलिक्यूलर सेल्स, चलो ये दोनों बात क्लियर होनी है, follicular cell, blood vessels clear हो रहे हैं। अब समझना होता क्या है भाई, ब्लड में क्या होती है? आयोडीन। आप जानते हो, आप खाते हो आयोडीन तो ब्लड में आयोडीन होती है। तो आयोडीन क्या करती है? एब्जॉर्ब होकर के फॉलिकुलर सेल्स में आती है। फॉलिकल सेल्स से कहां पहुंचती है? आपके फॉलिकल के अंदर, ठीक है, जो कोलोइडल सबस्टेंस है उसमें आती है आयोडीन। अब ये आयोडीन क्या काम करेगी? ये आयोडीन अब अंदर जो क्या है थायरोग्लोबुलिन, ये तो दिख रही है ना आपको, ये स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये किसका स्ट्रक्चर है? ये थायरोग्लोबुलिन का है। भाई store form of thyroxine, thyroglobulin, आप समझ रहे हो। इस थायरोग्लोबुलिन के अंदर क्या है बेटा? ये मोतियों से मिलके बनी हुई माला है जिसमें डिफरेंट टाइप के अमाइनो एसिड है। पर मैंने फोकस किस पर किया है? टायरोसिन अमाइनो एसिड पर को मैंने दिखाया नहीं, कोशिश की है कि इस माला में टायरोसिन अमाइनो एसिड है। यानी अब इन टायरोसिन अमाइनो एसिड का क्या होगा? आयोडोनेशन, यानी ये आयोडीन क्या काम करेगी? इन टायरोसिन अमाइनो एसिड से आकर के बाइंड करना स्टार्ट कर देगी। तो सबसे पहले क्या होगा? Iodination of tyrosine amino acid. तो जब ये आयोडीन, अब देखो एक टायरोसिन से या तो एक आयोडीन बाइंड हो सकता है या मैक्सिमम दो आयोडीन बाइंड हो सकते हैं, बिल्कुल बेसिक समझना, ठीक है। यानी इस पॉलीपेप्टाइड चेन जिसको थायरोग्लोबुलिन बोल रहे हो उसमें tyrosine amino acid target site है जहां ये आयोडीन या तो टायरोसिन पर दो आयोडीन बाइंड हो जाएंगे या एक आयोडीन बाइंड हो पाएगा। अगर दो आयोडीन बाइंड होते हैं तो उसको बोलते हैं डाई आयोडो टायरोसिन, और अगर एक ही आयोडीन बाइंड होता है तो उसको बोलते हैं मोनो आयोडो टायरोसिन। ये समझना, अगर एक आयोडीन बाइंड होगा तो मोनो आयोडो टायरोसिन, दो आयोडीन बाइंड होंगे तो डाई आयोडो टायरोसिन। तो मोनो और डाई आयोडो टायरोसिन वाले स्ट्रक्चर बन जाते हैं जब इस थायरोग्लोबुलिन का आयोडोनेशन हो जाता है। अब क्या होगा, अब क्या होगा, अब बेटा समझना मेरी बात, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं अब, ठीक है। अब होगा यहां पर डार्क कलर, सबसे डार्क येलो दिखाते हैं, नहीं ठीक है, चलो कोई नहीं, ठीक है। अब क्या होने वाला है यहां पर, अब यहां पर क्या होगा समझना, ये आपस में बॉन्डिंग हो जाएगी, ये आयोडीन आयोडीन की बॉन्डिंग हो गई, ये आयोडीन आयोडीन की बॉन्डिंग हो गई। तो या तो यहां पर स्ट्रक्चर जो आएगा वो ये वाला स्ट्रक्चर आएगा, ठीक है, या स्ट्रक्चर ये वाला बनेगा, इसके अंदर दो ही टाइप के स्ट्रक्चर बनेंगे। यानी या तो बन सकता है ट्राई आयोडो, समझना, ट्राई आयोडो थायरोनिन, या बनेगा टेट्रा आयोडो थायरोनिन। इसको बोलते हैं टी थ्री और इसको बोलते हैं टी फोर। ये दोनों है, दोनों थायरोक्सिन की फॉर्म है, दोनों क्या है, थायरोक्सिन। तो थायरोक्सिन के दो फॉर्म हो सकते हैं, टी थ्री टी फोर। ये इस फॉर्म में अंदर, इस कोलोइडल के अंदर थायरोग्लोबुलिन की फॉर्म में स्टोर रहता है। तो समझ में आया होगा कि एक्चुअल में आयोडीन एब्जॉर्ब होता है, आयोडीन टायरोसिन अमाइनो एसिड का आयोडोनेशन कर देता है, या तो एक बाइंड करेगा तो मोनो आयोडोनेटेड टायरोसिन, दो बाइंड करेंगे डाई आयोडोनेटेड।
अब क्या होगा, अगर दो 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 वाले पेयर कर लेंगे तो टेट्रा बन जाएगा, अगर दो और एक वाले पेयर कर लेंगे तो ट्राई बन जाएगा। इस फॉर्म में पड़े रहते हैं। ये मोतियों की माला पड़ी हुई है, इसमें ट्राई भी है, टेट्रा भी है, मोनोआयोडोनेटेड टायरोसिन भी है और डाई आयोडोनेटेड टायरोसिन भी है। ये माला पड़ी हुई है। जब बॉडी में रिक्वायरमेंट होती है किसकी, आप बोलोगे ठीक है थायरोक्सिन की, तब भाई पिट्यूटरी से निकलता है, हाइपोथैलेमस से निकलेगा, समझ गए, फिर पिट्यूटरी, तो पिट्यूटरी निकलेगी, रिलीज करेगी क्या, टी एस एच। ये टी एस एच ब्लड के थ्रू आएगा, रिसेप्टर से बाइंड करेगा और रिसेप्टर से बाइंड करते ही सिग्नल जाएगा कहां पर, अंदर। सिग्नल अंदर जाएगा तो अंदर अब क्या होगा, इनका एंड, एंडोसाइटोसिस होगी। इन ये मैंने बड़ा दिखाया ना, ये बहुत प्रोटीन्स होंगे, ये वापस सेल के अंदर आएंगे। सेल के अंदर आएंगे तो अंदर आप जानते हो क्या होते हैं, अंदर भाई वो एंडोसाइटोसिस होने से पैकेट्स होते हैं जिनमें डाइजेस्टिव एंजाइम होते हैं। डाइजेस्टिव एंजाइम इस माला को तोड़ देंगे। इस माला के अंदर क्या क्या देखने को मिलने वाला है, टी थ्री मिलने वाला है, टी फोर निकलने मिलने वाला है, इसके अंदर डाई आयोडोनेटेड टायरोसिन मिलने वाला है, मोनो आयोडोनेटेड टायरोसिन मिलने वाला है, उसके अलावा अदर अमाइनो एसिड भी मिलने वाले हैं। सब टूट जाएंगे इन वेसाइकल्स के अंदर। पर अब जब वेसाइकल्स एक्सोसाइटोसिस से बाहर निकलेंगे तो इनसे सिर्फ दो ही चीजें बाहर निकल सकती हैं, यानी ये मेम्ब्रेन सिर्फ दो ही चीजों के लिए परमेबल होगी। किस किस के लिए, एक तो टी थ्री के लिए प्लस एक टी फोर के लिए, यानी टी थ्री और टी फोर कहां पर आ जाएंगे, ब्लड के अंदर। जब भी जरूरत होगी तो पिट्यूटरी से टीएसएच निकलेगा, रिसेप्टर से बाइंड करेगा, सिग्नल अंदर जाएगा और इनकी एंडोसाइटोसिस होगी, अंदर डाइजेस्ट हो जाएंगे, डाइजेस्ट होकर टी थ्री टी फोर तो टूट करके ब्लड में आ जाएंगे, बाद बाकी के अंदर रह जाएंगे, ठीक है। जिसमें 20% के आसपास तो टी थ्री होता है और लगभग 80% के आसपास बोल सकते हो टी फोर होता है, ठीक है। तो टी थ्री तो ठीक है, अब टी फोर क्या करेगा, ये टी फोर एंटर करेगा, ये टी फोर एंटर करेगा लिवर में, और लिवर में क्या होने वाला है, लिवर में जब जाएगा तो लिवर में टी फोर से एक आयोडीन बाहर आ जाएगा और बन जाएगा अगेन टी थ्री। यही तो हमें चाहिए था। T three is the most active form of thyroxine, ठीक है, most active form of thyroxine. भाई हमारे ब्लड में टी थ्री टी फोर दोनों ही मिलते हैं, पर टी थ्री सबसे एक्टिव फॉर्म होती है पर बनती बहुत कम है। टी फोर टी थ्री में कहां कन्वर्ट होता है, लिवर के अंदर हो जाता है, ठीक है, एक आयोडीन को रिलीज करके। तो most active form of thyroxine T three होती है। कितने सब एक एक, एक कंसेप्ट क्लियर हो रहा होगा, बहुत सिंपल है, ठीक है, बहुत सिंपल है, कंसेप्ट एकदम सेट हुआ होगा, मुझे लगता नहीं कोई डाउट है यहां पर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
चलो एक बात तो क्लियर हो गई कि थायरोक्सिन क्या होता है, यानी थायराइड दो ही हार्मोन रिलीज कर रही है, एक तो टीसीटी, ठीक है, थायरोकैल्सिटोनिन, और दूसरा थायरोक्सिन, ठीक है। तो टीसीटी का फंक्शन तो मैंने बता दिया आपको, ठीक है, यानी क्या है, हाइपोकैल्सेमिक हार्मोन है, ब्लड में कैल्शियम लेवल को कम करता है, ठीक है, कैसे करता है समझ में आ गया। अब बात करते हैं थायरोक्सिन की, ठीक है। थायरोक्सिन का काम क्या है, पहले फंक्शन समझ लो, थायरोक्सिन करता क्या है, फिर मैं आगे बढ़ता हूं। थायरोक्सिन का फंक्शन क्या है आप सुनो, थायरोक्सिन का मेन फंक्शन क्या है, थायरोक्सिन ये बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है, डायरेक्टली क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये करता क्या है, पहला काम regulation, regulation of basal metabolic rate, ठीक है, पहला फंक्शन। दूसरा क्या काम करता है, ये सपोर्ट करता है किसको, किसको आप बोलोगे भाई रेड ब्लड सेल फॉर्मेशन को, आरबीसी फॉर्मेशन को सपोर्ट करता है, यानी कह सकते हो एरेथ्रोपोइसिस को इंड्यूस करता है। और क्या करता है, ये कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट के मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करता है, तभी तो बीएमआर को कंट्रोल कर रहा है। और क्या करता है ये, ये मेंटेन करता है वाटर इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस, समझना मेरी बात, ठीक है। इसके अलावा और क्या काम कर रहा है ये, इसके अलावा, ठीक है, ये सीक्रेट करता है प्रोटीन हार्मोन, ये तो बता दिया मैंने, मेन हार्मोन प्रोटीन हार्मोन क्या बताया मैंने, कौन सा प्रोटीन हार्मोन रिलीज करता है, टीसीटी, थायरोकैल्सीटोनिन। तो ये सारे function very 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 important function of thyroxine. तो थायरोक्सिन के फंक्शन समझ में आ गए होंगे भाई। एक काम क्या है, बी बीएमआर को कंट्रोल कर रहा है, ठीक है, आरबीसी फॉर्मेशन को इंड्यूस कर रहा है, फैट प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म कंट्रोल कर रहा है, साथ में इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है, वाटर इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है, इस पर क्वेश्चन बनने की प्रोबेबिलिटी रहती है। एक आरबीसी फॉर्मेशन, दो फंक्शन तो सबको पता ही होते हैं कि मेन फंक्शन क्या है, बेसल मेटाबॉलिक रेट को कंट्रोल करना, फैट प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करना, पर आरबीसी फॉर्मेशन और साथ साथ में वाटर इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस के लिए भी रिस्पॉन्सिबल ये होता है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन है, ठीक है। अब डिसऑर्डर की बात कर लेते हैं इसके, भाई डिसऑर्डर क्या है, मैंने बताया था जैसे पिट्यूटरी केस में बताया था हाइपोसिक्रेशन होगा, डॉर्फिज्म हो जाएगी, हाइपर हो जाएगा तो गाइगेंटिज्म या एक्रोमेगेली हो जाएगी। ऐसे ही यहां भी आपको ध्यान रखना है हाइपो में क्या होगा और हाइपर में क्या होगा। अगर थायरोक्सिन का लेवल कम हो जाता है किसी के अंदर तो आप समझते हो थायरोक्सिन का लेवल कम होने से, ब्लड में कम होने से, तो पिट्यूटरी, तो आपकी जो थायराइड ग्लैंड अपना, अपना साइज बढ़ाती है। क्यों? क्योंकि उसको ज्यादा आयोडीन चाहिए, आयोडीन कम है तो साइज बढ़ने से गोइटर हो जाता है, उसको सिंपल गोइटर बोलते हैं, ठीक है, due to deficiency of iodine, ठीक है, due to deficiency of iodine, ठीक है, हाइपोथायरॉयडिज्म होता है जिसकी वजह से गोइटर हो जाता है, पहली बात, घेंघा भी बोलते हैं गोइटर को, ठीक है। दूसरा, अगर कोई फीमेल प्रेगनेंसी का केस है, प्रेग्नेंट है और समझना, और उसकी बॉडी में किसकी, थायरोक्सिन की डेफिशिएंसी हो जाती है, तो उसका असर सीधा उस बेबी पर पड़ेगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि बेबी में भी हाइपोथायरॉयडिज्म की वजह से क्रिटिनिज्म हो जाएगा, जिसकी वजह से वो मेंटली, फिजिकली, सेक्सुअली तीनों तरीके से रिटार्डेड हो जाता है, पहली बात। इसके अलावा उसका आईक्यू लेवल बहुत कम हो जाता है। इसके अलावा यहां तो समझ में आ गया, ये तो आपको ध्यान रखेगा, मेंटली, फिजिकली, ठीक है, और सेक्सुअली रिटार्डेड हो जाएगा, ये एनसीईआरटी में दे रखा है। दो आपको फंक्शन ध्यान रखने, एबनॉर्मल स्किन हो जाती है और डीफ म्यूटिज्म हो जाता है। डीफ म्यूटिज्म का मतलब होता है गूंगा और बहरा, मींस हियरिंग कैपेसिटी और स्पीकिंग कैपेसिटी दोनों ही उसकी खत्म हो जाती हैं, इसको डीफ म्यूटिज्म बोलते हैं। तो समझ में आया होगा कि अगर आयोडीन, अगर थायरोक्सिन का हाइपोसिक्रेशन, ठीक है, होता है तो दो कारण है, एक तो आयोडीन डेफिशिएंसी से हो रहा है, थायरोक्सिन का डेफिशिएंसी, हाइपोसिक्रेशन, तो ध्यान रखना है सिंपल गोइटर। हाँ, अगर ड्यूरिंग प्रेगनेंसी मदर को हो रहा है तो फीटस में एबनॉर्मलिटी हो जाएगी, क्रिटिनिज्म, ठीक है, जो मेंटली, फिजिकली, सेक्सुअली रिटार्डेड हो जाएगा, लो आईक्यू हो जाएगा, डीफ म्यूटिज्म हो जाएगा, एबनॉर्मल स्किन हो जाएगी, ठीक है। हाँ, पर अगर एक केस और है, कोई फीमेल है, ठीक है, एडल्ट का केस में बात कर रहा हूं, फीमेल के केस में बात कर रहा हूं, उसमें अगर गड़बड़ी होती है तो उसकी मेंस्ट्रुअल साइकिल पर भी इसका असर पड़ता है। उसकी मेंस्ट्रुअल साइकिल क्या हो जाती है, इरेगुलर। तीनों पर क्वेश्चन आता है, ठीक है। हाइपोथायराइडिज्म की वजह से एक तो सिंपल गोइटर, एक क्रिटिनिज्म प्रेगनेंसी के केस के अंदर, और एडल्ट वुमेन के अंदर मेंस्ट्रुअल साइकिल का डिस्टर्ब हो जाना, इरेगुलर हो जाना, बस ये हो गया हाइपोथायरॉयडिज्म। और हाइपर की अगर बात करता हूं, ठीक है, हाइपर में एक बात ध्यान रखनी है, exophthalmic goitre, it is also called Graves disease. और हाइपर कैसे हो सकता है, देखो हाइपर का भी कारण है, अगर थायराइड में कैंसर हो गया, ठीक है, कोई नोड्यूल का फॉर्मेशन हो गया, कह सकते हो, समझ रहे हैं मेरे, या थायराइड ग्लैंड का साइज किसी भी तरीके से बढ़ सकता है, अगर बढ़ेगा तो सेल का नंबर बढ़ेगा, नंबर बढ़ेगा तो नो डाउट हार्मोन का लेवल भी बढ़ेगा, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन के अंदर इसको बोलते हैं हम क्या, एक्सोप्थैल्मिक गॉइटर। अब इसमें क्या होगा हाइपर में, भाई किसी के अंदर अगर हाइपरथायरॉयडिज्म हो जाएगा, थायरोक्सिन का लेवल बढ़ेगा, बॉडी के अंदर उसका बीएमआर बढ़ जाएगा, ऐसे लोगों की बॉडी गर्म रहती है, ठीक है, मतलब मैक्सिमम एनर्जी हीट की फॉर्म में लॉस हो जाती है, बहुत दुबले पतले हो जाते हैं, उनको खाना लगता नहीं है, खूब खाते हैं पर लगता ही नहीं है, बॉडी गर्म रहती है, maximum energy convert into heat, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। इसके अलावा और क्या काम होता है उनके अंदर, ठीक है, अगर ये केस बढ़ता रहा, कंट्रोल नहीं किया गया, तो आइस के पीछे म्यूकस का डिपोजिशन हो जाता है और आइस बाहर आ जाती हैं, लगता है बाहर आ रही हैं, एक्सो, एक्सो माने बाहर, ऑप्था मतलब आइस, गोइटर यानी आइस के पीछे गोइटर बन जाने से आइस बाहर आ जाती है, इसको बोलते हैं एक्सोप्थैल्मिक गोइटर, ठीक है। It is also called Graves disease, question आता है एक्सोप्थैल्मिक गोइटर और ग्रेव डिसीज पर क्वेश्चन आता है, ठीक है। चलो एक बात भी क्लियर हो गई, तो हाइपरथायराइडिज्म क्लियर हो गया, हाइपो क्लियर हो गया, ठीक है। हाइपर के अंदर अगर बात करते हैं तो मैं सब समझा ही दिया है हाइपर तो मैंने आपको।
ठीक है। एक्सोप्थैल्मिक गॉइटर समझ में आ गया? एक्सोप्थैल्मिक गॉइटर आपको एकदम क्लियर है, कोई डाउट नहीं होगा एक्सोप्थैल्मिक गॉइटर में। It is also called Graves disease, eyeball बाहर आ जाती है, इंक्रीज भाई बेसल मेटाबॉलिक रेट बढ़ जाता है, बॉडी का वेट लॉस होना स्टार्ट हो जाता है, भाई हाइपरथायराइडिज्म होगा तो लॉस तो होगा ही। और थायरोक्सिन का फंक्शन एकदम क्लियर है, यानी एकदम ब्रेन में सेट है, ठीक है। थायरोक्सिन का काम होता है बेसल मेटाबॉलिक रेट को कंट्रोल करना, पहली बात। इसके अलावा जो थायरोक्सिन है आरबीसी एरेथ्रोपोइसिस को भी इंड्यूस करता है, वाटर इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है, फैट प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल भी करता है, ठीक है। इसका लेवल कम हो जाएगा हाइपोथायराइडिज्म, बढ़ जाएगा हाइपरथायराइडिज्म। हाइपोथायराइडिज्म में थ्री डिसऑर्डर ध्यान रखने हैं, गोइटर, ठीक है, प्रेगनेंसी के केस के अंदर क्रेटिनिज्म ऑफ, और कोई एडल्ट वुमेन है केस में इरेगुलर मेंस्ट्रुअल साइकिल। हाइपर के केस में ध्यान रखना है भाई, हाइपर होगा तो बॉडी टेम्परेचर बढ़ेगा, ठीक है, बीएमआर बढ़ेगा, साथ साथ में एक्सोप्थैल्मिक गॉइटर हो जाएगा, ठीक है, और इसी को बोलते हैं ग्रेव्स डिसीज, ठीक है, एकदम क्लियर, कोई डाउट नहीं। चलो पैरेलली हम बात करते हैं पैराथायराइड, ठीक है, बताया था थायराइड के अंदर ही तो पैराथायराइड ग्लैंड होती है, थायराइड के अंदर ही होती है पैराथायराइड ग्लैंड, क्लियर है बिल्कुल। अगर हम पैराथायराइड की बात करते हैं तो क्या रिलीज करती है? पैराथॉर्मोन रिलीज करती है। अब देखो दो मिनट में खत्म करता हूं पैराथायराइड, कुछ ज्यादा दिक्कत ही नहीं है। अगर हम पैराथायराइड की बात करते हैं तो ध्यान रखना कितनी भी कितनी होती है पैराथायराइड, आप बोलोगे टू पेयर, मतलब फोर, टू पेयर्स, वही फोर होते हैं, टू पेयर होते हैं, ध्यान रखना है आपको, ठीक है। One pair present in each lobe of thyroid, diagram में दिखा चुका हूं। ये क्या रिलीज करती है? ये रिलीज करती है पैराथॉर्मोन, पीटीएच। पीटीएच पर कब रिलीज करती है? जब आपकी बॉडी में हाइपोकैल्सीमिक कंडीशन आएगी, हाइपो मैंने कैल्शियम का लेवल कम हो जाएगा, समझना, ध्यान रखना है। टीसीटी कब निकलता है? जब कैल्शियम का लेवल बढ़ता है तो कैल्शियम को कम करता है। पीटीएच कब निकलता है? जब बॉडी के अंदर कैल्शियम लेवल कम हो जाता है तो उसको बढ़ाने के लिए, तभी तो उसको बोलते हैं हाइपर कैल्शियमिक, और टीसीटी को बोलते हैं हाइपोकैल्सेमिक हार्मोन। तो ये हार्मोन क्या है? हाइपर कैल्शियमिक हार्मोन है। पीटीएच कब निकलता है? कंडीशन पूछी जाएगी, जब हाइपोकैल्सेमिक कंडीशन होगी तब हाइपरकैल्सेमिक के लिए ये रिलीज होगा, ब्लड कैल्शियम लेवल बढ़ाएगा, पर साथ साथ में ब्लड फास्फोरस लेवल घटाता भी है किडनी से एलिमिनेट करके। पर कैल्शियम बढ़ाता कैसे है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इस पे तो NEET में भी क्वेश्चन आया है। तो दो तरीके हैं कैल्शियम बढ़ाने के। पहला, ये हमारे बोन के कैल्शियम के ब्रेकडाउन को बढ़ा देता है, क्या करके? बोन को खाने वाली सेल को एक्टिवेट करके, यानी ऑस्टियोक्लास्ट को एक्टिवेट करके। दूसरा, आप जो गट से फूड इंटेक कर रहे हो उसके कैल्शियम को भी इंटेस्टाइन से एब्जॉर्ब कराता है, क्या करके? अब देखो पूरा मैकेनिज्म समझाते हैं आपको। तो इंक्रीज ब्लड कैल्शियम लेवल कैसे इंक्रीज करता है? नंबर वन, ठीक है, नंबर वन आप याद रखना है आपको, पहले तो हम ले लेते हैं इसके अंदर, ठीक है, ठीक है, ये स्टिमुलेट करता है ऑस्टियोक्लास्ट जो मैक्रोफेज होते हैं, ठीक है, मैक्रोफेज बोन ईटिंग सेल है मैक्रोफेज, इनको स्टिमुलेट करता है, ठीक है। जब मैक्रोफेज को स्टिमुलेट करेगा तो मैक्रोफेज क्या काम करेंगे, मैक्रोफेज बोन को तोड़ना चालू कर देंगे, इसको रिजॉर्प्शन बोलते हैं, ठीक है, रिजॉर्प्शन ऑफ बोन। रिजॉर्प्शन का मतलब होता है ब्रेक डाउन ऑफ बोन। तो ब्रेक डाउन का, बोन को ब्रेक डाउन करेगा और बोन को ब्रेक करके क्या कर देगा, इंक्रीज ब्लड कैल्शियम लेवल। तो एक तरीका क्या है, क्या ये हार्मोन क्या काम करेगा, ऑस्टियोक्लास्ट को स्टिमुलेट करेगा, जो रिजॉर्प्शन ऑफ बोन के लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे, ब्लड कैल्शियम लेवल बढ़ जाएगा बोन के टूटने से, ठीक है। दूसरा क्या काम करेगा, ठीक है, दूसरा काम समझो, इस ये नंबर टू स्टिमुलेट करेगा। आपकी किडनी में एक सेल होते हैं, stimulate JG cell, J G cell, kidney में समझाया था इसको मैंने, जेजी सेल, ठीक है, ऑफ किडनी, ऑफ, और जेजी सेल क्या काम करेंगे, जेजी सेल क्या रिलीज करेंगे, ये रिलीज करेंगे, इनको स्टिमुलेट करेगा, तब जेजी सेल क्या रिलीज करेंगे, जेजी सेल रिलीज करेंगे, रिलीज एक हार्मोन बताया था मैंने again, calcitriol, calcitriol, it is a like a vitamin D, vitamin D की तरह काम करता है, ठीक है। तो क्योंकि कैल्सीट्रायोल क्या काम करता है, ये भी ब्लड कैल्शियम लेवल बढ़ाएगा, क्या करके, increase blood calcium by increase absorption of calcium from gut. आपकी गट से, इंटेस्टाइन से, फूड से कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन को इंक्रीज कर देगा, ठीक है। तो मेनली ये तो भाई सिग्नल का काम कर रहे हैं। ऑस्टियोक्लास्ट के पास एक लेटर भेजेंगे कि भाई जाओ बोन पर टूट पड़ो, कैल्शियम लेवल बढ़ाओ, एक लेटर कहां भेजेंगे सिग्नल, जेजी सेल के पास कि भाई कैल्सीट्रायोल रिलीज करो और गट से भी कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन को इंक्रीज करो, ब्लड कैल्शियम लेवल बढ़ाना है, तो ये भी ब्लड कैल्शियम लेवल बढ़ाएगा। यानी अगर मैं आपसे पूछूं कि थायराइड में दो टाइप के सेल हो गए, एक तो थायराइड के पैराफॉलिकुलर सेल्स जो ब्लड कैल्शियम लेवल को कम करते हैं टीसीटी, और पैराथायराइड के, ठीक है, जो, जो मेनली, अ, हार्मोन है, ठीक है, पैरा, पैराथायरॉइड पीटीएच, वो कैल्शियम को बढ़ाएगा। तो दोनों एक दूसरे के एंटागोनिस्टिक हो गए, यानी एक दोनों मिलकर के कैल्शियम के लेवल को रेगुलेट करते हैं। अगर मैं दिखाना चाहूं तो ऐसे दिखा सकता हूं, बहुत बड़ी बेहतरीन तरीके से समझो, ठीक है। तो पैराफॉलिकुलर सेल, ठीक है। और इधर हम बात करते हैं किसका, पैरा, पैराथायराइड ग्लैंड। ये कभी कंफ्यूज मत कर, कर जाना, पैराफॉलिकुलर सेल्स किसके हैं, थायराइड। ये अलग ग्लैंड हो गई, वो अलग ग्लैंड हो गई, ठीक है। बच्चे कंफ्यूज रहते हैं इसके अंदर, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ये तो रिलीज करेगा क्या, टी सी टी, और ये रिलीज करेगा पी टी एच, ठीक है। टी सी टी क्या है भाई, टी सी टी आप जानते हो हाइपो कैल्शियमिक है, ये क्या है, हाइपर कैल्शियमिक है, हाइपर कैल्शियमिक, ठीक है। अगर इसका लेवल बढ़ जाएगा, ठीक है, तो कैल्शियम का लेवल कम हो जाएगा, ऑटोमेटिकली सिग्नल कहां जाएगा, इसके पास, ये इसको रिलीज करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। अगर मान लो उसका लेवल बढ़ गया तो ब्लड में कैल्शियम लेवल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, कम करने के लिए सिग्नल कहां जाएगा, सीधा इसके पास, तो अचानक ब्लड कैल्शियम लेवल कम होना स्टार्ट हो जाएगा। दोनों मिलकर के क्या काम कर रहे हैं, दोनों मिलकर के ही रेगुलेट करते हैं ब्लड कैल्शियम लेवल, दोनों मिलकर के ब्लड कैल्शियम लेवल को मेंटेन करने का काम है, ठीक है। अगर ये बढ़ा सिग्नल वहां पर, वो बढ़ा सिग्नल यहां पर, दोनों मिलकर के ब्लड कैल्शियम लेवल को क्या करेंगे, रेगुलेट करेंगे। तो ये हमारी थायराइड भी क्लियर हो गई और पैराथायरॉइड भी क्लियर हो गई। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, ठीक है। Following is the diagrammatically view of the position of the gland marked as A, ठीक है। Choose the option which is correct identification of A. अब ये देखो ए क्या है भाई, ए समझ में आ गया होगा ये क्या है भाई, ए समझ में आ रहा है आपको, ए क्या है, पैराथायराइड ग्लैंड, इससे रिलेटेड आइडेंटिफिकेशन करो। पैराफॉलिकुलर सेल ऑफ थायराइड, ना बेटा ये तो नहीं है parafollicular cell. Parathyroid gland secrete PTH which increase blood calcium level, yes absolutely right. Thyroid gland secrete thyroxine which is, ठीक है, कैलो नहीं भाई थायरोक्सिन तो है ही नहीं। Parathyroid gland secrete PTH which regulate metamorphosis of frog, भैया ये भी गलत हो गया, ठीक है। ओनली एक ही सही है, parathyroid gland which secrete PTH which increase blood calcium level. तो आप समझ पा रहे होगे कि किस तरीके से ये रेगुलेट कर रहा है, ठीक है। अब आगे चलते हैं। हाँ बेटा, तो हम बात करते हैं थाइमस ग्लैंड की। बहुत इंपॉर्टेंट ग्लैंड है, ठीक है, छोटी सी है पर काम की है और बहुत सारी इंफॉर्मेशन इसके अंदर, ठीक है, आपको पता भी होनी चाहिए, ऑलरेडी पता भी होती है बच्चों को, ठीक है, क्योंकि थाइमस ग्लैंड एक ऐसी ग्लैंड है जो एज के साथ साथ इसका साइज रिड्यूस होता है, ठीक है। तो एज के साथ साइज रिड्यूस होता है और हमारी कहीं ना कहीं इम्यूनिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, ठीक है। इसलिए एज के साथ साथ ओल्ड एज पर जब साइज का बिल्कुल रिड्यूस हो जाता है तो हमारा इम्यून सिस्टम भी रिड्यूस हो जाता है, ठीक है। अगर हम थाइमस की बात करते हैं तो सबसे पहला सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है इसकी पोजीशन। भाई होती कहाँ है? भाई हमारे लंग्स के ठीक मिड में होती है, लंग्स के ठीक मिड में होती है, बिहाइंड द स्टर्नम। भाई आगे स्टर्नम है, स्टर्नम के पीछे होती है, बट एओर्टा के, एओर्टा के आगे फ्रंट पर होती है, यानी कह सकते हो कि एक तरीके से वेंट्रल साइड ऑफ एओर्टा, ठीक है, एओर्टा के वेंट्रल साइड पर होगी। तो अगर हम बात करते हैं थाइमस की पोजीशन काफी इंपॉर्टेंट है भाई, लोब्यूलर स्ट्रक्चर है, लंग्स के बीच में होती है, between lungs, behind the sternum and ventral side. कुछ आता है क्वेश्चन, कहां होगी, वेंट्रल या dorsal? Ventral side of aorta, ठीक है भाई। ये स्टर्नम है, पीछे एओर्टा है, ठीक है, दोनों के बीच में ये प्रेजेंट है, दोनों लंग्स के बीच में ये प्रेजेंट है और स्टर्नम और एओर्टा के बीच में। तो एओर्टा का आगे वाला पार्ट क्या हो गया, वेंट्रल, इसका क्या हो गया, डोर्सल। ऐसे भी पूछ सकता है, पर क्वेश्चन एनसीईआरटी की लाइन ही आएगा। स्टर्नम के behind ventral side of aorta, ठीक है। कुछ पुरानी एनसीईआरटी में डोर्सल साइड भी लिखा हुआ है पुरानी एनसीईआरटी में, बट आपके पास अपडेटेड ही होगी सारे के पास, ठीक है। तो ventral side of aorta behind the sternum between lungs, lobular structure है जो एज के साथ रिड्यूस होती है, बहुत इंपॉर्टेंट। ये दो तीन लाइन आपको समझ में आ गई होंगी। इस पर क्वेश्चन बनता है इसकी पोजीशन पर, तो पोजीशन पर क्वेश्चन बनता है, ये ध्यान रखना है आपको, इसकी पोजीशन मत भूल जाना, थाइमस की पोजीशन। थाइमस की पोजीशन की बात करते हैं तो उसमें क्वेश्चन आता है, पोजीशन नहीं भूलनी है, ठीक है भाई। करती क्या है ये थाइमस? ये थाइमोसिन नाम के हार्मोन को, ठीक है, रिलीज करती है, जो हमारे immune system specially T lymphocyte की डिफरेंशिएशन और बी लिम्फोसाइट को स्टिमुलेट करती है for formation of antibody. Indirectly दोनों टाइप के इम्यून सिस्टम के लिए रिस्पॉन्सिबल है। इसको हम कंक्लूड कर देते हैं। अगर हम थाइमस की बात करते हैं, कौन सा हार्मोन रिलीज कर रही है थाइमस? अभी बताया हमने आपको, थाइमोसिन, थाइमोसिन हार्मोन।
यानी थाइमस रिलीज करते हैं थाइमोसिन हार्मोन। और अगर हम थाइमोसिन की बात करते हैं तो थाइमोसिन का इफेक्ट दोनों ही टाइप की इम्यूनिटी पर है, यानी ये सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है और ये ह्यूमोरल इम्यूनिटी के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है। बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है, तो ध्यान रखना है यहां हार्मोन जो है वो थाइमोसिन है, तो ये सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी। और सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी की बात करते हैं तो क्या बोलते हैं इसको शॉर्ट में, सी एम आई, ठीक है। और सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी एक्चुअल में टी लिम्फोसाइट से बनती है, so it is called T lymphocyte mediated immunity, ठीक है। सेकंड इम्यूनिटी कौन सी है, ह्यूमोरल इम्यूनिटी। और ह्यूमोरल इम्यूनिटी की अगर बात करते हैं तो बी लिम्फोसाइट से मिलकर बनी है, तो it is called B lymphocyte mediated immunity, यानी कह सकते हो B M I, B lymphocyte mediated immunity, ठीक है। तो अब बात आती है ये थाइमोसिन हार्मोन दोनों के ही लिए रिस्पॉन्सिबल है, करता क्या है, सेल मीडिएटेड में क्या काम करता है थाइमोसिन। तो थाइमोसिन का ध्यान रखना रोल यहां पर सेल मीडिएटेड में क्या रोल है, समझो मेरी बात। इसका मेन रोल है यहां पर फॉर्मेशन एंड फॉर्मेशन टर्म तो नहीं लगाएंगे, मैचुरेशन, क्योंकि फॉर्मेशन तो लेट बोन मेरो में होगा। Maturation and differentiation of T lymphocyte. तो एक्चुअल में ये हार्मोन और कौन-कौन से टी लिम्फोसाइट्स होते हैं जिनका मैचुरेशन और डिफरेंशिएशन करता है ये हार्मोन, ठीक है। देखो एक बात क्लियर है, थाइमस पोजीशन ध्यान रखना, between lungs, behind sternum but in front of, यानी वेंट्रल साइड ऑफ एओर्टा, ठीक है। पोजीशन क्लियर है। एज के साथ साइज रिड्यूस होगा, ओल्ड पर्सन के अंदर बिल्कुल रिड्यूस साइज होगा, इसलिए, इसलिए उसका इम्यून सिस्टम वीक होता है।
थाइमोसिन हार्मोन रिलीज करती है। Thymosin hormone cell mediated immunity पे भी काम करता है और ह्यूमोरल इम्यूनिटी पे भी काम करता है। भाई cell mediated immunity T lymphocyte पर बेस्ड होती है या बी लिम्फोसाइट पर बेस्ड होती है? ये एक्चुअल में करता क्या है भाई? दोनों लिम्फोसाइट का फॉर्मेशन तो रेड बोन मैरो में होता है, हम बता ही चुके हैं आपको, ठीक है। बट टी लिम्फोसाइट का मैच्योरेशन और डिफरेंशिएशन थाइमस में होता है with the help of thymosin. But इसके अलावा ये बी लिम्फोसाइट को भी स्टिमुलेट करती है फॉर फॉर्मेशन ऑफ एंटीबॉडी, समझना मेरी बात। तो यहां पर ये मैच्योरेशन डिफरेंशिएशन, डिफरेंशिएशन का मतलब है different types of T lymphocyte, जैसे टी हेल्पर सेल, जैसे टी किलर सेल्स, जैसे टी सप्रेसर सेल्स, इन सब का डिफरेंशिएशन थाइमस में होता है। जैसे T memory cell, memory cells, इन सब का डिफरेंशिएशन कहां होगा? थाइमस में होगा with the help of thymosin. अगर थाइमोसिन नहीं निकलेगा तो डिफरेंशिएशन नहीं होगा, आपका इम्यून सिस्टम वीक हो जाएगा, ठीक है। और यहां पर क्या करने वाला है ये, ठीक है, अगर हम यहां बात करते हैं भाई ह्यूमरल में बात कर, ह्यूमरल समझते हो? ह्यूमरल का मतलब होता है बॉडी फ्लूइड, यानी ऐसी इम्यूनिटी जो बॉडी फ्लूइड पर बेस्ड है उसको ह्यूमरल इम्यूनिटी बोलते हैं, ठीक है। तो भाई क्या काम कर रहा है? स्टिमुलेशन, स्टिमुलेट, या थाइमोसिन की बात कर रहे हैं, थाइमोसिन स्टिमुलेट करता है, अच्छा यहां नहीं, यहां लिखते हैं, थाइमोसिन स्टिमुलेट करता है बी लिम्फोसाइट को किसमें कन्वर्ट होने के लिए? Plasma cell and memory cells. और प्लाज्मा सेल आप जानते हो क्या करते हैं? प्रोडक्शन ऑफ एंटीबॉडी जो आपके बॉडी फ्लूइड में होते हैं, इसीलिए इसको बोलते हैं बॉडी फ्लूइड बेस्ड इम्यूनिटी। यानी एक तरीके से थाइमोसिन दोनों ही काम कर रहा है, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी, जो सेल मीडिएटेड का मतलब हो गया टी लिम्फोसाइट मीडिएटेड इम्यूनिटी, तो उसको स्टिमुलेट कर रहा है, मैच्योरेशन और डिफरेंशिएशन जो भी थाइमस में ही होता है, पर बी लिम्फोसाइट को भी स्टिमुलेट करता है, क्या, किसके लिए? आप बोलोगे conversion of plasma cell and memory cell, यानी फॉर्मेशन ऑफ एंटीबॉडी, और एंटीबॉडी फॉर्मेशन प्लाज्मा सेल करते हैं, यानी एक्टिवेटेड बी लिम्फोसाइट करते हैं, ठीक है। तो ये समझ में आ गया, ये एक्चुअल में मेन है, इतना ही है थाइमस के अंदर, पोजीशन, एज के साथ साइज रिड्यूस होता है, इसलिए ओल्ड पर्सन की इम्यूनिटी कंपेरेटिव वीक होती है। दो टू पॉइंट भी दोनों टाइप की इम्यूनिटी को स्टिमुलेट करता है, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी को भी और ह्यूमरल इम्यूनिटी को भी। क्या करता है आपके सामने है, ठीक है, एकदम क्लियर, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। फाइनली पेनक्रियास की बात करते हैं। पेनक्रियास का वैसे तो एंडोक्राइन वाला पार्ट हम डाइजेस्टिव सिस्टम में आपको करा चुके हैं बहुत बेहतरीन तरीके से, पर एक बार रिवीजन और कर देते हैं, ठीक है, शायद कोई पॉइंट आपको लगाओ, एक दो पॉइंट जो हार्मोन वाला है वो हम यहाँ ऐड कर देते हैं। तो अगर आप ध्यान से देखोगे एंडोक्राइन पार्ट ऑफ पेनक्रियास, तो पेनक्रियास का जो एंडोक्राइन पार्ट है, समझना मेरी बात पहले समझ लो, पेनक्रियास इज अ कंपोज्ड ऑफ, भाई क्या है, कंपोज्ड ग्लैंड है, मतलब मिक्स्ड ग्लैंड है, मिक्स्ड ग्लैंड है, यानी एक्सोक्राइन भी है इसके अंदर, एंडोक्राइन भी है इसके अंदर, ठीक है, which act as both exocrine and endocrine gland, ठीक है, दोनों की ही तरह वर्क करेगी। पेनक्रियास, अभी इसमें आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस का मेन जो एंडोक्राइन पार्ट है वो क्या है, आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस। कितने आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस होते हैं पेनक्रियास में? Approximately 1 to 2 million islets of Langerhans present in pancreas, 1 to 2 million about, ठीक है, इतने आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस होते हैं जो इसका एंडोक्राइन पार्ट बनाते हैं, और एंडोक्राइन पार्ट बहुत कम, ओनली 1 टू 2%, मैं लिखा भी चुका हूं, टोटल पेनक्रियाटिक सीक्रेशन का ओनली 1 टू 2% ये होता है, रिमेनिंग 99% तक एक्सोक्राइन पार्ट होता है pancreatic tissue. The two main type of cell in islets of Langerhans are called, भाई हम टू नहीं हम थ्री बताएंगे, तीनों ही बताएंगे हम आपको बहुत बेहतरीन तरीके से, जिस समझ में आपको आए। तो यहाँ थ्री, थ्री टाइप के सेल्स हो सकते हैं बेटा पेनक्रियास के अंदर। जैसे समझो, देखो जो सबसे अंदर की साइड दिख रहे हैं आपको, पहले ये ले लेते हैं बाहर वाले, सबसे बाहर दिख रहे हैं, हम्म, जो सबसे ग्रीन कलर के आपको बाहर दिख रहे हैं इनको अलग लेते हैं, जो अंदर येलो कलर के दिख रहे हैं आपको, मैं येलो से ही रिप्रेजेंट कर रहा हूं इनको, इनको अलग ले लेते हैं। और थर्ड सेल सेम उसी कलर से रिप्रेजेंट करते हैं जो उनके ठीक मिड में है, ठीक है, इनको हम अलग लेते हैं। चलो इनको अलग समझा देंगे, ठीक है। अब लेके चलते हैं कि करके सबसे पहले हम बात करते हैं सबसे आउटसाइड लगे हुए हैं, ये अल्फा सेल्स हैं, ठीक है, अल्फा सेल्स, जबकि जो अंदर की साइड लगे हुए हैं बीटा सेल्स, बीटा सेल्स, और जो बिल्कुल मिड में है दोनों के delta cells, delta cells, alpha cells, beta cells and delta cells, तीनों सेल्स के बारे में आपको समझ में आ गया, ठीक है। अगर हम बात करते हैं अल्फा सेल, तो अल्फा सेल क्या रिलीज करते हैं सब समझना होगा अच्छे से आपको। अगर मैं अल्फा सेल की बात करता हूं तो ये रिलीज करते हैं, रिलीज ग्लूकागॉन, हार्मोन। और ग्लूकागॉन हार्मोन कैसा हार्मोन है? आप बोलोगे हाइपरकैल्सीमिक या हाइपोकैल्सेमिक? ये हाइपरकैल्सेमिक हार्मोन है, हाइपरकैल्सेमिक, ठीक है, हाइपर, सॉरी कैल्सी बोल दिया, हाई, हाइपर ग्लाइसीमिक, हाइपरग्लाइसेमिक हार्मोन, यानी ऐसा हार्मोन, ठीक है, जो ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ाने का काम करता है, इसलिए हाइपरग्लाइसेमिक हार्मोन हो गया। जबकि अगर मैं बीटा सेल की बात करता हूं, ठीक है, बीटा सेल की बात करता हूं तो बीटा सेल क्या रिलीज करते हैं? ये रिलीज करते हैं इंसुलिन हार्मोन। और इंसुलिन हार्मोन की अगर हम बात करते हैं तो इंसुलिन हार्मोन ध्यान रखना ये हाइपोग्लाइसेमिक हार्मोन है। इंसुलिन हार्मोन क्या है? हाइपो यानी कम करने वाला, ग्लाइसी मतलब ग्लूकोज, मिक मतलब ब्लड, यानी ब्लड में ग्लूकोज लेवल को कम करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है इंसुलिन, ठीक है। तो अब जरा इनके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं क्या है इनका चक्कर, ठीक है। तो ये करता क्या है, कैसे इंक्रीज करता है ब्लड ग्लूकोज लेवल, ठीक है, इंक्रीज ब्लड ग्लूकोज लेवल कैसे इंक्रीज करता है, ठीक है, बाय ग्लाइकोजन को कन्वर्ट करता है किसके अंदर, ग्लूकोज में, और इसको बोलते हैं ग्लाइकोजिनोलाइसिस, या लिख ही देते हैं बाय ग्लाइकोजिनोलाइसिस, बाय ग्लाइकोजिनोलाइसिस, यानी ग्लाइकोजन के ब्रेकडाउन करके ये ब्लड ग्लूकोज लेवल इंक्रीज करता है। और ग्लाइकोजिनोलाइसिस की अगर बात करते हैं तो आप जानते हो यहां पर ग्लाइकोजन का क्या होगा, ग्लाइकोजन का कन्वर्जन होगा ग्लूकोज में, हो गया ब्लड ग्लूकोज लेवल, इसी को बोलते हैं ग्लाइकोजिनोलाइसिस। और क्या काम करता है ये ग्लूकागॉन, ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ाएगा, यानी कैसे कैसे बढ़ाएगा, ठीक है, एक तो ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कन्वर्ट करके बढ़ाएगा, और इसके सेलुलर अपटेक को, भाई सेल ग्लूकोज को अपटेक करते हैं उसको रिड्यूस करेगा, ठीक है, कम करेगा। एक तो ये काम करेगा, और क्या काम करेगा, कम करेगा सेलुलर अपटेक ऑफ ग्लूकोज।
Glucose and amino acid, mainly amino acid की बात करें, ग्लूकोज एंड अमाइनो एसिड, ठीक है भाई। सेल में ग्लूकोज की एंट्री को रोकेगा और अमाइनो एसिड की एंट्री को भी रोकेगा, क्योंकि अमाइनो एसिड भी ब्रेक होकर के, ठीक है, ब्लड ग्लूकोज के इंक्रीज करने में हेल्प करते हैं, इनडायरेक्टली एनर्जी प्रोवाइड करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। तो mainly cellular uptake of glucose, mainly glucose पे फोकस करेगा करना, ठीक है। Mainly cellular uptake of glucose को कम करेगा और अमाइनो एसिड के अपटेक को भी कम करेगा, ठीक है। ये भी काम करता है, साथ साथ में ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कन्वर्ट करने का काम करता है, ठीक है। Increase blood glucose level, blood glucose level बढ़ाने का भी काम करता है, ठीक है। कैसे करता है? बाय ग्लाइकोजिनोलाइसिस, यानी ग्लाइकोजन के ब्रेक डाउन से। बस एक बात ध्यान रखो, अगर हम बात करते हैं ग्लूकागॉन, ये हाइपर ग्लाइसेमिक हार्मोन है, ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ाएगा। कैसे बढ़ाएगा? दो काम करेगा, एक तो ग्लाइकोजिनोलाइसिस करेगा, ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कन्वर्ट करेगा, ठीक है, एक तो तरीका ये है, या सेलुलर अपटेक ऑफ ग्लूकोज को कम कर देगा, सेलुलर अपटेक ऑफ ग्लूकोज को कम कर देगा, जिसकी वजह से ग्लूकोज लेवल बढ़ जाएगा, ठीक है। चलो ग्लूकोज पर ही फोकस करो मेनली, ठीक है। अब फाइनली हम बात करते हैं इंसुलिन। वही इंसुलिन क्या काम कर रहा है? हाइपर, हाई, सॉरी, हाइपोग्लाइसेमिक है, यानी ये डिक्रीज करता है, कम करता है ब्लड ग्लूकोज लेवल। कैसे कम करता है ब्लड ग्लूकोज लेवल? ठीक है, ये क्या कर देगा? ये इंक्रीज कर देगा सेलुलर अपटेक ऑफ ग्लूकोज। यानी इंसुलिन का काम क्या होता है भाई? इंसुलिन के रिसेप्टर मेनली मैंने बताया था आपको स्केलेटल मसल्स के ऊपर भी होते हैं हमारे इंसुलिन के रिसेप्टर्स, और कहां होते हैं इंसुलिन के रिसेप्टर्स? इसके अलावा आप जानते हो हमारे हेपेटिक सेल्स के ऊपर भी होते हैं। तभी तो टाइप टू डायबिटीज ध्यान रखना है आपको, मैं कई बार बोल चुका हूं, एक्सरसाइज बहुत जरूरी होती है। क्यों? क्योंकि एक्सरसाइज आप करोगे तो आपके मसल्स मेंटेन रहेंगे, मींस इंसुलिन रिसेप्टर्स मेंटेन रहेंगे, मींस टाइप टू डायबिटीज जो रिसेप्टर के डीजनरेट होने की वजह से होती है वो नहीं होगी, ठीक है। तो increase cellular uptake of glucose, ठीक है भाई, ये तरीका है इसका, ठीक है। इस तरीके से क्या करता है, ग्लूकोज लेवल को बढ़ा देता है, ठीक है। Cellular uptake of glucose by increase permeability of cells, cells की परमेबिलिटी को इंक्रीज करके सेलुलर अपटेक ऑफ ग्लूकोज को बढ़ा देता है इंसुलिन, यानी हाइपरग्लाइसेमिक, सॉरी हाइपोग्लाइसेमिक हार्मोन है, यानी ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम करेगा, ग्लूकोज को कहां एंटर करा करके आप समझ गए, ठीक है। तो ये क्या काम करता है? डेल्टा सेल। तो डेल्टा सेल रिलीज करते हैं सोमैटोस्टैटिन, सोमैटोस्टैटिन, समझा तक एक जगह और नाम यूज किया सोमैटोस्टैटिन का मैंने, कहां यूज किया अभी बताया था मैंने आपको, in case of hypothalamus. Hypothalamus से भी सोमैटोस्टैटिन निकलता है ग्रोथ हार्मोन को इनहिबिट करने के लिए। ऐसे ही यहां पर भी इनहिबिटर है, ठीक है, ये इनहिबिट करेगा, इनहिबिट करेगा alpha cells and beta cells के सिक्रेशन को, इन दोनों को इनहिबिट करने का काम करता है, कहीं ये हाइपर ना हो जाए। तो ये तो एंडोक्राइन पार्ट ऑफ पेनक्रियास हो गया, ठीक है, क्लियर समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं थोड़ा सा एक कंसेप्चुअल चीज पर आते हैं, इसमें क्वेश्चन बहुत मस्त क्वेश्चन बनते हैं, आपको शायद मजा भी आएगा, थोड़ा सा समझाता हूं इस चीज को मैं। मान लो, ठीक है, कंडीशन है इफ ब्लड इंसुलिन लेवल आपका क्या हो गया, कम हो गया, और जब आप जानते हो जब ब्लड इंसुलिन लेवल कम होना चालू हो जाता है तो आपकी एक बीमारी हो जाती है डायबिटीज मेलाइटस, लिख देते हैं ये वाली बात भी। तो ऐसे केस में क्या हो जाएगा आपको, भाई डायबिटीज मेलाइटस होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी आपको, ठीक है, चलो डायबिटीज मेलाइटस होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ गई। तो डायबिटीज मेलाइटस में होता क्या है, ब्लड ग्लूकोज लेवल इंक्रीज होता है, ठीक है, इस वजह से क्या होगा आपका इंक्रीज हो जाएगा ब्लड ग्लूकोज लेवल। जब ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ेगा यानी हाइपरग्लाइसीमिया हो जाएगा, ठीक है, मतलब हाइपरग्लाइसीमिया यानी ब्लड में ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाना। जब ऐसा हो जाएगा तो क्या होगा भाई, ये ग्लूकोज यूरिन से भी तो बाहर आएगा, जब ब्लड में बढ़ेगा तो यूरिन इसको, ठीक है, किडनी इसको बाहर एलिमिनेट करेगी, तो ये लीड करेगा किसको, ठीक है, ग्लूकोज यूरिया, यानी increase, increase glucose level in urine, ठीक है, ये लीड करेगा किसको, ग्लूकोज यूरिया को, या ग्लाइकोज यूरिया भी बोल सकते हो, ठीक है, इंक्रीज ग्लूकोज इन यूरिन, ठीक है। जब ऐसा होगा, समझना बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप लेके चल रहे हैं, जब ऐसा होगा तो उसकी वजह से क्या होगा भाई, ग्लूकोज जब आपकी यूरिन से पास होगा तो यूरिन कैसी हो जाएगी, हाइपरटोनिक हो जाएगी। हाइपरटोनिक यूरिन होगी तो वो अपने साथ साथ ढेर सारा वाटर भी लेकर के जाएगी। आप समझना, जब ढेर सारा वाटर भी आपका बाहर आएगा तो एक प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है, आपको पॉलीयूरिया हो जाएगा, ठीक है, बहुत बार बार यूरिन आएगी, ठीक है, तो आपको यहां पर पॉलीयूरिया होगा, जिसको हम डाईयूरेसिस भी बोलते हैं, डाईयूरेसिस, ठीक है, यानी यूरिन के बीच में इंटरवल बहुत कम हो जाएगा, कह सकते हो इंटरवल बिटवीन यूरिनेशन कम हो जाएगा, आप बार बार जाओगे, ठीक है, यानी इसी को बोलते हैं भी डायबिटीज का सिम्टम, डायबिटीज मेलाइटस, उसमें भी जाते हैं बार बार, डायबिटीज इंसिपिडस में भी ये मैकेनिज्म होती है, मतलब ये वाली कंडीशन आती है, ठीक है। बताइए आपको, जब ऐसा होगा तो आपकी बॉडी में वाटर की कमी हो जाएगी, यानी आपको पॉलीडिप्सिया हो जाएगा। पॉलीडिप्सिया, पॉलीडिप्सिया का मतलब आप, ठीक है, आपके डिहाइड्रेशन हो जाएगा, ठीक है, इंक्रीज थ्रस्ट यानी डिहाइड्रेशन, डिहाइड्रेशन बढ़ जाएगा आपको, ठीक है, डिहाइड्रेशन हो जाएगा। जब ऐसा होगा, समझना मेरी बात, तो क्योंकि वाटर आपका कहां जा रहा है, बाहर जा रहा है, समझना, जिन जो मैं बता रहा हूं ये सिम्टम आपको घर घर में देखने को मिलेंगे। जिन का, जिन इंसान, जिन मतलब ह्यूमंस को इंसुलिन सिक्रेशन कम होता है, जिनको डायबिटीज मेलाइटस के शिकार हो जाते हैं, तो ऑटोमेटिकली, ठीक है, वो क्या है, उनकी यूरिन कंसंट्रेटेड हो जाती है, क्योंकि उसमें ग्लूकोज अमाउंट ज़्यादा होता है, ठीक है। तो जब ग्लूकोज का अमाउंट ज़्यादा होगा तो उनकी बॉडी में वाटर डेफिशिएंसी हो जाएगी, वो पानी बहुत पीते हैं, ठीक है। पानी पियेंगे, क्योंकि क्यों पी रहे हैं पानी, क्योंकि उनको पॉलीडिप्सिया हो गया, प्यास लग रही है, थ्रस्ट लग रही है, डिहाइड्रेशन हो रहा है, क्योंकि मैक्सिमम वाटर यूरिन के थ्रू बाहर जा रहा है, तो पॉलीडिप्सिया हो जाएगा उनको, ठीक है। जब पॉलीडिप्सिया हो जाएगा उनको, समझना मेरी बात, ग्लूकोज बाहर जा रहा है, ग्लूकोज सेल के अंदर नहीं पहुंच रहा, क्योंकि सेल सेलुलर अपटेक नहीं कर रहे, वो अपटेक के लिए इंसुलिन रिस्पॉन्सिबल था, तो ऐसे केस में उनकी सेल भूखे होंगे बेटा, उनको खाना नहीं मिला, ठीक है। तो अब सेल का हंगर, भाई जब सेल भूखे होंगे तो तुरंत हमारा हंगर सेंटर हाइपोथैलेमस एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। तो थ्रस्ट सेंटर भी हाइपोथैलेमस है, हंगर सेंटर भी हाइपोथैलेमस है, तो आपको भूख लगेगी, आप खाओगे पर सेल को फिर भी नहीं मिलेगा क्योंकि इंसुलिन चाहिए। फिर आप खाओगे तो आप डायबिटिक पेशेंट को देखा होगा कि मीठे का अच्छा करता है, ठीक है, खाने की इच्छा करती है, वो हाइपोथैलेमस कर पाता है क्योंकि उसका ग्लूकोज सेल को नहीं मिल रहा, बाहर जा रहा है, ठीक है। तो इसकी वजह से आपको क्या हो जाएगा, पॉलीफेगिया हो जाएगा। पॉली, पॉली मतलब बहुत ज्यादा, आप बार बार खाओगे, इंक्रीज हंगर, आपकी हंगर बढ़ जाएगी, भूख बढ़ जाएगी। हर चीज लिंक कर रहा हूं मैं, यानी एकदम कंसेप्चुअल, आप घर घर में देख सकते हो ये चीजें, ठीक है, क्योंकि डायबिटीज हर जगह देखने को मिल रही है। जब ऐसा होगा आपको पॉलीफेगिया भी हो जाएगा, ठीक है, एक सेल भूखी है, सेल को तो मिल नहीं रहा, तब सेल क्या करेगी, सेल करेगी इनकम्प्लीट ब्रेकडाउन ऑफ, ठीक है, फैट, आपके बॉडी में फैट का इनकम्प्लीट ब्रेकडाउन होगा, ठीक है। तो अब फाइनली क्या होने वाला है?
इसके बाद incomplete breakdown of fat, incomplete breakdown of fat. जब फैट का इनकम्प्लीट ब्रेकडाउन होगा, समझना, तब फॉर्मेशन होता है बहुत खतरनाक चीज का, इसको बोलते हैं कीटोन बॉडीज। देन फॉर्मेशन किसका होगा? कीटोन बॉडीज का, formation of ketone bodies. Then formation किसका होगा? कीटोन बॉडीज। तो आपकी बॉडी में कीटोन बॉडीज बनना चालू हो जाएंगे, ध्यान रखना, डेंजरस कंडीशन, ठीक है। अगर आप समझ, तभी तो कहते हैं कि जिनकी बॉडी में भाई जो डायबिटिक पेशेंट होते हैं उनकी किडनी पहले खराब होती है, क्योंकि कीटोन बॉडीज फॉर्मेशन होगा और कीटोन बॉडीज को किडनी क्या करेगी? एलिमिनेट करेगी, ठीक है। तो एलिमिनेट करेगी तो किडनी पर लोड पड़ेगा, इसलिए किडनी फेल्योर के चांस बढ़ जाते हैं। तो फॉर्मेशन ऑफ कीटोन बॉडीज, अब कीटोन कभी-कभी ये भी पूछते हैं कि कीटोन बॉडीज कौन-कौन से हो सकते हैं, ये कभी-कभी नहीं बहुत बार पूछा गया है, ध्यान रखना। Acetone, acetoacetic acid, beta hydroxy beta butyrate, ये सब कीटोन बॉडीज हैं, ठीक है। तो कीटोन बॉडीज का फॉर्मेशन होगा और इन क्या हो जाएगी आपको कीटो एसिडोसिस हो जाएगी, कीटो एसिडोसिस, यानी कीटो एसिडोसिस का मतलब होता है increase ketone bodies in blood, यानी आपके ब्लड में कीटोन बॉडीज का अमाउंट बढ़ जाएगा, इसी को बोलते हैं कीटो एसिडोसिस, जो कि किडनी फेल्योर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो सीक्वेंस समझ में आया होगा। सबसे पहले भाई पेनक्रियास की बात करते हैं। तो पेनक्रियास अगर इंसुलिन रिलीज नहीं कर रहा तो आपके क्या होगा, इंसुलिन नहीं होगा तो ब्लड का ग्लूकोज लेवल बढ़ेगा, हाइपरग्लाइसीमिया होगा। और हाइपरग्लाइसीमिया अगर होगा तो नो डाउट, ठीक है, आपको आपके ब्लड में ग्लूकोज का लेवल बढ़ेगा तो ये ग्लूकोज यूरिन से पा-, पास होना स्टार्ट हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा, ग्लूकोज यूरिया हो जाएगा। ग्लूकोज यूरिया हो जाएगा तो यूरिन का कंसंट्रेशन बढ़ जाएगा, यानी पानी भी बाहर निकलेगा, तो आपको पॉलीडिप्सिया हो जाएगा, पानी पियोगे थ्रस्ट आपकी एक्टिवेट हो जाएगी, ठीक है। जब ऐसा होगा, सेल भी ग्लूकोज सारा बाहर जा रहा है, सेल को तो मिल ही नहीं रहा, तो सेल भूखे होंगे, तो उस कंडीशन में आपका हंगर सेंटर यानी अगेन हाइपोथैलेमस एक्टिवेट होगा, आपकी भूख बढ़ जाएगी तो आपको पॉलीफेगिया हो जाएगा, आप खाओगे पियोगे पर कुछ भी सेल को नहीं मिलेगा, तब सेल मजबूरी में आकर के इनकम्प्लीट ब्रेकडाउन ऑफ फैट करेगी, ठीक है, जिस वजह से कीटोन बॉडीज बनते हैं और ब्लड में कीटोन बॉडीज इंक्रीज हो जाने से कीटो एसिडोसिस हो जाती है, जिस वजह से किडनी फेल्योर की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। सारे बहुत खतरनाक पॉइंट हैं ये, ठीक है, ये वो सीक्वेंस है जो आपके कंसेप्ट को बहुत सुपर तरीके से इंप्रूव करती है। तो पेनक्रियाज वाला पार्ट एकदम क्लियर है, एंडोक्राइन पार्ट मैंने बता दिया, सारे कंसेप्चुअल पॉइंट मैंने आपको बताई दिए, कुछ क्वेश्चंस भी हैं वो भी डिस्कस कर लेते हैं। Which one of the following pair incorrectly match a, ठीक है, hormone with a disease resulting from a deficiency. अब जैसे हम बात करते हैं सोमैटोट्रोफिन, भाई सोमैटोट्रोफिन की डेफिशिएंसी से क्या हो जाता है भाई, ड्वार्फिज्म हो जाती है, आपको पता ही है, ठीक है। ग्रोथ हार्मोन की डेफिशिएंसी से पिट्यूटरी ड्वार्फिज्म, थायरोक्सिन क्रिटिनिज्म बिल्कुल सही है, absolutely right. Parathyroid hormone tetany बिल्कुल सही है भाई, parathyroid hormone blood calcium level को बढ़ाने का काम करता है, और अगर इसकी डेफिशिएंसी हो गई तो ब्लड कैल्शियम लेवल कम हो जाएगा, और ब्लड कैल्शियम लेवल कम हो गया तो जो टिटैनी को इंड्यूस करता है, ब्लड कैल्शियम लेवल कम हो गया तो टिटैनी को इंड्यूस करता है, सडनली स्पाज्मिक इन, ठीक है, अ, skeletal muscles. Insulin diabetes insipidus wrong हो गया, डायबिटीज मलाइटस, क्योंकि इंसिपिडस के केस में तो ए डी एच डेफिशिएंसी बताई थी मैंने, इंसिपिडस भी बता चुका हूं आपको, ए डी एच की वजह से इंसिपिडस होता है, तो कौन सा ऑप्शन आएगा यहां पर, ठीक है, which one of the following is pair incorrectly, incorrectly insulin हो गया, डायबिटीज इंसिपिडस नहीं होगा, मेलाइटस होगा। Find the incorrect match with respect to structure, cell and its hormone, ठीक है, कंसर्न। जैसे बीटा सेल्स ऑफ पैनक्रियास बिल्कुल सही, इंसुलिन रिलीज करते हैं, absolutely right. Zona fasciculata of adrenal cortex, ठीक है, नहीं नहीं, beta cell of pancreas insulin बिल्कुल ठीक है। Find out the correct match, correct तो ये हो गया। जोना फैसिकुलेटा बताने वाला हूं, जोना फैसिकुलेटा क्रिटिनिज्म, जोना फैसिकुलेटा इससे एसोसिएटेड नहीं है, क्रिटिनिज्म हमने आपको कहां बताया था, थायराइड ग्लैंड के अंदर, ठीक है। Parafollicular cells of thyroid, thyrocalcitonin ना, parafollicular cells of thyroid, thyrocalcitonin बिल्कुल सही, पैराफॉलिकुलर थायरोकैल्सीटोनिन रिलीज करते हैं, ठीक है, जिसको हम टीसीटी भी बोलते हैं, टीसीटी थायरोकैल्सीटोनिन, ठीक है। आगे देखो, juxta glomerular cells of kidney, erythropoietin, yes, ये भी आपको बताया है हमने, क्योंकि जब भी कोई इमरजेंसी होती है रेस्पिरेटरी सिस्टम में पढ़ाया था, आप लो अल्टीट्यूड से हाई एल्टीट्यूड पर जाते हो, आरबीसी की कमी होती है, तब ध्यान रखना उस समय जेजी सेल एक्टिवेट होते हैं और एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन रिलीज करते हैं जो एरिथ्रोपोइसिस कराता है, आरबीसी काउंट इंक्रीज हो जाता है, ठीक है, एब्सोल्युटली राइट। तो उसमें रॉन्ग क्या हो जाएगा, इनकरेक्टली मैच पूछा है तो बी वाला इनकरेक्टली मैच हो गया, ठीक है।
अच्छा, अब आते हैं एड्रिनल ग्लैंड, बहुत इंपॉर्टेंट है यार, बहुत ज्यादा, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। सबसे ज्यादा क्वेश्चन इसी पर पूछे गए हैं एड्रिनल ग्लैंड पर, सबसे ज्यादा अब तक, ठीक है। नंबर वन पर एड्रिनल, एड्रिनल, थायराइड, पिट्यूटरी, ठीक है, ये सुपर में आती हैं। फिर बाद बाकी की सबकी मतलब बराबरी है, क्वेश्चन तो लगभग सभी से आते हैं, ठीक है। तो अगर मैं एड्रिनल ग्लैंड की बात करता हूं तो देखो डिसऑर्डर को मैं अभी आगे लास्ट में डिस्कस कर दूंगा, डिसऑर्डर को आगे जाकर के समझो। इसको थ्री पार्ट में डिवाइड किया है हमने, एड्रिनल मेडुला, एड्रिनल कॉर्टेक्स। अच्छा ठीक है, कहां होते हैं बेटा वन। अच्छा मैं पूरा इस एक तरफ एक साइड से बहुत सिंपल तरीके से समझाना चालू करता हूं, समझो मेरी बात। एड्रिनल ग्लैंड की अगर पोजीशन की बात करते हैं तो किडनी के ऊपर प्रेजेंट होते हैं, दो किडनी है तो एड्रिनल ग्लैंड भी कितने हो गए, वन पेयर हो गए, ठीक है। इसके भी दो पार्ट होते हैं, एक तो कॉर्टेक्स वाला पार्ट होता है, एक मेडुला वाला पार्ट होता है, ठीक है। एड्रिनल कॉर्टेक्स और एड्रिनल मेडुला, इसको हमने अलग अलग डिवाइड किया है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं एड्रिनल कॉर्टेक्स। अगर मैं एड्रिनल कॉर्टेक्स की बात करता हूं तो बाहर वाला पार्ट तो कॉर्टेक्स हो गया, ये बाहर वाला पार्ट हो गया एड्रिनल कॉर्टेक्स। और मेडुला की बात करता हूं तो अंदर वाला पार्ट क्या हो गया, एड्रिनल मेड्यूला। तो मेडुला इंटरनल पार्ट हो गया, कॉर्टेक्स एक्सटर्नल पार्ट हो गया, पहली बात। तो हम एक एक करके लेके चलते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं एड्रिनल मेडुला की बात कर लेते हैं, चलो अंदर वाला। तो एक्चुअल में जो एड्रिनल मेडुला है ये इमरजेंसी में वर्क करने वाला पार्ट है। कब काम करता है? इमरजेंसी। तो दो तीन पॉइंट है समझना। मेडुला मतलब इनर, कॉर्टेक्स मतलब आउटर। किडनी के ऊपर इसकी पोजीशन होती है, समझ में आपको आई रही होगी, ठीक है। तो इनर पार्ट मेडुला है, इसका ओरिजिन ध्यान रखना, इनर है पर ओरिजिन इसका एक्टोडर्मल है। भाई इनर पार्ट मेडुला से किस नेचर के हार्मोन रिलीज होते हैं? प्रोटीन नेचर के, ठीक है। जबकि जो आउटर वाला पार्ट है कॉर्टेक्स, ठीक है, उसका ओरिजिन उल्टा है, बाहर वाला है पर ओरिजिन क्या होगा? मीजोडर्मल है। मेडुला इनर है पर मीज ओरिजिन एक्टोडर्मल है। कंपैरिजन समझना। दूसरा ध्यान रखना है आपको कि मेडुला से जितने भी हार्मोन निकलते हैं उनका नेचर स्टीरॉइड नेचर के होते हैं, स्टीरॉइड लिपिड सॉल्युबल, जबकि यहां पर मैंने बताया प्रोटीन नेचर के होते हैं, वाटर सॉल्युबल, ठीक है। तो नेचर क्या है यहां पर? प्रोटीन है। इन हार्मोन को हम और क्या बोलते हैं? इमरजेंसी हार्मोन भी बोलते हैं, या डबल एफ हार्मोन भी बोल सकते हो, ठीक है। फाइट एंड फ्लाइट, भाई इमरजेंसी केस जो होता है, ठीक है, फाइट एंड फ्लाइट यानी इमरजेंसी हार्मोन है, ड्यूरिंग इमरजेंसी ये रिलीज होते हैं। इनको हम कैटाकोलामाइंस भी बोल सकते हैं। कैटाकोलामाइंस एक तरीके से अमाइनो एसिड के डेरिवेटिव्स होते हैं, ठीक है। तो कैटाकोलामाइंस भी बोल सकते हो इनको, ठीक है। तो इसको टू पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, एक तो एड्रेनालिन और नंबर टू क्या है, नॉर एड्रेनालिन। देखो फंक्शन दोनों के एक ही है, पर एड्रेनालिन का परसेंटेज बहुत ज्यादा होता है कंपैरेटिव नॉन एड्रेनालिन, समझना मेरी बात।
भाई ए, मैं फिर से समझा रहा हूं, दिमाग में सेट करो। भाई एड्रिनल ग्लैंड की बात करते हैं, कॉर्टेक्स मतलब आउटर, मेडुला मतलब इनर। तो एक्चुअल में जो इमरजेंसी वाला पार्ट है वो मेडुला है, ठीक है। अब ओरिजिन ध्यान रखना, मेडुला अंदर वाला है पर ओरिजिन एक्टोडर्मल, कॉर्टेक्स बाहर वाला है पर ओरिजिन मीसोडर्मल। पहली बात, कॉर्टेक्स की अगर बात करते हैं जो आउटर वाला पार्ट है, ठीक है, वो ड्यूरिंग, ध्यान रखना है आपको, कॉर्टेक्स की बात करते हैं तो भाई एक तरीके से, ठीक है, ये लाइफ सेविंग हार्मोन रिलीज करता है cortex, life saving hormone release करता है तो क्वेश्चन आता है, ठीक है, या कह सकते हो vitally important for life, life के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और इसके जो हार्मोन होते हैं कॉर्टेक्स वाले के, सारे के सारे स्टीरॉयड नेचर के होते हैं, मींस लिपिड सॉल्युबल। जबकि मेडुला वाले पार्ट की बात करता हूं तो इसके हार्मोन वाटर सॉल्युबल होते हैं क्योंकि प्रोटीन नेचर के होते हैं। तो नेचर ओरिजिन, ये दो बात समझ में आई होंगी। और वाइटली इंपॉर्टेंट हमेशा कहना कॉर्टेक्स है, मेडुला नहीं है। और इन इमरजेंसी हार्मोन को हम डबल एफ हार्मोन, ठीक है, ट्रिपल एफ हार्मोन भी कुछ लोग बोल देते हैं, या कैटाकोलामाइंस बोलते हैं। कौन कौन से होते हैं? एड्रेनालिन और नॉर एड्रेनालिन। क्लियर है बिल्कुल। हमने टर्म भी यूज करते हैं, नर्वस सिस्टम में बोला था कि अगर शेर आपके सामने आ जाए तो आपका सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट हो जाएगा। ग्लैंड में कौन सी ग्लैंड एक्टिवेट होगी? एड्रेनालिन ग्लैंड एक्टिवेट होगी, ठीक है, यानी एड्रेनल मेडुला वाला पार्ट एक्टिवेट होगा। तो मेडुला वाला पार्ट कौन से हार्मोन रिलीज करेगा? इमरजेंसी हार्मोन। कौन से? एड्रेनालिन और एड्रेनालिन। ये क्या काम करेंगे? ये वो सारे काम करेंगे जब शेर आपके पीछे हो, या ये वो सारे काम करेंगे जब आप किसी डरी हुई अवस्था में हो, ठीक है, आप डरी हुई अवस्था में होते हो, ठीक है, रात की अंधेरी गलियों में जा रहे हो, डरी हुई अवस्था में जा रहे हो, तो बॉडी में जो भी चेंज होंगे वो एड्रेनालिन और नॉर एड्रेनालिन करेंगे। तो याद करने की जरूरत नहीं है, पर फिर भी एनसीईआरटी वाले फंक्शन तो मैं बता देता हूं। जैसे उस समय जब आप डरी हुई अवस्था में हो, आपकी अलर्टनेस बढ़ जाएगी, कहीं कहीं से आया तो नहीं कोई कहीं से, ठीक है, आपका, ठीक है, पेपिल, ठीक है, आपके जो, ठीक है, आईज में प्यूपिल वाला पार्ट होता है, ठीक है, प्यूपिलरी डायलेशन हो जाएगा, यानी आप आंखें फाड़ फाड़ करके जाओगे, कहीं कोई आ ना जाए, आपकी अलर्टनेस बढ़ चुकी है, आपका प्यूपिलरी डायलेशन हो चुका है, आपका पाइलो इरेक्शन हो जाएगा। पाइलो इरेक्शन समझते हो? पाइलो इरेक्शन का मतलब होता है भाई पाइलो इरेक्टाइल मसल्स होते हैं हमारे रोम्स में, ठीक है, इनको भाई हेयर्स होते हैं, स्किन हेयर्स, तो स्किन हेयर में पायरो इरेक्टाइल मसल्स होते हैं, उनमें कॉन्ट्रैक्शन होगा, जिसकी वजह से आपके, ठीक है, जो हेयर स्किन, जो हेयर्स होते हैं स्किन पर, वो एकदम खड़े हो जाएंगे, इसको बोलते हैं पाइलो इरेक्शन, समझ रहे हो ना। तो पाइलो इरेक्शन हो जाएगा, डर, रोंगटे खड़े हो जाना, यानी आप समझना मेरी बात, जब अंधेरी गली से निकलोगे अलर्टनेस आपकी ज्यादा होगी, आंखें फाड़ फाड़ के जाओगे, आपके रोम, ठीक है, रोम यानी आपके स्किन हेयर, ठीक है, इरेक्ट पोजीशन पर आएंगे। सब समझना, कुछ भी एडिशनल नहीं मैं बोल रहा हूं, ठीक है। उस समय हो सकता है पसीने निकल रहे हैं आपके कि भाई अभी गए कि अब गए, पसीने भी निकल रहे होंगे आपके, स्वेटिंग आपकी बढ़ जाएगी। ये सब इमरजेंसी वाले केस में। उस समय आपकी हार्ट बीट बढ़ी हुई होगी, उस समय आपका रेट ऑफ रेस्पिरेशन बढ़ा हुआ होगा, ठीक है। और उस समय अगर शेर आ गया तो आप दम लगा के दौड़ोगे, मतलब आपके पास एक एडिशनल एनर्जी आ जाएगी। मींस आपके बॉडी के अंदर ग्लाइकोजन का ब्रेकडाउन बढ़ जाएगा, ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ जाएगा, और वो भी कम पड़ता है तो लिपिड और प्रोटीन का ब्रेकडाउन भी बढ़ जाएगा और आपके अंदर एनर्जी का लेवल बढ़ जाएगा और आप तुम दबा करके भाग लोगे वहां से, समझ गए होगे ना। तो जब भी कोई इमरजेंसी होगी तब आपका एड्रिनल मेडुला एक्टिवेट होगा और वो emergency hormone double F hormone, ठीक है, या कैटाकोलामाइंस को रिलीज करना स्टार्ट कर देगा। और ये कैटाकोलामाइंस, ठीक है, मैंने बताया क्या क्या करते हैं, रट्टा मारने नहीं जरूरत, जरूरत है। अंधेरी गली से निकलोगे, ठीक है, तो क्या होगा, आपकी अलर्टनेस बढ़ जाएगी, आपका प्यूपिलरी डायलेशन बढ़ जाएगा, ठीक है, और क्या हो जाएगा, आपका पायरो, ठीक है, पाइलो इरक्शन हो जाएगा, और क्या हो जाएगा, आपकी हार्ट रेट बढ़ जाएगी, आपका ब्रीदिंग रेट बढ़ जाएगा, और क्या हो जाएगा कि अगर शेर आ गया तो आप मतलब पूरी दम लगा के दौड़ पाओगे, क्योंकि ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ा हुआ होगा और जरूरत पड़ेगी तो प्रोटीन और फैट का ब्रेकडाउन भी बढ़ जाएगा with the help of these hormone, ठीक है, एड्रेनालिन, नॉर एड्रेनालिन, तो याद हो गया, सिंपल, ठीक है। तो ये वाला पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया, मेडुला। अब हम बात करते हैं कॉर्टेक्स, बहुत इंपॉर्टेंट है कॉर्टेक्स वाला पार्ट। कॉर्टेक्स में दो बातें समझ में आ गई, कॉर्टेक्स मतलब आउटर वाला पार्ट, कॉर्टेक्स से जो भी हार्मोन निकलते हैं सारे स्टेरॉइड नेचर के होते हैं, यानी लिपिड सॉल्युबल, वाइटली इंपॉर्टेंट है लाइफ के लिए, ये नहीं तो लाइफ नहीं, सोचो, ठीक है, ये नहीं तो लाइफ नहीं, इसलिए वाइटली इंपॉर्टेंट होता है लाइफ के लिए। और नेक्स्ट बात बताई मैंने इसके केस में कि इसका ओरिजिन अंदर का, भाई कॉर्टेक्स बाहर का है पर इसका ओरिजिन मीजोडर्मल होता है, ठीक है, वो अंदर का है पर उसका ओरिजिन एक्टोडर्मल होता है। अब कॉर्टेक्स को एक्सप्लेन करते हैं बहुत प्रॉपर तरीके से। अगर हम कॉर्टेक्स की बात करते हैं तो मेडुला तो अंदर वाला पार्ट हो गया, उसको भूल जाओ, ठीक है। अगर हम बात करें कॉर्टेक्स की, भाई ये तो हो गया, ये कॉर्टेक्स वाला पार्ट हो गया। तो कॉर्टेक्स में थ्री लेयर दिख रहे होंगे आपको, ठीक है। अगर हम थ्री लेयर्स की बात करते हैं कॉर्टेक्स की, तो एक होती है सबसे आउटर लेयर की अगर हम बात करते हैं, जोना, सबसे आउटर लेयर जोना ग्लोमेरुलोसा, ठीक है। जो मिडिल लेयर दिख रही है आपको, जोना फेसिकुलेटा, जोना फेसिकुलेटा, ये मिडिल लेयर होती है, मिडिल, ठीक है, आउटर। और सबसे वाइडेस्ट लेयर पे भी क्वेश्चन आता है, सर वाइडेस्ट लेयर कौन सी होती है, ठीक है, ठीक है। वाइडेस्ट लेयर, सबसे चौड़ी लेयर कौन सी होगी यहां पर? जोना फैसिकुलेटा, ठीक है। अच्छा, सबसे अंदर की कौन सी होगी? जोना रेटिकुलरिस। थ्री लेयर्स हो गए। अब इन थ्री लेयर्स को मैं प्रॉपर तरीके से एक्सप्लेन करने वाला हूं, ठीक है। सबसे वाइडेस्ट लेयर कौन सी होगी? ठीक है, जोना फैसिकुलेटा। सबसे आउटर लेयर कौन सी है? जोना ग्लोमेरुलोसा। सबसे इनर लेयर कौन सी है? जोना रेटिकुलरिस इनर। चलो अब तीनों लेयर को मैं एक्सप्लेन करता हूं किस तरीके से काम करती हैं, ग्रुप ऑफ हार्मोन का रिलीज करती हैं, मेन हार्मोन होता क्या है, उसके सिक्रेशन को कंट्रोल कौन करता है, उसका फंक्शन। चार पॉइंट हर किसी के याद रखने हैं भाई। ग्रुप ऑफ हार्मोन क्या है, उस ग्रुप में मेन हार्मोन क्या है, उसके सिक्रेशन को कंट्रोल कौन करता है, उसका फंक्शन क्या है, बस काम खत्म, ठीक है। तो जोना ग्लोमेरुलोसा, अगर हम जोना ग्लोमेरुलोसा की बात करते हैं, अगेन फोर पॉइंट बता दिया मैंने, ग्लोमेरुलोसा आउटर है, group of hormone, main hormone, secretion control by, कौन कंट्रोल करेगा सीक्रेशन को, और लास्ट पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट, फंक्शन। फंक्शन क्या है, बस ये चार पॉइंट आपको याद रखने हैं, काम बन जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ग्रुप ऑफ हार्मोन। भाई इनका ग्रुप क्या है, इन हार्मोन्स का ग्रुप। तो ग्रुप ऑफ हार्मोन को बोलते हैं इसको मिनरेलोकॉर्टिकॉइड्स। मिनरेलोकॉर्टिकॉइड्स मेन हार्मोन क्या होता है मिनरेलोकॉर्टिकॉइड्स का? एल्डोस्टेरोन। भाई सीक्रेशन कंट्रोल कौन करता है? रास, आर ए ए एस। एक्सक्रीटरी बताया था रास, रेनिन, एंजियोटेंसिन, एल्डोस्टेरोन सिस्टम। यही तो एल्डोस्टेरोन के सीक्रेशन को कंट्रोल करने का काम करता है। हाँ, कुछ मात्रा में यहां पर एडिनो कॉर्टिकोट्रॉफिक हार्मोन एसीटीएच भी पार्टिसिपेट करते हैं, पर एडिनोकॉर्टिकोट्रॉफिक हार्मोन मेनली कॉर्टिसोल के सिक्रेशन को कंट्रोल करते हैं, मेनली, ध्यान रखना आपको, ठीक है। चलो फंक्शन क्या है, एल्डोस्टेरोन करता क्या है? अब देखो एल्डोस्टेरोन का फंक्शन, ठीक है। अगर एल्डोस्टेरोन बढ़ेगा, इंक्रीज एल्डोस्टेरोन, तो यह एल्डोस्टेरोन क्या काम करने वाला है? दो काम करने वाला है, ठीक है। एक तो ये क्या करे, क्या काम करेगा, ठीक है, इंक्रीज Absorption of sodium ion and water from DCT, distal convoluted tube से सोडियम और वाटर के एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देगा। एक काम तो ये करेगा, और क्या काम करेगा इसके अलावा? ये डिक्रीज करेगा किसको भाई? डिक्रीज करेगा पोटेशियम आयन को और फास्फोरस को, डिक्रीज, ठीक है, एंड पोटेशियम आयन। तो पोटेशियम आयन और फास्फोरस को कम करने का काम करता है और डीसीटी से वाटर और सोडियम आयन के एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देता है। अच्छा, इसके अलावा भी कोई काम करता है? यस, इसके अलावा भी ध्यान रखना है। ये एल्डोस्टेरोन और क्या काम करता है इसके अलावा? अगर एनसीईआरटी की हम बात करते हैं तो ध्यान रखना, इसके अलावा ये एल्डोस्टेरोन, ठीक है, वाटर एंड इलेक्ट्रोलाइट्स बैलेंस का काम करता है। और क्या काम करता है? ठीक है, ये रेगुलेट करता है, ठीक है, osmolarity and blood pressure, blood pressure and body fluid. यानी भाई मेन काम तो क्या है एल्डोस्टेरोन का? भाई सोडियम और वाटर के एब्जॉर्प्शन को बढ़ाएगा, फास्फोरस और पोटेशियम के एलिमिनेशन को बढ़ाएगा। इस वजह से क्या होगा? वाटर इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस रहेगा और क्या होगा? आपका ब्लड प्रेशर, ठीक है, और ऑस्मोटिक, ऑस्मोलैरिटी यानी ऑस्मोटिक प्रेशर दोनों मेंटेन रहेंगे। यानी ऑस्मोटिक प्रेशर को भी मेंटेन करता है, ब्लड प्रेशर को भी मेंटेन करता है और वाटर इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस को मेंटेन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। कंप्लीट, इससे बाहर कुछ भी नहीं जाएगा। अब यही चार बात हम अप्लाई किस पे करने वाले हैं? यही चार बात हम अप्लाई करने वाले हैं जोना फेसिकुलेटा, ठीक है, मिडिल लेयर है। अब इसमें भी चार बातें ध्यान रखनी है, यही जो हमने आपको अभी जस्ट बताया। क्या सबसे पहले पहला पॉइंट क्या है? Group of hormone, group of hormone. भाई एक हार्मोन नहीं, इनका पूरा ग्रुप होता है इस लेयर का, ठीक है। उसमें मेन हार्मोन क्या होगा? मेन हार्मोन, ठीक है। इसके अलावा तीसरा पूछेगा मेन हार्मोन के अलावा ग्रुप ऑफ हार्मोन समझ में आ गया, मेन हार्मोन समझ में आ गया, ठीक है। सीक्रेशन, मेन हार्मोन के सीक्रेशन को कंट्रोल कौन करता है? Secretion control by और इसके अलावा ध्यान रखना है आपको सीक्रेशन कंट्रोल, सीक्रेशन कंट्रोल कौन करता है, फंक्शन क्या है, ये सारे पॉइंट वहाँ चार बताए थे, यहीं चार बता रहा हूँ, यानी ये ट्रिक्स है जिससे कि आपको तुरंत मेमोराइज हो जाए, ठीक है। अगर हम बात करते हैं ग्रुप ऑफ हार्मोन क्या है, तो ग्रुप ऑफ हार्मोन ध्यान रखने, तो यहाँ पर ग्रुप ऑफ हार्मोन की बात करते हैं तो जोना फैसिकुलेटा, ठीक है, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स। मेन हार्मोन क्या होगा इसका, कॉर्टिसोल। और कॉर्टिसोल को क्या बोलते हैं, ये चाहो याद कर लो, ठीक है, हाइड्रोक्सी कॉर्टिसन, ठीक है, एक नाम ये भी है, इसी को बोलते हैं लाइफ सेविंग हार्मोन, बता चुका हूँ मैं आपको। इसके सीक्रेशन को कंट्रोल कौन करता है, मेनली बताया था इसके सीक्रेशन कंट्रोल करने के लिए एडिनो कॉर्टिकोट्रॉफिक हार्मोन। भाई पिट्यूटरी से एडिनो कॉर्टिकोट्रॉफिक हार्मोन मेनली कॉर्टिसोल के सीक्रेशन को कंट्रोल करते हैं, इसको हाइड्रोक्सी कॉर्टिसन भी बोलते हैं, ठीक है। काम क्या है इसका, फंक्शन क्या है, यही तो इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट तो फंक्शन है इसका। मैं बिल्कुल ट्रिक से लिखा रहा हूँ जिसे एकदम मेमोराइज हो जाए चारों पॉइंट। फंक्शन की बात करते हैं, देखो चलो देखो, एक तो फंक्शन क्या करता है ये, ठीक है, ये फॉर्मेशन ऑफ आर बी सी को स्टिमुलेट करता है, ऐसे लिखो, यानी एरिथ्रोपोइसिस को इंड्यूस करता है। इसके अलावा और क्या काम करता है ये, इसके अलावा देखोगे, ठीक है, तो ये एंटी स्ट्रेस हार्मोन है। जब भी आप स्ट्रेस में होते हो तो इसका लेवल बढ़ जाता है, एंटी स्ट्रेस, और इसका लेवल अगर बढ़ेगा तो बहुत खतरनाक है, क्योंकि ये इम्यूनिटी को सप्रेस करता है, ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ा देता है। यानी स्ट्रेस के टाइम पर आपका मोटापा बढ़ जाएगा, स्ट्रेस के टाइम पर आपका इम्यून सिस्टम कमजोर हो जाएगा, तभी तो कोरोना ऐसी बीमारियाँ नॉर्मल केस में आपको लगने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी। इसलिए कहते हैं स्ट्रेस से दूर रहो, ठीक है भाई। इतना भाई दुनिया में इतने लोग कोरोना से जो मरे हैं बेटा, वो कोरोना कुछ भी नहीं था, ठीक है, मेन था उनका इम्यून सिस्टम।
क्योंकि मैक्सिमम लोग स्ट्रेस में हैं, मैक्सिमम लोग स्ट्रेस, किसी को पढ़ाई का स्ट्रेस, किसी को जॉब का स्ट्रेस, किसी को वर्कलोड का स्ट्रेस, बहुत सारे स्ट्रेस हैं। जिस स्ट्रेस की वजह से लोगों का कॉर्टिसोल लेवल बढ़ा हुआ है और कॉर्टिसोल लेवल बढ़ने की वजह से उनका इम्यून सिस्टम सप्रेस है, उनका ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ा रहता है, जो कि रिक्वायरमेंट तो है नहीं क्योंकि वही फिजिकल वर्क तो नहीं कर रहे, तो वो फैट में कन्वर्ट हो जाता है, मोटापा बढ़ जाता है, इम्यून सिस्टम कमजोर रहता है और डिफरेंट टाइप के डिसऑर्डर्स उनको हो जाते हैं, ठीक है। तो एंटी स्ट्रेस हार्मोन कहते हैं इसको, बहुत इंपॉर्टेंट, सारे फंक्शन इसके इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, ठीक है। ये क्या करता है, इंक्रीज करता है, इंक्रीज ब्लड ग्लूकोज लेवल, तभी तो जाकर ये निकलना चालू हो जाएगा तो ब्लड ग्लूकोज लेवल, ठीक है, इंक्रीज होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी और ऐसा होने से, ठीक है, मोटापा भी बढ़ सकता है। और बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है इसका, अब देखो, ठीक है, एक्ट एज इम्यूनोसप्रेसर। ये इम्यूनोसप्रेसर का काम करता है, यानी हमारी इम्यूनिटी को सप्रेस कर देता है। इसीलिए बहुत सारे ट्रीटमेंट में इसको यूज किया जाता है। भाई ऐसा ट्रीटमेंट जिसके अंदर, ठीक है, आपका इम्यूनिटी हाइपर हो जाए, तो उन सब केसों में इसको हम यूज करते हैं, ठीक है। तो कहां कहां यूज कर रहे हैं इसको आज की डेट में हम, सो इट इज यूज्ड इन, भाई इम्यूनोसप्रेसर है तो कहां कहां यूज कर सकते हैं इसको, अब देखो कहां कहां यूज कर सकते हैं इसको, हम भी ऑटोइम्यून डिसऑर्डर में यूज कर सकते हैं। ऑटो इम्यून क्यों कर सकते हैं, क्योंकि ऑटो इम्यून डिसऑर्डर इम्यूनिटी के हाइपर होने की वजह से होते हैं, यही दे देंगे। और कहां यूज कर सकते हैं इसको, ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन में। आप जानते हो ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन के अंदर इम्यूनोसप्रेसर दिए जाते हैं, तो कॉर्टिसोल दे सकते हैं हम बहुत इजीली। और कहां यूज कर सकते हैं भाई, एलर्जी के केस में, जो एलर्जिक केस हो जाते हैं, अचानक एस्थमेटिक अटैक पड़ते हैं एलर्जी की वजह से, तो कॉर्टिसोल दोगे तो कॉर्टिसोल क्या कर देगा, हाइपर, यूज्ड इन एलर्जी। और कहां यूज कर सकते हैं इसको, इन्फ्लामेशन, इन, इस तरह के लिख दो, एंटी एलर्जिक होते हैं, ठीक है, अच्छा लिख दो एलर्जी एंड इन्फ्लामेशन।
यानी ये एंटी एलर्जिक भी होते हैं और एंटी इंफ्लामेटरी भी होते हैं, ठीक है। यानी ऑटो इम्यून डिसऑर्डर में यूज करेंगे, ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन में, एलर्जी के केस में और इन्फ्लामेशन केस में। ये सारे के सारे केस कब होते हैं? जब आपका इम्यून सिस्टम हाइपर हो जाता है, क्योंकि इसकी प्रॉपर्टी क्या है? इम्यूनोसप्रेसर है, इसलिए इन सब केसों में इसको हम यूज कर सकते हैं। ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ाता है, एंटी स्ट्रेस हार्मोन है और स्टिमुलेश-, स्टिमुलेट करता है फॉर्मेशन ऑफ आरबीसी को। यानी समझ गए होगे कि इसका हाइपर सीक्रेशन कितना खतरनाक है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स आ गए जिनसे क्वेश्चन बनने की प्रोबेबिलिटी है, सारे क्वेश्चन यहां से आपको मिल जाएंगे। एनसीईआरटी पूरी है, एडिशनल सारे कंसेप्ट इसके अंदर हैं, सब कुछ है। अब बात करते हैं जोना रेटिकुलरिस। अगर हम जोना रेटिकुलरिस की बात करते हैं तो ये इनर लेयर है, जोना रेटिकुलरिस इनर लेयर है भाई। जोना रेटिकुलरिस की बात करते हैं, ये दो हार्मोन रिलीज करती है। अच्छा, पहले ग्रुप ऑफ हार्मोन लिख देते हैं इसका। ये रिलीज करती है बेटा, उसका मेन ग्रुप ऑफ हार्मोन है वो क्या है? सेक्स कॉर्टिकॉइड। भाई सब में बताया इसका सेक्स कॉर्टिकॉइड। अगर हम सेक्स कॉर्टिकॉइड्स की बात करते हैं तो सेक्स कॉर्टिकॉइड के अंदर मेन जो हार्मोन आते हैं वो दो हार्मोन है, ठीक है। एक फीमेल सेक्स हार्मोन, ठीक है, फीमेल सेक्स हार्मोन, यहां पर हम बात करेंगे, ठीक है, एस्ट्राडायोल, ठीक है, और मेल सेक्स हार्मोन जिनको एंड्रोजन बोलते हैं। कौन सा मेल सेक्स हार्मोन मेनली निकलता है यहां पर? D H E A, dehydroepiandrosterone. Mainly सबको पता होगा, ये हम बहुत जगह यूज करते हैं इसको, डिहाइड्री, डिहाइड्रो एपी एंडोस्ट्रॉन, ठीक है। Dehydroepiandrosterone is a male sex hormone, इसको हम एंड्रोजन बोलते हैं, और इसका अगर हाइपर सीक्रेशन हो गया तो ये तो बहुत सारे काम करता है, ठीक है। It is responsible for Body hair, pubic hair, ठीक है, fish, facial hair at puberty. जब प्यूबर्टी का टाइम आता है तो यही हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होता है इन सब के लिए, ठीक है, हाइपरसिक्रेशन रिस्पॉन्सिबल फॉर। देखो अब समझना मेरी बात, मैंने क्या क्या बताया कि ये बॉडी हेयर के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है। जब प्यूबर्टी के टाइम पर बॉडी हेयर होते हैं, प्यूबिक हेयर होते हैं, फेशियल हेयर आ जाते हैं, तो इन सब के लिए डी एच ई ए ही रिस्पॉन्सिबल होता है। तो कभी-कभी फीमेल, क्योंकि एड्रिनल ग्लैंड मेल में भी होते हैं, फीमेल में भी होते हैं, कभी-कभी फीमेल में भी इसका हाइपर सिक्रेशन हो जाने की वजह से, ठीक है, इस टाइप के हेयर्स फीमेल में भी, ठीक है, रिप्रेजेंट होते हैं at the time of puberty. समझ में आ गया होगा। सबसे इनर लेयर है, ठीक है, रे-, जोना रेटिकुलरिस बोलते हैं, सेक्स कॉर्टिकॉइड रिलीज करती है, मेनली टू सेक्स कॉर्टिकॉइड्स हैं इसके अंदर, ठीक है, एक मेल और एक फीमेल। जो फीमेल सेक्स कॉर्टिकॉइड हैं उनको हम क्या बोलते हैं, फीमेल सेक्स हार्मोन या एस्ट्राडायोल होता है, और मेल सेक्स हार्मोन के केस में एंड्रोजन्स होते हैं, डी एच ई ए, ठीक है, जो मेनली रिस्पॉन्सिबल होते हैं body hair, pubic hair, facial hair at the time of puberty. एकदम क्लियर, इससे बाहर कुछ भी नहीं मिलेगा, ठीक है। ये कंप्लीट हो गया। अब डिसऑर्डर में ध्यान रखना है आपको, जो सबसे इंपॉर्टेंट डिसऑर्डर है जिस पर क्वेश्चन सबसे ज्यादा आता है, very very important, Addison's disease. बस इतना याद कर लो, काम बन जाएगा। पर अगर आप थोड़ा सा चाहते हो एडिशनल सेफ साइड में, तो एक कुशिंग और कून सिंड्रोम भी याद कर सकते हो। क्वेश्चन इतना आएगा, हाइपोसिक्रेशन की वजह से कौन सा होता है, हाइपर की वजह से कौन सा होता है। Due to hyposecretion of mineralocorticoid and glucocorticoid, अगर आपकी बॉडी में दोनों का ही हाइपोसिक्रेशन हो रहा है तो एडिसन सिंड्रोम होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी। एनसीईआरटी ने इसको कहां दे रखा है, स्टार्टिंग में ही, ठीक है। और एनसीईआरटी देखोगे तो साफ-साफ दे रखा है यहां पर, ठीक है। अंडर प्रोडक्शन ऑफ हार्मोन, अगर हार्मोन अंडर प्रोडक्शन हो रहा है, प्रॉपर प्रोड्यूस नहीं हो रहा, ठीक है, एड्रिनल कॉर्टेक्स से, ठीक है, तो क्या होगा, कहीं ना कहीं मेटाबॉलिज्म पर इफेक्ट आएगा, वीकनेस आएगी, ठीक है, फटीग लीडिंग टू डिसीज। इन सब के लिए कौन सी डिसीज होती है, एडिसन्स डिसीज। तो एडिसन्स डिसीज पर क्वेश्चन आता है, इसीलिए एक क्वेश्चन आता है क्योंकि एनसीईआरटी ने इसको दे रखा है, ठीक है। चलो ये वाली बात तो क्लियर हो गई। और कुशिंग सिंड्रोम, कून सिंड्रोम, ठीक है, ये ध्यान रखना, Cushing due to hypersecretion of glucocorticoid और Conn syndrome due to hypersecretion of mineralocorticoids. बस इतना ही याद कर लो, ठीक है, बहुत ज्यादा नहीं बताऊंगा आपको, मोर देन सफिशिएंट नाम, due to hyper due to hypo, काम बन जाएगा, ठीक है।
लास्ट में जब चैप्टर फिनिश करूँगा तो इस सबको कंक्लूड करना। कंक्लूड क्या करोगे, आँखें बंद करके एक पेपर पर, ठीक है, पेपर पे भी कर सकते हो कि पहली ग्लैंड सर ने बताई थी पिट्यूटरी, सर ने डिसऑर्डर कौन से बताए थे, ठीक है, हाइपो की वजह से क्या था और हाइपर की वजह से क्या था। सेकंड ग्लैंड सर ने क्या बताई थी, हाइपो और हाइपर। थर्ड ग्लैंड क्या बताई थी, हाइपो या हाइपर। तो तीन चार ग्लैंड हैं जहाँ हाइपो हाइपर ध्यान रखने हैं आपको। पिट्यूटरी ग्रोथ हार्मोन, ठीक है, ठीक है। दूसरा हमने बताया था थायराइड और पैराथायराइड, वहाँ हाइपो हाइपर क्वेश्चन आता है, ठीक है। और इसके अलावा हमने फोर्थ ग्लैंड बताई आपको, ठीक है, एड्रिनल ग्लैंड, यहाँ हाइपो और हाइपर पे क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। भाई ये तीन चार ग्लैंड हैं जो थोड़ा ध्यान रखने हैं आपको, काम बन जाएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगेन कुछ क्वेश्चन है। In the giving diagram of adrenal gland the portion Y secrete, ये वाई पोर्शन है वो क्या सिक्रेट करता है, वाई पोर्शन की बात कर रहा हूँ, वाई पोर्शन क्या रिलीज कर रहा है, ठीक है। देखो मेडुला वाला पार्ट है भाई, मेडुला वाला पार्ट रिलीज करता है एपिनेफ्रिन, यस, नॉर एपिनेफ्रिन, ठीक है। देखो एपिनेफ्रिन नॉर एपिनेफ्रिन एक ही बात है, ठीक है। एपिनेफ्रिन को हम बोलते हैं एड्रेनलिन, इसको एपिनेफ्रिन भी बोल सकते हो, नॉर एपिनेफ्रिन मतलब नॉर एड्रेनलिन, इसलिए क्वेश्चन दिया थोड़ा समझ जाओगे। और इन दोनों को ही हम क्या बोलते हैं, कैटाकोलामाइंस बोलते हैं, ठीक है, कैटाकोलामाइंस। तो इसमें ऑप्शन क्या आएगा, ऑप्शन आएगा A B C, A B C, B वाला, समझ गए होगे। तो सिंपल एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन किस तरीके से बनते हैं वो हम आपको रिप्रेजेंट करने की कोशिश कर रहे हैं। फाइनली अच्छा एक क्वेश्चन और है, मार्क द मिसमैच, भाई मिसमैच ढूंढना है, ठीक है। एड्रेनलिन, एड्रेनलिन देखो, एड्रेनलिन की बात करते हैं, prepare for emergency, yes, adrenaline और adrenaline prepare for emergency. Cortisone, cortisone समझना मेरी बात, एक ही बात है, कॉर्टिसोल को ही कॉर्टिसोन भी बोलते हैं, ठीक है। ये क्या कर रहा है, general resistant to long term stress, yes. देखो मेन मैंने बताया कि ग्लूकोकॉर्टिकॉइड में मेन हार्मोन तो कॉर्टिसोल ही होता है, पर कॉर्टिसन भी वहाँ से निकलता है। कॉर्टिसोल को हाइड्रोक्सी कॉर्टिसन भी बोलते हैं, ध्यान रखना। काम सबका एक ही है जी। कैल्सिटोनिन क्या काम करता है, कैल्शियम होमियो, होमियोस्टेसिस, यस, कैल्शियम को मेंटेन करने का काम करता है calcitonin, thyrocalcitonin, TCT. Prolactin releasing hormone act on mammary gland, ना बेटा, प्रोलैक्टिन रिलीजिंग हार्मोन कहाँ पर एक्ट करते हैं, हाइपोथैलेम, हाइपोथैलेमस निकलते हैं, कहाँ रिलीज करते हैं, कहाँ एक्ट करते हैं, पिट्यूटरी। तो ये वाला रॉन्ग हो गया, कौन सा, डी वाला। तो डी वाला ध्यान रखना है, डी वाला रॉन्ग है। ऑप्शन क्या आ जाएगा यहाँ पर, फोर्थ, डी वाला ऑप्शन आ जाएगा। चलो अच्छा, टेस्टिस एंड ओवरी, फटाफट दो मिनट में सेट करता हूँ ब्रेन के अंदर टेस्टिस और ओवरी को। अगर टेस्टिस और ओवरी की बात करते हैं जो एनसीईआरटी में दे रखा है एकदम ब्रेन में, भाई ये तो पिट्यूटरी समझ ही रहे हो, पिट्यूटरी का एंटीरियर एंड। चलो पिट्यूटरी ग्लैंड समझ में आ गया, एंटीरियर ग्लैंड, एंटीरियर एंड, ठीक है। ये टेस्ट, ये हम बात करें टेस्टिस की, टेस्टिस की टीएस है, ट्रांसवर्स सेक्शन, ठीक है। अगर ट्रांसवर्स सेक्शन टेस्टिस का देखोगे तो टेस्टिस के अंदर सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल देखने को मिलते हैं। क्या देखने को मिलते हैं? सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स, ठीक है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल देखने को मिलते हैं। और इन सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में सर्टोली सेल होते हैं, इसके अलावा बेस पर लगे होते हैं स्पर्मेटोगोनिया जो स्पर्म का फॉर्मेशन करते हैं, spermatogonia responsible for formation of sperm, ठीक है। चलो सर्टोली सेल समझ में आ गए, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल समझ में आ गए। इसके अलावा यहां पर कुछ और भी सेल होते हैं, ठीक है, ये तो समझ में आ ही रहे हैं आपको। ये, ये, ये जो दिख रहे हैं आपको लिडिक सेल या इंटरस्टिशियल सेल है, ये कौन से हैं? लिडिक सेल या इंटरस्टिशियल सेल भी बोल सकते हो उनको। तो ये दो टाइप के सेल आपको टेस्टिस में देखने को मिलेंगे, ठीक है, लिडिक सेल, इंटरस्टिशियल सेल, ठीक है, और सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में सर्टोली सेल। एकदम क्लियर है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अच्छा एक चीज और ऐड कर देते हैं, स्पर्मेटोगोनिया और बता देते हैं, ये आपको दिख रहे हैं ये स्पर्मेटोगोनिया, ओहो, spermatogonia, seminiferous tubules, Sertoli cell, तीनों आपके सामने हैं, ठीक है। अब होता क्या है, कैसे कंट्रोल होता है, तो अब ये समझना है आपको कंट्रोल कैसे होता है, ठीक है। अब देखो भाई, एंटीरियर लोब से एक हार्मोन निकलता है, इसको बोलते हैं एफएसएच, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। समझा भी चुका हूं, मेल में एफएसएच किसको स्टिमुलेट करता है? सर्टोली सेल को। और मेल के केस में, ठीक है, यहां से एक हार्मोन और निकलता है, क्या बोलते हैं इस हार्मोन को? इस हार्मोन को बोलते हैं एलएच, एलएच ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। और इंटरस्टिशियल सेल को स्टिमुलेट कर रहा है, is called interstitial cell stimulating hormone. ये हार्मोन क्या काम करेगा? ये हार्मोन इन सेल को स्टिमुलेट करेगा। समझ में आ गया होगा। पिट्यूटरी के एंटीरियर लोब से एफएसएच भी निकलता है और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन भी निकलता है मेल के केस में, टेस्टिस के केस में। तो अब होगा क्या, सम-, समझना, स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। ये हार्मोन इसको स्टिमुलेट करेगा, तब जाकर के ये लिडिक सेल या इंटरस्टिशियल सेल रिलीज करते हैं। क्या रिलीज करते हैं? रिलीज टेस्टोस्टेरोन। बहुत सारे फंक्शन है टेस्टोस्टेरोन के, पर मेन फंक्शन क्या है टेस्टोस्टेरोन का? मेन फंक्शन है स्पर्मेटोजेनेसिस। मेन फंक्शन क्या है? स्पर्मेटोजेनेसिस को इंड्यूस करना। क्या अकेला कर लेता है स्पर्मेटोजेनेसिस को? ना, ये किसके संग मिलता है? With, with androgen binding protein. Androgen binding protein के साथ मिलकर के ये काम करता है। और एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन को कौन रिलीज करता है? सर्टोली सेल। तो सर्टोली सेल क्या क्या रिलीज करते हैं? ये रिलीज करते हैं ठीक है। एक तो स्पर्म मैच्योरेशन फैक्टर, और क्या रिलीज करते हैं, और इसके अलावा रिलीज करते हैं ये androgen binding protein etcetera etcetera. और भी बहुत सारी चीजें हैं जो हम रिप्रोडक्टिव सिस्टम में आपको पढ़ाते हैं, पर मेनली अभी हम बात कर रहे हैं यहां पर स्पर्म मैच्योरेशन फैक्टर और एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन के बारे में, ठीक है। तो एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन जो एंड्रोजन को बाइंड करके यानी टेस्टोस्टेरोन की कंसंट्रेशन बढ़ाती है at the time of puberty, ठीक है, एट प्यूबर्टी। जब आपका प्यूबर्टी वाला टाइम आता है तब ये मैकेनिज्म स्टार्ट होती है। कैसे होती है? पिट्यूटरी के एंटीरियर लोब से ये निकलते हैं, इसको स्टिमुलेट करते हैं टेस्टोस्टेरोन, और एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन को कौन बना रहा है? सर्टोली सेल। ये प्रोटीन क्या करेगी? इसकी अमाउंट को बढ़ाएगी और ये स्पर्मेटोजेनेसिस को इंड्यूस कर देगी। भाई स्पर्मेटोजेनेसिस स्टार्ट तो हो गई, पर मैच्योरेशन, मैच्योरेशन, तो मैच्योरेशन के लिए ये फैक्टर रिस्पॉन्सिबल होगा जो स्पर्म को मैच्योर करेगा, then formation of mature sperm, ठीक है। बस ये पूरी मैकेनिज्म ध्यान रखनी है। भाई टेस्टिस के अंदर सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होते हैं जिनके अंदर स्पर्मेटोगोनिया और सर्टोली सेल्स होते हैं, ठीक है। और बाहर के जो, जो कनेक्टिव टिश्यू है इसको स्ट्रोमल टिश्यू बोलते हैं, उनके अंदर लिडिक सेल, ठीक है, या इंटरस्टिशियल सेल्स होते हैं, ठीक है। तो पिट्यूटरी से दो हार्मोन निकलते हैं, L H F S H, function मैंने आगे भी पिट्यूटरी में बता दिया, फिर से अगेन बता दिया मैंने। तो एल एच इसको स्टिमुलेट करता है, एफ एस एच इसको, एल एच इसको स्टिमुलेट करके टेस्टोस्टेरोन रिलीज करवाता है, ठीक है, जो स्पर्मेटोजेनेसिस को इंड्यूस करता है विद द हेल्प ऑफ किसके साथ मिलकर के, एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन। और एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन कौन रिलीज करेगा? सर्टोली सेल। किससे स्टिमुलेशन से? एफएसएच। तब जाके स्पर्म मैच्योरेशन फैक्टर बनते हैं जो स्पर्म को मैच्योर करा करके इस मैकेनिज्म को कंप्लीट करते हैं, मेन फंक्शन, ठीक है। अब टेस्टोस्टेरोन के फंक्शन क्या-क्या हैं, क्या-क्या काम करता है टेस्टोस्टेरोन, ये आपको याद रखने हैं। ये क्या-क्या काम करता है? These hormone stimulate muscular growth, आप जानते हो जिम में इसलिए लोग यूज करते हैं। Growth of facial and axial hair, बता चुका हूं मैं आपको। एग्रेसिवनेस इसी की वजह से होती है। लो पिच ऑफ वॉइस इसी की वजह से होती है, ठीक है। और कहां प्ले इस रोल प्ले करते हैं, ठीक है, इनका और जो मैकेनिज्म है अभी बताया, जो मेन रोल है स्पर्मेटोजेनेसिस, अभी समझा के चुका हूं मैं आपको, ठीक है। इसके अलावा जो एंड्रोजन होते हैं वो हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम को एक्टिवेट करते हैं और इन्फ्लुएंस करते हैं, मतलब हमारे लिम्बिक सिस्टम को। मेल सेक्सुअल बिहेवियर जिसको बोलते हैं लेबिडो, लेबिडो मेल सेक्सुअल बिहेवियर, क्योंकि ये हार्मोन कहीं ना कहीं हमारे लिम्बिक सिस्टम को इंटरेक्ट करके लेबिडो मेल सेक्सुअल बिहेवियर के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है। These हार्मोन प्रोड्यूस एनाबॉलिक यानी सिंथेटिक, एनाबॉलिक मतलब बनना, anabolic effect on protein and carbohydrate metabolism. यानी जब भी आप जिम जाते हो तो देखा होगा आजकल बहुत कम टाइम में लोग बॉडी बिल्डिंग कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि वो स्टेरॉइड लेते हैं। स्टेरॉइड का मतलब यही anabolic steroid like D H E A types of androgen, ठीक है, जो क्या करते हैं हमारी बॉडी में, ठीक है, मस्कुलरिटी को बढ़ाने का काम करते हैं। समझ ही गए होगे। तो ये फंक्शन ध्यान रखने हैं आपको, बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है और बहुत क्वेश्चन इस पर बनते भी हैं। कंसेप्ट मैंने एकदम क्लियर करा दिया, कोई डाउट नहीं होगा। फाइनली हम बात करते हैं ओवरी। ओवरी क्या काम कर रही है भाई? सेम ओवरी के अंदर भी वही मैकेनिज्म हो रही है। अब देखो ओवरी में क्या हो रहा है। ओवरी के अंदर अगर हम बात करते हैं तो आप जानते हो भाई यहाँ क्या होते हैं, फॉलिकल्स होते हैं। ये मैच्योर होते हैं, प्राइमरी फॉलिकल बनता है, और मैच्योर होते हैं सेकेंडरी फॉलिकल बनता है, और मैच्योर होते हैं टर्शरी फॉलिकल बनता है। और यही टर्शरी फॉलिकल ग्राफियन फॉलिकल में कन्वर्ट होता है, जिसका क्या हो जाता है, ओव्यूलेशन। आप समझो, ठीक है। तो ये क्या है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, ग्राफियन फॉलिकल, ठीक है। ये सारे फॉलिकल, ये सब क्या है, ऑल आर फॉलिकल्स। और ये सारे फॉलिकल कौन सा हार्मोन रिलीज करते हैं, ये रिलीज करते हैं, ध्यान रखना, रिलीज एस्ट्रोजन। रिप्रोडक्टिव सिस्टम में पूरी मैकेनिज्म है इसकी, वही समझ में आएगा, पर यहां बेसिक समझा रहा हूं, ठीक है। सारे क्या है, फॉलिकल्स हैं। तो अब इन फॉलिकल को स्टेज में लाने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है, कौन मैच्योर करता है? तो पिट्यूटरी के एंटीरियर लोब से हार्मोन निकलता है F S H, F S H in case of female. तो एफ एस एच क्या काम करता है, इन फॉलिकल को स्टिमुलेट करता है, किसके लिए, मैच्योर होने के लिए, primary follicle, secondary follicle, tertiary follicle and Graafian follicle, ठीक है। तब जाकर के जब, समझना मेरी बात, आगे जाकर के यही, यही दिखा देते हैं, चलो आगे जाकर के यही एंटीरियर लोब एक हार्मोन और रिलीज करता है, उस हार्मोन को बोलते हैं क्या, उस हार्मोन को बोलते हैं L H, L H, luteinizing hormone. और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन क्या काम कराता है, इसका ओव्यूलेशन। ये क्या करा रहा है, ओव्यूलेशन। ये ओव्यूलेशन हो गया, ये फॉलिकल इसकी मेम्ब्रेन से फ्यूज हो गए और फॉलिकल के अंदर सेकेंडरी oocyte कहां चला गया, बाहर, सेकेंडरी oocyte।
सेकेंडरी oocyte कहां गया बेटा? सेकेंडरी oocyte बाहर गया फैलोपियन ट्यूब के अंदर, और अंदर क्या रह गया? अंदर रप्चर्ड फॉलिकल रह गया, रप्चर्ड फॉलिकल जो आगे जाकर के एक ग्लैंड में कन्वर्ट होता है, इसको बोलते हैं कॉर्पस ल्यूटियम। और जब डीजनरेट कर जाता है तो बन जाता है कॉर्पस एल्बाइकेंस। और इसको मेंटेन करने के लिए कौन सा हार्मोन होता है? LH, luteinizing hormone, luteinizing hormone. यही हार्मोन इसको मेंटेन करने का भी काम करता है, ओव्यूलेशन का भी काम करता है। ओव्यूलेशन तो समझते ही होगे, ग्राफिन फॉलिकल का रप्चर होकर के सेकेंडरी oocyte का बाहर निकल जाना, ठीक है। और इसी हार्मोन की वजह से जहां ग्लैंड बनती है, क्या बोलते हैं इसको? Corpus luteum. Corpus luteum act as endocrine gland, ये क्या है? एंडोक्राइन ग्लैंड की तरह वर्क करेगी। और क्या रिलीज करती है? ये रिलीज करती है mainly progesterone, estrogen etcetera, inhibin etcetera, ठीक है, मेनली प्रोजेस्ट्रॉन। तो ध्यान रखना है, corpus luteum act as endocrine gland, जो प्रोजेस्ट्रॉन, एस्ट्रोजन, इनहिबिन एटसेट्रा, ठीक है, बहुत सारे हार्मोन में मेनली प्रोजेस्ट्रॉन को रिलीज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। जब ये डीजनरेट कर जाता है तो बन जाता है corpus albicans, corpus albicans, white body, albino मतलब व्हाइट, डीजनरेट कर गया, ठीक है। तो ये ओवरी का केस है। अब एफएसएच और एलएच क्या कर रहे हैं? एफएसएच का काम क्या है यहाँ पर? फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन मैं बता भी चुका हूं। एफएसएच का काम क्या है बेटा? फॉलिकल को स्टिमुलेट करना और एस्ट्रोजन के लेवल को इंक्रीज करना, फंक्शन लिखाया था मैंने। एलएच क्या काम करता है? पहला काम करता है ओव्यूलेशन, ओव्यूलेशन कराता है। दूसरा काम क्या करता है? Formation of corpus luteum, corpus luteum का फॉर्मेशन करता है। तीसरा काम क्या करता है? Maintain corpus luteum, corpus luteum को मेंटेन भी कर रहा है। और क्या काम कर रहा है ये? प्रोजेस्ट्रॉन, एस्ट्रोजन जैसे हार्मोन के सिक्रेशन को भी इंड्यूस करता है। क्लियर है? बिल्कुल एकदम सारे फंक्शन क्लियर हैं। अब बात आती है यहां पर जो फीमेल सेक्स हार्मोन है एस्ट्रोजन, इसका वर्क क्या है? अगेन एनसीईआरटी की लाइन, ये आपको ध्यान रखनी होगी एनसीईआरटी की लाइन, ठीक है। क्या काम करता है, मेन फंक्शन क्या है? एक तो फीमेल सेकेंडरी सेक्सुअल जो ऑर्गन होते हैं बेटा उनका डेवलपमेंट, वहां पर मेल सेकेंडरी सेक्सुअल ऑर्गन या female secondary sexual organ, development of growth of ovarian follicle, appearance of female, ठीक है, secondary sex character like high pitch of voice, ठीक है, मेमोरी ग्लैंड का development. Estrogen also regulate the female sexual behaviour, और फीमेल सेक्सुअल बिहेवियर को लेबिडो नहीं बोलते, मेल सेक्सुअल, ठीक है, उसको लेबिडो टर्म यूज करते हैं। इसके अलावा प्रोजेस्ट्रॉन क्या काम करता है? ये तो एस्ट्रोजन की बात थी। अगर हम प्रोजेस्ट्रॉन की बात करते हैं, आपको बता भी चुके हैं और हम बताएंगे भी अभी रिप्रोडक्शन में, प्रोजेस्ट्रॉन मेनली प्रेगनेंसी को मेंटेन करता है, support the pregnancy. Progesterone also act on the भाई मेमोरी ग्लैंड पर भी वर्क करता है, उनके डेवलपमेंट के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है, जिनके अंदर वो एल्वुलाई का फॉर्मेशन करके ठीक है, sac like structure which store milk and milk secretion, ठीक है, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल, मेनली ये मैमरी ग्लैंड के डेवलपमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल है। मिल्क फॉर्मेशन सिक्रेशन के लिए तो पिट्यूटरी के हार्मोन है, ठीक है। मेनली मैमरी ग्लैंड के डेवलपमेंट के लिए ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, क्योंकि मैमरी ग्लैंड का development at the time of puberty होता है, एस्ट्रोजन करेगा, एट द टाइम ऑफ, ठीक है, प्रेगनेंसी होता है, प्रोजेस्ट्रॉन करेगा, और after birth PRL prolactin hormone करेगा। तीनों के अलग-अलग टाइम है और करते एक ही काम है, डेवलपमेंट ऑफ मैमरी ग्लैंड। चलो ये भी क्लियर है, इसमें कोई डाउट है ही नहीं। अब ये मैं पढ़ा चुका हूं पूरे लास्ट Chapters में आपको कि और इसके अलावा कौन-कौन से ऑर्गन हैं जो हार्मोन रिलीज करते हैं। बताया था मैंने आपको एएनएफ एक्सक्रीटरी सिस्टम के अंदर, ठीक है, जो wall of atrium, atria, heart के एट्रिया की वॉल से रिलीज होता है, जो ब्लड प्रेशर को कम करने का काम करता है, रास का अपोज है, ठीक है। फिर बताया था मैंने जक्स्ट्रा ग्लोमेरुलर सेल जो किडनी के अंदर होते हैं, जेजी सेल किडनी के अंदर, जो एरेथ्रोपोइटिन हार्मोन रिलीज करके एरेथ्रोपोइसिस को कंट्रोल करते हैं, फॉर्मेशन ऑफ आरबीसी। जब मैंने डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ाया था तब आपको बताया था कि गैस्ट्रिन हार्मोन स्टमक से निकलता है, गैस्ट्रिक जूस के सिक्रेशन को कंट्रोल करता है, सिक्रेटिन हार्मोन, कोलिसिस्टोकाइनिन और गैस्ट्रिक इनहिबिटरी पेप्टाइड जीआईपी, ठीक है। तो सिक्रेटिन ध्यान रखना है, सिक्रेटिन हार्मोन भी आपकी ड्यूडेनम से निकलता है, ये ड्यूडेनम से निकलने वाले हार्मोन है जो आपके गैस्ट्रिक सिक्रेशन को रेगुलेट करते हैं। सिक्रेटिन एक तो जीआईपी की तरह वर्क करता है, जीआईपी का काम क्या है, गैस्ट्रिक इनहिबिटरी पेप्टाइड, यानी गैस्ट्रिक सिक्रेशन और कॉन्ट्रैक्शन को इनहिबिट करता है। तो सिक्रेटिन भी ये काम करता है। सिक्रेटिन का एक काम और है, ठीक है, चलो मैं लिख देता हूं, थोड़ा सा समझा देता हूं। गैस्ट्रिन, गैस्ट्रिन हार्मोन क्या काम, काम, क्या काम करता है बेटा, ये increase secretion of gastric juice, gastric, ठीक है। सिक्रेटिन क्या काम कर रहा है, सिक्रेटिन दो काम करता है, एक तो ये इनहिबिट भी करता है, इनहिबिट एचसीएल सिक्रेशन को और गैस्ट्रिक मोटिलिटी, और स्टिमुलेट भी करता है secretion of एल्कलाइन फ्लूइड कहां से, ठीक है, लिवर मतलब बाइल की बात कर रहे हैं, और पेनक्रियाज, पेनक्रियाज और लिवर से, यानी लिवर से बाइल जूस और पेनक्रियाटिक जूस, पेनक्रियाटिक जूस में सिर्फ एल्कलाइन फ्लूइड के सिक्रेशन को स्टिमुलेट करता है और कुछ नहीं। अब सीसी के नाम ही है, सीसी के कोलिसिस्टोकाइनिन, सीसी के कोलिसिस्टोकाइनिन, ये दो काम करेगा, एक तो बाइल जूस और पेनक्रियाटिक जूस। ये बाइल जूस और पेनक्रियाटिक जूस के सिक्रेशन को कंट्रोल करता है, स्टिमुलेट करता है। ये एल्कलाइन फ्लूइड को सिक्रेशन को स्टिमुलेट करता है और एचसीएल और गैस्ट्रिक जूस सिक्रेशन को इनहिबिट करता है, ठीक है। और अगर मैं बात करता हूं जीआईपी, गैस्ट्रिक इनहिबिटरी पेप्टाइड, तो उसका एक ही काम है, जीआईपी का काम तो अकेला यही है, जीआईपी। तो जीआईपी क्या काम करता है, ये एचसीएल और गैस्ट्रिन, गैस्ट्रिक जूस के सिक्रेशन को इनहिबिट करता है, गैस्ट्रिक मोटिलिटी को इनहिबिट करता है, ठीक है, गैस्ट्रिक मोटिलिटी को इनहिबिट करता है, ठीक है। जीआईपी का एक ही काम है, पर सिक्रेटिन का ये भी काम है और ये भी काम है। सीसी के इसका काम इनको सिक्रेशन करना है, गैस्ट्रिन का काम increase secretion of gastric juice. तो ये सबके मैंने फंक्शन लिख दिए हैं जो हम डाइजेस्टिव सिस्टम में ऑलरेडी पढ़ा चुके होते हैं, ठीक है। चलो बस कंप्लीट है आपका, ठीक है, आगे चलते हैं। अब बहुत इंपॉर्टेंट है मैकेनिज्म ऑफ हार्मोन एक्शन, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। अब दो टाइप के हार्मोन होते हैं हमारी बॉडी में, एक प्राइमरी मैसेंजर और एक सेकेंडरी मैसेंजर। समझना, प्राइमरी जितने भी हमारे हार्मोन हैं सबको हम प्राइमरी मैसेंजर बोलते हैं, पर कुछ सेकेंडरी मैसेंजर भी होते हैं जो सेल के अंदर होते हैं। समझना मेरी बात, जो सेल के अंदर होते हैं वो सेकेंडरी मैसेंजर है, जो सेल के बाहर हैं, सेल के बीच में, ठीक है, मैसेंजिंग का काम करते हैं वो प्राइमरी मैसेंजर हैं। तो प्राइमरी मैसेंजर कौन होते हैं भाई? प्राइमरी मैसेंजर की बात करते हैं तो हार्मोन्स की बात कर रहे हैं, हार्मोन्स की बात कर रहे हैं। तो यहां पर और हार्मोन्स की बात कर रहे हैं हम, समझना, ओहो, अगर हम यहां पर हार्मोन्स की बात कर रहे हैं तो समझना प्राइमरी मैसेंजर यानी हार्मोन्स। तो यहां पर हार्मोन्स दो टाइप के हो सकते हैं, एक लिपिड सॉल्युबल और एक वाटर सॉल्युबल। भाई हार्मोन क्या है? मैसेंजर है, सिग्नल को लेकर के जाएगा। जो लिपिड सॉल्युबल हार्मोन होते हैं वो मेनली स्टेरॉइड्स होते हैं। कौन होते हैं? स्टेरॉइड्स। और आप जानते हैं स्टेरॉइड की बात करते हैं, सेक्स हार्मोन भी स्टेरॉइड हैं, और एड्रिनल कॉर्टेक्स ये भी स्टेरॉइड्स हैं, ठीक है। इसके अलावा हम लिपिड सॉल्युबल की बात करते हैं, थायरोक्सिन।
टी थ्री और टी फोर, ये भी लिपिड सॉल्युबल होते हैं पर स्टेरॉइड्स नहीं होते, ठीक है। वाटर सॉल्युबल की बात करते हैं तो वाटर सॉल्युबल में प्रोटीन, पेप्टाइड, अमाइनो एसिड, ये सारे हार्मोन जो प्रोटीन, पेप्टाइड, अमाइनो एसिड से मिलकर बने होते हैं, सारे वाटर सॉल्युबल होते हैं। लिपिड सॉल्युबल में थायरोक्सिन आ जाएगा और स्टेरॉइड्स आ जाएंगे। स्टेरॉइड में सेक्स हार्मोन और एड्रिनल कॉर्टेक्स के हार्मोन आ जाएंगे, खत्म बस। जितने भी लिपिड सॉल्युबल हार्मोन होते हैं बेटा, इनके रिसेप्टर कहाँ होते हैं? जितने भी लिपिड सॉल्युबल हार्मोन होते हैं इनके रिसेप्टर सीधे सेल के अंदर होते हैं, या तो डीएनए के अंदर भी हो सकते हैं या साइटोप्लाज्मिक रिसेप्टर भी होते हैं, पर आपके सिलेबस में नहीं है इसलिए नहीं बताया मैंने। तो डीएनए के अंदर डायरेक्टली रिसेप्टर लगे होते हैं, सीधे जाते हैं, क्योंकि लिपिड सॉल्युबल हैं, लिपिड मेम्ब्रेन को आसानी से क्रॉस कर जाएंगे, ठीक है। तो इनके रिसेप्टर कहां पर होंगे? सेल के अंदर। जबकि वाटर सॉल्युबल इनके रिसेप्टर कहां होंगे? वाटर सॉल्युबल के, सॉल्युबल के ये लिपिड मेम्ब्रेन के ऊपर लगे होते हैं यहां पर, ठीक है। तो समझना मेरी बात, अगर हम रिसेप्टर्स की बात करते हैं तो ये कहां पर है? आप बोलोगे इंट्रासेलुलर रिसेप्टर्स, या ऐसे भी बोल सकते हो DNA bounded receptor, DNA bounded receptors, ठीक है। जबकि यहां बात करते हैं, यहां क्या है? एक्स्ट्रा सेलुलर, एक्स्ट्रा सेलुलर या मेम्ब्रेन बाउंडेड रिसेप्टर। ये क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन आएगा बताओ इनमें से वो कौन से हार्मोन हैं, ठीक है, जिनके रिसेप्टर मेम्ब्रेन बाउंडेड होते हैं। समझ जाना, वाटर सॉल्युबल ढूंढने हैं आपको, प्रोटीन, पेप्टाइड या अमाइनो एसिड नेचर के ढूंढने हैं आपको, ठीक है। अगर आपको लिपिड सॉल्युबल नेचर के हार्मोन मिलते हैं तो समझ जाना ये डीएनए बाउंडेड हैं या इंट्रासेलुलर रिसेप्टर्स होते हैं इनके। तो एक बात तो समझ में आ गई, ये क्वेश्चन तो यही बनेगा। ट्रिक मैंने बता दी है, लिपिड सॉल्युबल में स्टेरॉइड्स आते हैं और थायरोक्सिन आता है, स्टेरॉइड में सेक्स हार्मोन आते हैं, एड्रेनल कॉर्टेक्स के हार्मोन आते हैं, खेल खत्म, ठीक है। Remaining protein, peptide, amino acid के होते हैं, ये एक्स्ट्रा सेलुलर या मेम्ब्रेन बाउंडेड रिसेप्टर्स होते हैं। अब क्वेश्चन आएगा इनमें से वो कौन से हार्मोन है जिनको सेकेंडरी मैसेंजर की रिक्वायरमेंट होती है? जितने भी वाटर सॉल्युबल हैं, क्योंकि वो अंदर नहीं जा सकते, सिग्नल तो यहां तक पहुंचाना है, ये डायरेक्ट पहुंचा सकते हैं, ये नहीं पहुंचा सकते, ये मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं कर पाएंगे, सिग्नल अपना यहीं तक ही लेकर के आएंगे। तो आगे मैसेंजर मैसेज कौन लेके जाएगा? सेकेंडरी मैसेंजर। आगे इनको जरूरत किसकी पड़ेगी? इनको जरूरत पड़ेगी सेकेंडरी मैसेंजर की जरूरत पड़ेगी। अब सेकेंडरी मैसेंजर्स कौन कौन से हो सकते हैं? सेकेंडरी मैसेंजर में ध्यान रखना आपको, साइक्लिक Cyclic A M P secondary messenger है, cyclic G M P secondary messenger है, कैल्शियम आयन सेकेंडरी मैसेंजर होते हैं। इसके अलावा इनोसिटॉल ट्राइफॉस्फेट I P three ये भी सेकेंडरी मैसेंजर है। तो ये सारे के सारे कौन है बेटा? ये सारे के सारे सेकेंडरी मैसेंजर्स हैं। ये सेकेंडरी मैसेंजर्स अगर समझना प्रोटीन वाला कंसेप्ट आएगा तो डायरेक्टली प्रोटीन वाले हार्मोन अंदर नहीं आ सकते। ये सेकेंडरी मैसेंजर सिग्नल को कहां लेके जाएंगे? ये न्यूक्लियस के पास या साइटोसोल के पास सिग्नल को लेकर के जाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे, ठीक है। जहां भी इसके रिसेप्टर होंगे भाई साइटोसोल में भी हो सकते हैं इनके और न्यूक्लियस के पास भी होते हैं। यानी सिग्नल को फर्दर लेके जाने का काम कौन करेंगे? सेकेंडरी मैसेंजर, क्योंकि इनकी रिस्ट्रिक्शन है, ये इस लिपिड मेम्ब्रेन को क्रॉस करने में अनकैपेबल हैं, क्योंकि इनके एक्स्ट्रा सेलुलर या मेम्ब्रेन बाउंडेड रिसेप्टर्स होते हैं, ठीक है। तो अब जब सिग्नल जाएगा, मिली हार्मोन का कर क्या रहे हैं भाई? सिग्नल को पहुंचा रहे हैं। कहां पर? डीएनए के पास तक। क्योंकि डीएनए क्या काम करेगा भाई? डीएनए आप जानते हो, डीएनए से क्या बनेगा? आरएनए। डीएनए से क्या बनना है? डीएनए से आरएनए बनना है, मैसेंजर आरएनए, एमआरएनए। और ये एमआरएनए कहां आएगा? साइटोसोल में आएगा। साइटोसोल में आएगा तो इस एमआरएनए से क्या बनेगा? इस एमआरएनए से आप समझ गए प्रोटीन का फॉर्मेशन होगा राइबोसोम की बाइंडिंग से, ठीक है, यानी फॉर्मेशन ऑफ प्रोटीन। और फिर क्या होगा? फंक्शन ऑफ प्रोटीन। बस ये काम आपका कंप्लीट हो गया। तो आप एक्शन मैकेनिज्म समझ में आएगी बेटा कि टू टाइप के हार्मोन है, यानी प्राइमरी मैसेंजर्स, वाटर सॉल्युबल और लिपिड सॉल्युबल। तो जितने भी जितने भी वाटर सॉल्युबल जितने भी वाटर सॉल्युबल हार्मोन होते हैं, ध्यान रखना, जितने भी वाटर सॉल्युबल हार्मोन होते हैं उनके रिसेप्टर कहां होते हैं? मेम्ब्रेन पर। और जितने भी लिपिड सॉल्युबल रिसेप्टर्स होते हैं उनके रिसेप्टर्स कहां होते हैं भाई? डीएनए के ऊपर। भाई मेम्ब्रेन बाउंडेड रिसेप्टर या डीएनए बाउंडेड रिसेप्टर्स, या तो कोई डाउट होना ही नहीं चाहिए आपको, ठीक है। लिपिड सॉल्युबल डायरेक्ट डीएनए के पास जाएंगे, वाटर सॉल्युबल पहले मेम्ब्रेन पे जाएंगे, फिर सेकेंडरी मैसेंजर एक्टिवेट करेंगे, फिर उनके सिग्नल को सेकेंडरी मैसेंजर लेके जाएंगे, ठीक है। तो बस सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है, कोई दिक्कत आएगी नहीं आपको। एक्स्ट्रा सेलुलर डीएनए, मतलब इसमें सब कुछ आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, कंप्लीट मैकेनिज्म। अब ये ध्यान रखना है आपको कि नेचर ऑफ हार्मोन की अगर बात करते हैं तो पेप्टाइडल हार्मोन कौन कौन से होते हैं, ऐसे याद रखना, ट्रिक मैं बता दे रहा हूं आपको, बहुत दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। स्टेरॉइडल हार्मोन कौन से हैं ध्यान रखना आपको। स्टेरॉइडल हार्मोन एक तो एड्रिनल कॉर्टेक्स के सारे हार्मोन स्टेरॉइडल हैं, इसके अलावा और स्टेरॉइडल कौन है? सेक्स हार्मोन स्टेरॉइडल हैं। इसको छोड़ करके ऑल आर प्रोटीन नेचर के। अब प्रोटीन में भी पेप्टाइड नेचर के भी हो सकते हैं, ठीक है, पॉलीपेप्टाइड नेचर के भी हो सकते हैं, प्रोटीन हार्मोन भी हो सकते हैं, जैसे अब सब आ गए, insulin, glucagon, pituitary hormone, hypothalamic hormone etcetera. Steroidal nature में बताया मैंने क्या क्या, एक तो सेक्स हार्मोन, जैसे टेस्टोस्टेरोन सेक्स हार्मोन है, एस्ट्राडायोल सेक्स हार्मोन है, ठीक है, प्रोजेस्ट्रॉन उसी में आ गया, कॉर्टिसोल यानी कॉर्टेक्स के सारे हार्मोन स्टेरॉइड नेचर के होते हैं, ठीक है। आयोडोनेटेड फॉर्म मैंने सिर्फ दो ही बताई है आपको, T three T four, T three and T four, जो लिपिड सॉल्युबिलिटी दिखाती हैं। और अमाइनो एसिड नेचर एक ही है, एपिनेफ्रिन, अमाइनो एसिड एक ही है, एपिनेफ्रिन क्वेश्चन बनता है, epinephrine norepinephrine both are amino acid nature, तभी तो उनको कैटाकोलामाइन बोला हमने, ठीक है। तो यहां तक की बात क्लियर होगी, नेचर हमें ध्यान रखना है तो आप इजीली पता कर पाओगे। तो जितने भी स्टेरॉइड नेचर के हैं और या इन दोनों, इन दोनों के रिसेप्टर कहां होंगे, इन दोनों के रिसेप्टर डीएनए के पास होंगे, जबकि नीचे और ऊपर वाले के रिसेप्टर्स कहां होंगे, ये मेम्ब्रेन बाउंडेड रिसेप्टर्स होंगे। तो आइडेंटिफाई कर पाओगे किसके केस में सेकेंडरी मैसेंजर की रिक्वायरमेंट होगी, भाई पेप्टाइड, पॉलीपेप्टाइड, प्रोटीन और अमाइनो एसिड जितने भी हार्मोन होते हैं इनके केस में आपको रिक्वायरमेंट होगी किसकी, इसमें केस में रिक्वायरमेंट होगी आपको, ठीक है, सेकेंडरी मैसेंजर्स की। ये कंसेप्ट एकदम क्लियर हो गया आपको। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, ये एनसीईआरटी ने एग्जांपल दे रखे हैं, जैसे यहां बात कर रखी है मेम्ब्रेन बाउंडेड एफएसएच, भाई एंटीरियर पिट्यूटरी का हार्मोन है, ठीक है, वाटर सॉल्युबल होगा, मेम्ब्रेन से बाउंड करेगा, रिस्पॉन्स देगा। इसके रिस्पॉन्स में कौन बनेगा, सेकेंडरी मैसेंजर बनेंगे। सेकेंडरी मैसेंजर क्या करेंगे, biochemical response, very important. Biochemical response में होता क्या है, फॉर्मेशन ऑफ प्रोटीन। बायोकेमिकल का मतलब क्या है, फॉर्मेशन ऑफ प्रोटीन। और फिजियोलॉजिकल का मतलब क्या होता है, फिजियोलॉजिकल का मतलब फंक्शन ऑफ प्रोटीन। अभी समझाया था मैंने, यहां फिजियोलॉजिकल टर्म आ गया मतलब फंक्शन ऑफ प्रोटीन की बात आ गई, फंक्शन ऑफ प्रोटीन। तो formation of protein and function of protein, भाई इसे बाइंड करेगा साइक्लिक एएमपी, कैल्शियम एक्टिवेट होंगे, बायोकेमिकल रिस्पॉन्स का मतलब है प्रोटीन बनेगी, प्रोटीन का काम क्या है भाई, डेवलपमेंट ऑफ, ठीक है, क्या करना, फॉलिकुलर डेवलपमेंट, भाई एफएसएच का काम ही होता है follicular development, follicular development start हो जाएगा, ठीक है, समझ में आया होगा। आगे देखो एक स्टेरॉइडल का भी एग्जांपल दे रखा है। अगर स्टेरॉइडल हार्मोन होगा तो सिग्नल सीधे कहां जाएंगे इसके, डीएनए के पास, ठीक है। हार्मोन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बन गया तो पहले क्या होगा, formation of protein. Formation of protein का मतलब क्या हो गया, बायोकेमिकल, बायोकेमिकल रिस्पॉन्स। और फिर क्या, physiological response, function of protein.
एकदम क्लियर कट करके आप मतलब रट्टा नहीं मारना, हर चीज समझनी है, है क्या बायोकेमिकल रिस्पॉन्स और फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स भी बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, तो वो कंफ्यूजन भी अब आपके नहीं रहेगा। कुछ क्वेश्चंस हैं, all of the following group of hormone act through the following way. भाई ये वे दिखा रखा है, समझना पड़ेगा डी क्या दिखा रहे हैं, ये स्टेरॉइडल नेचर वाला हार्मोन दिखा रहे हैं, डायरेक्टली एंटर कर रहा है, ठीक है। मैकेनिज्म एक्सेप्ट एक नहीं है, अब देखो जो नहीं है वो टोटल प्रोटीन वाले होंगे भाई। कॉर्टिसोल ये तो स्टेरॉइडल नेचर का हो गया, तो ये तो होगा ही नहीं। ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स ये भी स्टेरॉइडल नेचर के हो गए, ठीक है, सॉरी एक्सेप्ट, हाँ बिल्कुल सही, एक्सेप्ट ढूंढना है जो प्रोटीन नेचर का होगा। टेस्टोस्टेरोन, ठीक है, स्टेरॉइडल नेचर का हो गया, ठीक है, यही गलत हो गया आगे। प्रोलैक्टिन प्रोटीन है, इंसुलिन प्रोटीन है, ऑक्सीटोसिन प्रोटीन है, यानी इसको छोड़ करके एक्सेप्ट, इसको छोड़ करके ये तीनों के तीनों बेटा इस मैकेनिज्म को फॉलो करेंगे, ए बी सी इसको फॉलो करेंगे। पूछा क्या एक्सेप्ट, एक्सेप्ट डी, डी में तीनों ही प्रोटीन नेचर के हैं जो इस मैकेनिज्म को फॉलो नहीं करेंगे। समझ गए होंगे, ऐसे क्वेश्चन आएँगे आपको। Following is the diagrammatically representation of mechanism of the hormonal action, which of the following set of hormone represent performing giving. अब ये पूछ रहे हैं कि इनमें कौन से हार्मोन है जो इसको परफॉर्म करेंगे, यानी प्रोटीन नेचर के हार्मोन ढूँढने हैं आपको। तो एफएसएच प्रोटीन है, एलएच प्रोटीन है, एस्ट्राडायोल प्रोटीन नहीं है, इंसुलिन प्रोटीन है, एड्रेनालिन नॉर एड्रेनालिन प्रोटीन है, एफएसएच प्रोटीन है, तो यही हो गया। फिर भी आगे देख लेते हैं, प्रोलैक्टिन प्रोटीन है, ठीक है, नॉर एड्रेनालिन, एड्रेनालिन प्रोटीन है, पर टेस्टोस्टेरोन प्रोटीन नहीं है, कॉर्टिसोल प्रोटीन नहीं है, यानी ओनली एक ही है, इसमें सारे प्रोटीन है, कौन से, बी। समझ गए होगे, तो बी इस मैकेनिज्म को फॉलो करने वाले हैं। तो ये बहुत बेहतरीन तरीके से बेटा मैंने हार्मोन आपके ब्रेन में सेट करने की कोशिश की है, बहुत बेहतरीन तरीके से, ठीक है, पूरा दम लगा करके कंटिन्यूटी के अंदर, तो समझ में आया होगा। पर हम साथ साथ में कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी डिस्कस कर लेते हैं, कुछ कंसेप्चुअल क्वेश्चन तो हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है, ऑलरेडी कुछ प्रीवियस ईयर को देख लेते हैं। Which of the following hormone can play a significant role in osteoporosis? पता होगा आपको ऑस्टियोपोरोसिस का कंसेप्ट बहुत मस्त कंसेप्ट है, ठीक है। यहां पर होता क्या है, जो पैराथायराइड ग्लैंड रिलीज करती है पीटीएच, पीटीएच, और ये पीटीएच हार्मोन क्या करता है, ये सिग्नल को लेके जाता है, ये किसको स्टिमुलेट करता है, ये स्टिमुलेट करता है ऑस्टियोक्लास्ट, ठीक है, जो क्या करते हैं बोन का ब्रेकडाउन, ठीक है, ब्रेकडाउन ऑफ बोन, इसको बोलते हैं रिजॉर्प्शन ऑफ बोन, बोन का टूटना, रिजॉर्प्शन, ठीक है, रिजॉर्प्शन ऑफ बोन। तो ये मैकेनिज्म होती है इस तरीके से, ये एक ब्लड कैल्शियम लेवल बढ़ाता है, ठीक, क्या करके इस तरीके से। ये पीटीएच करता क्या है, इंक्रीज ब्लड कैल्शियम लेवल। चलो कैसे बढ़ाएगा आपके सामने, ऑस्टियोक्लास्ट को एक्टिवेट करेगा। ऑस्टियोक्लास्ट क्या होते हैं, मैक्रोफेज होते हैं, जिसकी वजह से बोन का ब्रेकडाउन स्टार्ट हो जाता है और ये मैकेनिज्म होती रहती है, ठीक है। पर फीमेल के पास उसका प्रोटेक्टिंग हार्मोन होता है एस्ट्रोजन। एस्ट्रोजन, एस्ट्रोजन इन ऑस्टियोक्लास्ट को सप्रेस करके रखता है। क्या करके रखता है, सप्रेस। इससे क्या होगा भाई, जब तक एस्ट्रोजन है ये हाइपर नहीं हो पाएँगे, जितना जरूरत है उतना ही बोन का ब्रेकडाउन होगा, ठीक है। पर आफ्टर मेनोपॉज एस्ट्रोजन का लेवल डाउन हो जाता है और एस्ट्रोजन का लेवल डाउन होते ही ये मैकेनिज्म एक्टिवेट हो जाती है, इसलिए फीमेल के केस में after menopause osteoporosis are more common. समझ में आएगा मैकेनिज्म क्या है। तो ऑप्शन क्या आएगा इसमें, estrogen and parathyroid hormone PTH, वो इस मैकेनिज्म के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है। NEET में आया वो क्वेश्चन है, ये भी NEET 2018 का ही है। Which of the following is an amino acid derivative, बताया था अभी अमाइनो एसिड डेरिवेटिव एपिनेफ्रिन, एक ही एग्जांपल दे रखा है एनसीईआरटी में। अमाइनो एसिड नेचर का कौन है, एपिनेफ्रिन, नॉरएपिनेफ्रिन, ठीक है, both are amino acid derivative. फिर देखो NEET 2017 क्वेश्चन है, अ टेम्परेरी एंडोक्राइन ग्लैंड, भाई टेम्परेरी एंडोक्राइन ग्लैंड कौन है, corpus luteum, corpus luteum temporary endocrine gland, ठीक है। Hyper secretion of growth hormone in adult does not cause, ठीक है, hyper secretion of growth hormone does not cause further increase in height. ये हम टिश्यू में कराते हैं पर यहां दे रखा है, कोई नहीं। आप जानते हैं ये बोन है, ये बोन का हेड होता है और बोन के हेड में यहां पर एक खास टाइप की प्लेट होती है, इसको एपिफाइसियल प्लेट बोलते हैं, ठीक है। ये कार्टिलेज है, जब तक ये कार्टिलेज है तब तक आपकी बोन की ग्रोथ बाई डायरेक्शनल होगी, भाई इधर भी ग्रोथ करेगी बोन और इधर भी ग्रोथ करेगी इस कार्टिलेज की वजह से। पर जिस दिन इस कार्टिलेज का ऑसिफिकेशन हो गया, फ्यूज हो गई बोन से, खत्म हो गई, आपकी ग्रोथ होना बंद हो जाएगी। इस, इसका सारा खेल है एपिफाइसियल प्लेट का, इसको बोलते हैं एपिफाइसियल प्लेट, एपिफाइसियल प्लेट या कार्टिलेज भी बोल सकते हो। तो यहां अच्छा यही दे रखा है, ठीक है, एपिफाइसियल प्लेट क्लोज आफ्टर, ठीक है, एडोलसेंस, ठीक है, बोन क्लोज, हाँ बिल्कुल ठीक है, यही बोल देंगे बिल्कुल। भाई जब आप एडोलसेंस वाली स्टेज में आ जाओगे तो आपकी एपिफाइसल प्लेट क्लोज हो जाएगी, क्लोज होने के बाद बंद हो जाएगी, मतलब उसका ऑसिफिकेशन हो जाएगा एपिफाइसल प्लेट का, तो आपकी ग्रोथ होना बंद हो जाएगी, ठीक है। तो यही ऑप्शन आएगा, फर्स्ट ही ऑप्शन आएगा इसके केस में। Hormone secrete by the posterior pituitary are, अब पोस्टीरियर पिट्यूटरी से कौन सीक्रेट होता है? एडीएच, ऑक्सीटोसिन, पहले ही हो गया एडीएच ऑक्सीटोसिन। सिक्रेशन होगा, फॉर्मेशन नहीं होगा हाइपोथैलेमस के अंदर, पर अकॉर्डिंग टू, ये ध्यान रखना है आपको, एडीएच ऑक्सीटोसिन बिल्कुल सही, एम्स में आया वो क्वेश्चन है। Which of the following pair of hormone are not antagonistic? अब देखो 16 का क्वेश्चन है, पैराथॉर्मोन कैल्सिटोनिन दोनों एक दूसरे के एंटागोनिस्टिक हैं, अपोजिट। इंसुलिन ये कम करता है, वो ग्लूकोज बढ़ाता है, एंटागोनिस्टिक है। एल्डोस्टेरॉन, एएनएफ दोनों एक दूसरे के एंटागोनिस्टिक हैं, बिल्कुल क्लियर। रिलैक्सिन इनहिबिन ये कोई एंटागोनिस्टिक नहीं है। रिलैक्सिन एपिफाइसल, ठीक है, कह सकते हो कार्टिलेज को रिलैक्स करने का काम करता है, और इनहिबिन इनहिबिटर है, ठीक है, तो ये तो एंटागोनिस्टिक नहीं है। Which of the following hormone is correctly match with its source and function? Vasopressin anterior pituitary गलत, posterior. Oxytocin anterior pituitary again गलत। Thymosin thymus help in differentiation of T lymphocyte, absolutely right. Glucagon pancreatic alpha cell, ठीक है भाई, पैनक्रेटिक अल्फा सेल से ही निकलता है। Induce the uptake and utilization of glucose inside cell, ठीक है, अपटेक को इंड्यूस नहीं करता, इनहिबिट करता है, बताया था मैंने, तो अगेन गलत। कौन सा ऑप्शन आ जाएगा? थर्ड। ये भी एम्स में आया हुआ क्वेश्चन है। Identify the hormone with correct matching. देखो oxytocin posterior pituitary, growth and नहीं, मेमोरी ग्लैंड का कोई मतलब नहीं है इसका, ठीक है। Melatonin pineal gland regulate the normal rhythm of sleep wake cycle, yes absolutely right. Progesterone corpus luteum stimulate the growth and activation of female secondary sexual character, नहीं बेटा, इसके लिए एस्ट्रोजन रिस्पॉन्सिबल होता है। Atrial natriuretic factor ventricular wall, ना बेटा वेंट्रिकुलर वॉल नहीं, एट्रियल वॉल, अगेन रॉन्ग। तो यही, अगर आपके कंसेप्ट अच्छे हैं तो कोई भी क्वेश्चन बचने वाला तो नहीं है आपसे, ठीक है। फाइट एंड फ्लाइट मतलब इमरजेंसी हार्मोन की बात कर रहा है, और इमरजेंसी हार्मोन कहां से निकलते हैं? पैराथायराइड से निकलते हैं? नहीं। किडनी से निकलते हैं? नहीं। एड्रिनल मेडुला से निकलते हैं? Yes, leading secretion of epinephrine, absolutely right, ठीक है। समझ गए होगे किस तरीके से क्वेश्चन आते हैं। Thank you बेटा। तो कोशिश में यही रहेंगे कि बेहतर से बेहतरीन आपको देते जाएं, ठीक है। बस वाकई में अगर आपको लगता है कि मजा आया, ठीक है, वाकई में लगता है कि सिंगल शॉट में सर ने बहुत बेहतरीन कराया, ठीक है, तो कमेंट्स जरूर दिया करो। तो मैं हर बच्चे के कमेंट जानना चाहता हूं, जिस तरीके से हम भी इंप्रूव कर पाएँ, बेहतर से बेहतरीन लेवल पर लेके आएँ, ठीक है। तो इसलिए कमेंट की मतलब ज़रूरत होती है, जो एक सही डायरेक्शन, सही पाथ के लिए ज़रूरी होता है कि और बेहतर क्या कर सकते हैं, ठीक है। या।
वाकई में ये बेहतर था तो आपको उसके भी कमेंट देने पड़ेंगे, ठीक है। तो बस ये कमेंट दोगे तो इससे बहुत बेहतरीन नेक्स्ट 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 आपको और बेहतरीन मिलता जाएगा। तो एक कमेंट देने की आदत जरूर रखा करो, ठीक है, इससे एक गाइडेंस मिलती है, एक बूस्टिंग मिलती है, ठीक है। थैंक यू बेटा, all the best for NEET exam.